पुटी बदमाशों ने चीन ली है और वहीं बचाओ में की गई फाइरिंग में एक बदमाश को भी गोली लगी है ये भी जानकारी इस वक्त मिल रही है घायल बदमाश को मौके से लेकर अन्य बदमाश फरार हो गए है फिलाल पूरे शहर में नाका बंदी करा दी गई है और बदमाशों को पकड़ने की कोशिश की जा रही है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है सुखदेव सिंग जो करणी सेना के अध्यक्षे उनको गोली बारी गई है उनकी मौत हो गई है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है सुखदेव सिंग के गनमेन को भी गोली सुखडेव सिंग सहेथ उनके जो आसपास गनमेन थे जो उनकी सुरक्षा में टेनाब थे उनको उनके नपर भी फाइरिंग बदमाशों ने की है उनके गन्मेन को भी बताया जारा की गोली लगी है वो भी जखमी हुआ है बारदात को अंजाम देने के बाद एक राहगीर को जो वहां से गुजर रहा था एक विक्ती उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूर्टी चीड़ी ने कुछ बूला है ना यह हम मौके पे गहते हैं म अब देखिए यहाँ पर जो एमर्जेंसी है वहां से एक बूरी ख़वर आ रही है दिए उनकी देख हो चुकी है और आप देखते हैं मर्जेंसी के अंदर अभी उनको यहां लाया गया था इस इमर्जेंसी के अंदर और यहीप जो इलाज करने की और जो पुलिस जो यहां पर देख सकते हैं अब यहां पर अंधर कि जाने की जो पर्मिशन है वह नहीं करेंगे देव सिंग जी गोगा मेडी एक बहुती बहुती बादूर और सेर के समान व्यक्ति थे उनके साथ इस तरह की निर्दैता पूर्ण और काहिराना घटना होना इसके लिए कोई सब्दी नहीं है कोई भी सब्द नहीं है सब्दे समाज में कोई भी व्यक्ति को इस तरह जाकर के घर के अंदर दीन दाड़े गोलियों से भून दिया जाए ये बहुत दुर्भाग्य पूर्ण है और मुझे विश्वास है कि पूलिस परसासन तुरंट सक्री हो करके अब तक उनको गिरबदार कर लेने की कारवाई कर रहा होगा मैने कमिशनर साब से ये भी रिक्वेश्ट किये है कि पूर एक छहेतर के अंदर दहसत का माहूल है वहाँ गस्त की वियोस्ता की जाए पुलिस की वियोस्ता की जाए और सब से पहले अपराधियों को तुरंट ग्रबदार किया जाए इसके लिए कोई भी सब्द नहीं है मेरे पास किया है इकी सुखदेव सिंग गोगा मेरी की मौत हो गई है उनकी गोली मार कर रत्या कर दी गई है उनको घायल होने के तुरंट बाद अस्पताल पहुचाया गया था जहां से अंदर से ये खबर मिल रही है कि उनकी मौत हो गई है उनको बचाया नहीं जा सका है बताये ये जा रहा है कि बदमाशों ने उनके उपर अंधादुन फाइरिंग की है उनके गन्मेन को भी गोली मारी है और एक राहगीर जो वहां से जा रहा था उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूटी चीन कर भागने की कोशिश की है बचाव में जो गोली चली है उसमें एक बदमाश को भी बताया जारा की गोली लगी और इसके बाद उसके जो साथी थे वो बदमाश को वहां से बचा कर ले गए लेकिन सुख़देव सिंग गोगा मेडी को बताया जारा कि चार गोलियां लगी थी और उन्हें बचाया नहीं जा सका है सुख़देव सिंग गोगा मेडी राश्ट्रिय राजपूत करणी सेना के प्रदेश अधिक्ष थे और जैपुर में बताया जा रहा है कि श्याम नगर इलाके में ही उनके उपर हमला हुआ है जानकारी ये है कि संभवता उनके घर में गोली मारी गई है उनको यहीं पर हमला वर आये थे और यहां पर इस वारदात को अंजाम दिया गया है यह देखी कुछ शेल भी इस वक्त नजर आ रहे हैं जो गोलियों के खोके हैं वो भी कुछ फुटेज में हम देख सकते हैं तो सुखदेव सिंग गोगा मेनी जिनोंने राश्ट्री करनी सेना से अलग कुछ विवाद होने के बाद अपना नया संगठन खड़ा किया था राश्ट्री राचपूत करनी सेना उनके संगठन का नाम था उसके अध्यक्ष के तोर पर वो काम कर रहे थे ऐसा क्या हुआ ये कौन से हमलावर हो सकते हैं ये कौन से बदमाश हो सकते हैं इसको लेकर पुलिस के उपर अभी सवाल है सुरक्षा विवस्था को लेकर सवाल है इस बड़ी वारदात के बाद बहुत सारे सवाल है कि आखिर किस ने इस वारदात को अंजाम दिया होगा और कब तक ये आरोपी ये वदमाश पकले जाएंगे फिलाल पूरे शहर में पुलिस ने नाकी बंदी कर दी है और आरोपियों की धरपकड की कोशिश की जा रही है लेकिन ये तीम शेल इस वक्त जो हमें नजर आ रहे हैं एक बोरे के उपर जो हम इस वक्त देख सकते हैं कि तीम खोके जो हैं ये चले हुए खोके हैं यहीं कि जो हम इसके देखसकते हैं, पिस्टल से हमला किया रही है जो शेल नजर आ रहे हैं यह वो कार्तूस हैं जो पिस्टल बे एस्थामाल होते हैं और उन्हीं के ये ककोके हैं इस वक्त नजर आ रहे हैं बताया जारा कि चार बदमाश थे यहां पर आये थे इस वारदात को अंजाम देने के लिए पूरी तयारी के साथ चार लोगों ने इस वारदात को अंजाम दिया फाइरिंग करना अचानक शुरू कर दिया बताया जारा कि चार गोलियां मारी गई ह जो गन्मेन था सुखदेव सिंग गोगा मेनिका उसको भी एक गोली लगी है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है और साथ ही एक राहगीर जो वहां से गुजर रहा था उसको गोली मारी गई है और उसकी स्कूटी चीनकर ये बदमाश परार हुए है इस वारदात को अंजाम देते वक्त बताया जारा है कि एक बदमाश को भी जो हमला वर थे उनमें से एक शक्स जखमी हुआ है और उसको भी बताया जारा है कि जो जबाबी फारिंग थे उसमें गोली लगी है और उस घायल शक्स को बाकी उसके साथी जो थे वो बचा कर ले ज समर्तकों की भीड है और पुलिस के सामने कानून विवस्ता बनाय रखना इस वक्त एक चुनोती है क्यों करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग अपना एक अलग संगठन उन्होंने खड़ा किया था और उनके संगठन का नाम था राचपूत करणी सेना राचपूत करण सेना और उसकी अध्यक्ष के तौर पर जिम्मेदारी समहाल रहे थे और ये इस वक्त हम आपको जो तस्वीर दिखा रहे हैं ये सुखदेव सिंग की तस्वीर है और सुखदेव सिंग की गोली मार कर हत्या कर दी गई है जैसे उनको गोली लगी फॉरण उनको बताया जा र दमाश थे वो भी वहां से मौका वारदात से भागने में काम्याब रहे हैं फिराल पूरे इलाके की पूरे शहर की पुलिस ने नाका बंदी कर दी है और आरूपियों की धर फकड़ की कोशिश में पुलिस की टीम लग गई है लेकिन बड़ी वारदात के बाद जैपुर र अब देखना यहिं होगा कि इसमें पुलिस कि की कर रही है कितने और लोग है जिस तरु से बताया जा रहा है कि हमलावर है वह जो हमलावर को लेकर सूचना आई थी कि उसकी भी जो इसको भी गोली लगी उसकी डैड़ बॉड़ी खालती पुरा के के एक ऐस्पाल में मिली ह हलाकि इसको लेके भी किसी भी तरह का कोई कंफॉर्मेशन नहीं किया दा रहा है लेकिन अपना आप में बड़ी वाधात हुई है दिन धाड़े श्री राजपूत कंडी सेना के जो क्या द्यक्ष्ष थे सुपदेव सिंगोगा मेडी उनको उनके घर के अंदर खुष के गोलियां मारी गई उनके साथ में जो लोग मौजूद थे उनको फाइरिंग की गई और भागते हुए जिससरे से बताया दा रहा है कि बदमाचों ने 200 मीटर की दूरी पर इसकूटी सवार जो एक रहागीर थ जो अब अंदर जाके आए उनसे बात करने की कोशिस करेंगे और यहां पर जो अभी कोशिस की जारी कि जो हमला वर उनको डूढने की कोशीट की जारी अब अंदर आप देख सकते हैं कितनी भारी भीड उनको यह जमा हो उसके बाद बड़ी सादाज में उनके जो परशंसक हैं वो यहाँ पे लागातर पहुच रहे हैं और जो पुलिस है उसमें पूरी शहर में नाकाविंदी भी की है जो हमलावर हैं उनको आइडेंटिविट करने की कोशिच की जारी है जिस कार के अंदर सवार होकर वो आये थे ये इस वक्त आपको हम सूरते हाल दिखा रहे हैं गटना इस तलका क्योंकि अभी पुलिस की टीम वहाँ पर पहुची है लेकिन कुछ भी बोलने की इस्तिती में नहीं है जानकारी ये मिल रही है कि गोगा मेरी के घर पर एक बड़ी खबर मिल रही है जहां करनी सेना के इस वक्त की बड़ी खबर बड़ी जानकारी करनी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग की गोली मारकर हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग से चार लोगों को गोली लगी है सुखदेव सिंग के अलावा उनके गनमेन को भी बदमाशों ने गोली मारी है वारदात को अंज से लेकर अन्य बदमाश फरार हो गए हैं फिलाल पूरे शहर में नाका बंदी करा दी गई है और बदमाशों को पकड़ने की कोशिश की जा रही है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं सुखदेव सिंग जो करणी सेना के अध्यक्षे उनको गोली बारी गई है उन तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जैपुर से करणी सेना के अध्यक्ष की हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग की गोली मार कर रत्या की गई है और ये बड़ी खबर है सुखदेव सिंग सहित उनके जो आसपास गन्में थे जो उनकी सुरक्षा में तेना कुछ बूला है ना यहां हम मौके पर गहते हैं मौका मौका बारदाच पर प्रिस की टीम मौझूद थी उन्होंने भी किसी तरह की जानकरी साजा नहीं की और अब जिस तरह से अब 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 अपडेट जो है मर पास आ रहे हैं अपडेट की कुशिश करेंगे इसी के अंदर अभी उनको यहां लाया गया था इस इमर्जेंसी के अंदर और यहीं पे जो इलाज करने की और जो पुलिस जो यहां पे सब्सक्राइब और यहां पहुचे हैं और यहां अंदर किसी को भी जाने की जो परमीशन है वो नहीं दी जा रही है और यहां पे आप देख सकते हैं जो शीपरवद थाना पुलिस है वो भी यहां पे मौके पे मौदूद है मांसुर थाना पुलिस भी यहां पे मौके पे मौदूद है शाम नगर थाना पुलिस क्योंकि शाम नगर थानी का यह पूरा गटना करम है वो यहां पे मौदूद ह अभी किसी भी तरह की कोई जो ऑफिशल बयान है वोड़ दिया दर रहे हैं तो हम जानकर देलने की कोशित करेंगे देव सिंग जी गोगा मेडी एक बहुत ही बहादूर और सेर के समान व्यक्ति थे उनके साथ इस तरह की निर्देता पूर्ण और कायराना घटना होना इसके लिए कोई सब्दी नहीं है कोई भी सब्द नहीं है सब ये समाज में कोई भी व्यक्ति को इस तरह जाकर के घर के अंदर दीन दाड़े गोलियों से भून दिया जाए ये बहुत दुर्भाग्य पूर्ण है और मुझे विश्वास है कि पूलिस परसासन तुरंट सक्री हो करके अब तक उनको गिर्भदार कर लेने की कारवाई कर रहा होगा मैंने कमिस्टनर साब से ये भी रिक्वेष्ट किया है कि पूरे छेतर के अंदर दहसत का माहूल है वहाँ गस्त की वियोस्ता की जाए पुलिस की वियोस्ता की जाए और सब से पहले अपराधियों को तुरंत ग्रभदार किया जाए इसके लिए कोई भी सब्द नहीं है मेरे पास करें मैं कराओं बहुत जादा चिंता जनक हालात है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं बड़ी जानकारी की सुखदेव सिंग गोगा मेरी की मौत हो गई है उनकी गोली मार कर रत्या कर दी गई है उनको घायल होने के तुरंट बाद अस्पताल पहुचाया गया था जहां से अंदर से ये खबर बिल रही है कि उनकी मौत हो गई है उनको बचाया नहीं जा सका है बताहिए ये जा रहा है कि बदमाशो ने उनके उपर अंधादुन फाइरिंग की है उनके गन्मेन को भी गोली मारी है और एक राहगीर जो वहां से जा रहा था उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूटी चीन कर भागने की कोशिश की है बचाओ में जो गोली चली है उसमें एक बदमाश को भी बताया जारा की गोली लगी और इसके बाद उसके जो साथी थे वो बदमाश को वहां से बचा कर ले गए लेकिन सुखदेव सिंग गोगा मेडी को बताया जारा की चार गोली लगी थी और उन्हें बचाया नहीं जा सका है सुखदेव सिंग गोगा मेडी राश्ट्रिय राजपूत करणी सेना के प्रदेश अध्यक्ष थे और जैपुर में बताया जाए रहे हैं कि श्याम नगर इलाके में ही उनके उपर हमला हुआ है जानकारी ये है कि संभवता उनके घर में गोली मारी गए है उनको यहीं पर हमला वराय थे और यहां पर इस वारदात को अंजाम दिया गया है ये देखी कुछ शेल भी इसमक्त नजर आ रहे हैं जो गोलियों के खोके हैं वो भी कुछ फोटेज में हम देख सकते हैं तो सुखदेव सिंग गोगा मेनी जिनोंने राश्ट्री करनी सेना से अलग कुछ विवाद होने के बाद अपना नया संगठन खड़ा किया था राश्ट्री राचपूट करनी सेना उनके संगठन का नाम था उसके अध्यक्ष के तोर पर वो काम कर रहे थे ऐसा क्या हुआ ये कौन से हमलावर हो सकते हैं ये कौन से बदमाश हो सकते हैं इसको लेकर पुलिस के उपर अभी सवाल हैं, सुरक्षा विवस्था को लेकर सवाल हैं, इस बड़ी वारदात के बाद बहुत सारे सवाल हैं कि आखिर किस ने इस वारदात को अंजाम दिया होगा और कब तक ये आरोपी ये वदमाश पकले जाएंगे, फिलाल पूरे शहर मे पुलिस ने नाकि बंदी कर दी है, और आरोपियों की धरपकड की कोशिश की जा रही, लेकिन ये तीन शेल इसको जो हमें नजर आ रहे हैं, एक बोर्य के उपर जो हम इस वक देख सकते हैं, ये चले हुए खोके हैं, यानि कि जो हम इसमें देख सकते हैं, पिस्टल से ये ह वारदात को अंजाम देने के लिए पूरी तैयारी के साथ चार लोगों ने इस वारदात को अंजाम दिया फाइरिंग करना अचानक शुरू कर दिया बताया जारा कि चार गोलिया मारी गई है जो गन्मेंट था सुखदेव सिंग गोगा मेनिका उसको भी एक गोली लगी है य पाती एक राहगीर जो वहां से गुजर रहा था उसको गोली मारी गई है और उसकी स्कूटी चीनकर ये बदमाश परार हुए है इस वारदात को अंजाम देते वक्त बताया जारा कि एक बदमाश को भी जो हमला वर थे उनमें से एक शक्स जखमी हुआ है और उसको भी बता कर पाती है ये जो तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं अस्पताल परिसर की तस्वीरे हैं लोगों की उनके समर्थकों की भीड है और पुलिस के सामने कानून विवस्ता बनाय रखना इस वक्त एक चुनौती है क्यों करणी सेना की अध्यक्ष सुखदेव सिंग अपना एक अलग संगठन उन्होंने खड़ा किया था और उनके संगठन का नाम था राचपूत करनी सेना राश्वे करनी सेना से अलग उन्होंने अपनी करनी सेना एक नई बनाई थी जिसका नाम था राचपूत करनी सेना और उसकी अध्यक्ष के तौर पर जिम्मेदारी समहाल रहे और ये इस वक्त हम आपको जो तस्वीर दिखा रहे हैं ये सुखदेव सिंग की तस्वीर है और सुखदेव सिंग की गोली मारकर हत्या कर दी गई है जैसे उनको गोली लगी फॉरण उनको बताया जा रही अस्पताल पहुचाया गया लेकिन मेट्रो मास अस्पताल में जहां पर उन्हें भरती कराया गया था अंदर से खबर गे मिल रही है कि उनको बचाया नहीं जा सका है उनकी हत्या हो गई है और इसके बाद जो बदमाश थे वो भी वहां से मौका वारदात से भागने में काम्याब रहे हैं फिराल पूरे इलाके की पूरे शेहर की पुलिस ने ना रही है जहां करणी सेना के अध्यक्ष की गोली मारकर हत्या की गई है इस वक्त की बड़ी खबर बड़ी जानकारी करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग्स है चार लोगों को गोली लगी है सुखदेव सिंग के अलावा उनके गन्मेन को भी बदमाशों ने गोली मार ये भी जानकारी इस वक्त मिल रही है घायल बदमाश को मौके से लेकर अन्य बदमाश फरार हो गए है फिलाल पूरे शहर में नाका बंदी करा दी गई है और बदमाशों को पकड़ने की कोशिश की जा रही है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं सुखदेव जो करणी सेना के अध्यक्षे उनको गोली बारी गई है उनकी मौत हो गई है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है सुखदेव सिंग के गणमेन को भी गोली लगी है तो बड़ी तादाद में जो लोग है तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जैपुर से करणी सेना के अध्यक्ष की हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग की गोली मार कर रत्या की गई है और ये बड़ी खबर है सुखदेव सिंग सहित उनके जो आसपास गनमेन थे जो उनकी सुरक्षा में वारदात को अन्जाम देने के बाद एक राहगीर को जो वहां से गुजर रहा था एक विक्ति उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूटी चीने अब जिस तरह से अभी अपडेट की कोशिश करेंगे अगे अधिक के अंदर अभी उनको यहां लाया गया था इस इमर्जेंसी के अंदर और यहीं पर जो इलाज करने की और जो पुलिस जो यहां पर चीकिसिकों की टीम थी उन्होंने पूरी कोशिश करी कि किसी भी तरह से उनको बचाया जा सकी लेकिन बताया जारा कि ऐसा संभव नहीं हो पाया और हम अभी आपको दिखाते हैं में इमर्जेंसी के अंदर ही आएं यहां पर मौजूद है आप देख सकते हैं पुरी पुलिस टीम यहां पर मौजूद है बड़ी संख्या में जो लोग है वो यहां पहुचे हैं और यहां इमर्जेंसी देख सकते हैं मैट्रोमास की यहीं पर लेकर आया गया है और अभी यहां फिलाल अंदर किसी को भी जाने की ज अभी अंदर जाकर हैं से हम जानकर दिलने की कोशित करेंगे देव सिंग जी गोगा मेडी एक बहुत ही बादूर और सेर के समान व्यक्ति थे उनके साथ इस तरह की निर्देदा पूर्ण और कायराना घटना होना इसके लिए कोई सब्दी नहीं है कोई भी सब्द नहीं है सब ये समाज में कोई भी व्यक्ति को इस तरह जाकर के घर के अंदर दीन दाड़े गोलियों से भून दिया जाए ये बहुत दुर्भाग्य पूर्ण है और मुझे विश्वास है कि पूलिस परसासन तुरंट सक्री हो करके अब तक उनको ग्रबदार कर लेने की कारवाई कर रहा होगा मैंने कमिस्टनर साब से ये भी रिक्वेस्ट किये है कि पूरे छेतर के अंदर दहसत का माहूल है मैं कराओं बहुत जादा चिंता जनक हालात है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं ये बड़ी जानकारी की सुखदेव सिंग गोगा मेडी की मौत हो गई है उनकी गोली मार करत्या कर दी गई है उनको घायल होने के तुरंट बाद अस्पताल पहुचाया गया था जहां से अंदर से ये खबर मिल रही है कि उनकी मौत हो गई है उनको बचाया नहीं जा सका है बताये ये जारा है कि बड़माशों ने उनके उपर अंधादून फारिंग की है उनके गनमें को भी गोली मारी है और एक राहगीर जो बहां से जा रहा था उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूटी चीन कर भागने की कोशिश की है बचाव में जो गोली चली है उसमें एक बदमाश को भी बताया जारा की गोली लगी और इसके बाद उसके जो साथी थे वो बदमाश को वहां से बचा कर ले गए लेकिन सुखदेव सिंग गोगा मेडी को बताया जारा की चार गोली लगी थी और उन्हें बचाया नहीं जा सका है सुखदेव सिंग गोगा मेडी राश्ट्रिय राजपूत करणी सेना के प्रदेश अध्यक्ष थे और जैपुर में बताया जा रहा है कि श्याम नगर इलाके में ही उनके उपर हमला हुआ है जानकारी ये है कि संभवता उनके घर में गोली मारी गई है उनको यहीं पर हमलावर आये थे और यहां पर इस वारदात को अंजाम दिया गया है ये देखी कुछ शेल भी इस वक्त नजर आ रहे हैं जो गोलियों के खोके हैं वो भी कुछ फुटेज में हम देख सकते हैं तो सुकदेव सिंग गोगा मेणी जिन्होंने राश्ट्री करनी सेना से अलग कुछ विवाळ होने के बाद अपना नया संगठन खड़ा किया था राश्री राजपूत करनी सेना उनके संगठन का नाम था उसके अध्यक्ष के तोर पर वो काम कर रहे थे ऐसा क्या हुआ ये कौन से हमलावर हो सकते है ये कौन से बदमाश हो सकते है इसको लेकर पुलिस के उपर अभी सवाल है सुरक्षा विवस्ता को लेकर सवाल है इस बड़ी वारदात के बाद बहुत सारे सवाल है कि आखिर किसने इस वारदात को अंजाम दिया होगा और कब तक ये आरोपी ये बदमाश पकले जाएंगे फिलाल पूरे शहर में पुलिस ने नाकी बंदी कर दी है और आरोपियों की धरपकड की कोशिश की जा रही है लेकिन ये तीन शेल इस वक्त जो हमें नजर आ रहे हैं एक बोरे के उपर जो हम इस वक्त देख सकते हैं तीन खोके जो हैं ये चले हुए खोके हैं यानि की जो हम इसमें देख सकते हैं पिस्टल से ये हमला किया गया है जो शेल नजर आ रहे हैं ये वो कार्तूस हैं जो पिस्टल में इस्तेमाल होते हैं और उन्हीं के ये खोके हैं जो इस वक्त नजर आ रहे हैं बताया जारा की चार बदमाश थे यहां पर आये थे इस वारदात को अंजाम देने के लिए पूरी तैयारी के साथ चार लोगों ने इस वारदात को अंजाम दिया फाइरिंग करना अचानक शुरू कर दिया बताया जा रहा कि चार गोलिया मारी गई है जो गन्मेंट था सुकदेव सिंग गोगा मेनिका उसको भी एक गोली लगी है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है और साथ ही एक राहगीर जो वहां से गुजर रहा था उसको गोली मारी गई है और उसकी स्कूटी चीनकर ये बदमाश परार हुए है इस वारदात को अंजाम देते वक्त बताया जारा है कि एक बदमाश को भी जो हमला वर थे उनमें से एक शक्स जखमी हुआ है और उसको भी बताया जारा है कि जो जबाबी फारिंग थे उसमें गोली लगी है और उस घायल शक्स को बाकी उसके साथी जो थे वो बचा कर ले भीड है और पुलिस के सामने कानून व्यवस्ता बनाय रखना इस वक्त एक चुनोती है क्यों करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग अपना एक अलग संगठन उन्होंने खड़ा किया था और उनके संगठन का नाम था राचपूत करणी सेना राचपूत करणी सेना से अलग उन्होंने अपनी करणी सेना एक नई बनाई थी जिसका नाम था राचपूत करणी सेना और उसकी अध्यक्ष के तौर पर जिम्मेदारी समहाल रहे थे और ये इस वक्त हम आपको जो तस्वीर दिखा रहे हैं ये सुखदेव सिंग की तस्वीर है और सुखदेव सिंग की गोली मार कर हत्या कर दी गई है जैसे उनको गोली लगी फॉरण उनको बताया जा रहागी अस्पताल पहुँचाया गया लेकिन मेट्रो मास अस्पताल में जहां पर उन्हें भरती कराया गया था अंदर से खबर गे मिल रही है कि उनको बचाया नहीं जा सका है उनकी हत्या हो गई है और इसके बाद जो बदमाश थे वो भी वहां से मौका वारदात से भागने में काम्याब रहे हैं फिलाल पूरे इलाके की पूरे शहर की पुलिस ने नाका बंदी कर दी है और आरोपियों की धरफकड की कोशिश में पुलिस की टीम लग गई है लेकिन बड़ी वारदात के बाद जैपुर राजधानी राजिस्तान की देहल उठी है अभी अभी चुनाव हुए हैं और चुन ही आया है अब देखना यहीं होगा कि इसमें पुलिस किस तरह की कारवाई कर रही है कितने और लोग है जिसमें गायल हुए जिस तरह से बताया जा रहे कि हमलावर है वह जो हमलावर को लेके सूचना आई थी कि उसकी भी जो उसको भी गोली लगी उसकी डैट बॉड़ी ख सुकदेव सिंगोगा मेडी उनको उनके घर के अंदर खुशके गोलियां मारी गई उनके साथ में जो लोग मौजूद थे उनके फाइरिंग की गई और भागते हुए जिस तरह से बताया दार है कि बदमाशों ने 200 मीटर की दूरी पर इसकूटी सवार जो एक रहागीर था उसको भी गोली वारी उसकी स्कूटी चीन के लेके गए हैं यहाँ पर DCP साउथ हैं जो अब अंदर जाके आएं उनका कहना है कि थोड़ी देर में डिटेल देंगे और यहाँ पर जो अभी कोशिच की जारी कि जो हमला वर उनको डूनने की कोशिच की जारी और अब अंदर जैसे लोगों को सूचना मिल रही है कि सुगदीव सिंग गोगा मेडी की वार्दत हुई है वो नहीं रहे उसके बड़ता आदाज में के जो परशंसक हैं वो यहाँ पर लागातर पहुच रहे हैं और जो पुलिस है उसने पुरी शहर में नाकाबंदी भी की है जो हमला वर है उनको आइडेंटिक करने की कोशिच की जा रही है जिस कार के अंदर सवार होकर वो आये थे यह इस वक्त आपको हम सूर्टेहाल दिखा रहे हैं गटना इस तलका क्योंकि अभी पुलिस की तीम वहाँ पर पहुची है लेकिन कुछ भी बोलने की इस्थिती में नहीं है ज में गुचकर वहाँ पर अब एफेसल टीम द्वारा जांच की जा रही है पुलिस की अधिगारी मोके पर अंदर है जो फैमली उनकी वह भी इस घर के अंदर है जहां आप देख रहे हो तस्वीरों में जिस तरीके से क्योंकि इनके घर पर जो आज गोली बारी उन पर की में जो गटना हुई है उसको लेकर यह नि कह सकते हैं पुलिस पर कई सवाली है निशान खड़े हो रहे हैं कि खुले आम उस इलाके में को लोनी के अंदर बदमास किस तरीके से आकर गोली बारी घर में गुसकर कर जाते तो ऐसे में जो लोग हैं वो अपने घर में ही सेफ ही है कि बहुत सारे इस तरह के प्रश्णे कि क्या लोग अपने घर के अंदर भी सुरक्षत नहीं है अभी अभी चुनाव संपन हुआ है अभी अभी चुनाव के नतीजे आये हैं और इसके बाद इतनी बड़ी वार्दात जैपुर जैसे शेहर में अंजाम दी गई है जान पुलीस कमिशनर भी बोलने के लिए तयान नहीं है क्योंकि अभी वो अंदर जा रहें गटना इस तल पर ही कि किस तरीके से यहां गटना हुई है उसको लेकर सभी जो अधिकारी हैं यहां मोखे पर मोजूद है पुलीस के अर्कमिशनर खुद पोचे हैं यहां पर गटना इस तल पर जाई जा लेने के लिए कि किस तरीक अटना हुई है कैसे क्या है क्योंकि हमने पूचने की कोशिस की थी कि खुले आम जिस तरीके से घर में गुसकर गोली बारी की जाती है खुले आम तो यानि बदमासों को पुलीस का खौफ नहीं है तो ऐसे में कह सकते हैं कि जो पुलीस हैं पुलीस में कही सवाल खड़े हो रहे हैं कि खुले आम घर में गुसकर यानि आज लोग अपने ही कोलों नहीं अपने घर में सेफ नहीं हैं तो ऐसे में कही सवाल ऐसे खड़े होते हैं तो पुलिस कमिशनर पहुचे हैं घटना इस्थल पर सुखदेव सिंग के घर पर पहुचे हैं चुकि इस वारदात को घर के अंदर गुसकर अंजाम दिया गया है घर में गुसकर बदमाशों ने गोली बारी है और इसलिए गटना इस्थल पर सुख़देव सिंग के घर पर पुलिस कमिशनर खुद पहुचे हैं और मौके का मौाइना कर रहे हैं हला कि हमने उन से सवाल पूछने कोशिश की उन्होंने कोई जबाब नहीं दिया और सीधे वो घर के अंदर दाखिल हो गए तो जैपुर में करनी सेना के अध्यक्ष राधपूत करनी सेना जो अलक संगिठन बनाया था सुख़देव सिंग ने उनके घर के अंदर गुसकर बदमाशों ने उनको उपर गोलिया चलाई जानकारी के मताबिक चार गोलिया वहाँ पर उनको लगी है और इसके बाद बदमा या आई कि उनकी मौथ हो गई है और ये तस्वीर जो इस वक्त आपको दिखा रहा है फुरलीस की टीम मौजूद है FSL की टीम मौके पर पहुँची है FSL की टीम सबूत जुटाने की कोशिश पे लगी हुई है ये देखिए टीम हम आपको दिखा रही है FSL की टीम है जो इस वक्त सबूत जुटा रही है गोगा मेडी के साथ जो दो अन्य लोग मौजूद होते हैं ऐनको भी गोलियां मारी जाती है गोगा मेडी को चार गोलियां यहां पर मारी गई है बताया जा रहा है और जिसके चलते उनकी डेथ हो गई और उनको यहां लेका आया गया घाए गया था कावज इसक्रिजिद के लिएफ लोग हैं उनको नहीं बचाया जा सका, उनके साथ दो अन्य लोग हैं जिनको बोलियां लगी है, उनका जो इलाज है वो फिलाल यहां पे जारी है और आप देख सकते हैं लगातार उनसे मिलने वाले जो लोग हैं, उनसे जुड़ेवे जो लोग हैं, समास से जुड़ेवे जो लोग हैं और जो भी जिसको भी जानकरी मिल रही है वो इसको विश्वात नहीं कर पा रहा है कि इस तरह की वारदात हुई है राज़ानी जैपूर में दिन धाड़े और वो भी एक ऐसे पॉश एरिया के अंदर जहां कि सुरक्षा को लेकर तमाम जो दावे हैं वो किये जाते हैं और पूरी रैकी करने के बाद इस वारदात को अंजाम दिया गया है क्योंकि जो हमलावर थे उनको इस बात का अंदाजा था कि जो सुरक्षा में लगवे गाड़ है वो आच्छुटी पे हैं और किस वक्त गुगामेडी घर पे मौजूद रहते हैं लोगों से मिलते हैं इस इस वारदा थे उसको अंजाम दिया है तो हमारे सही हो कि यह बड़ा अपडेट बता रहे हैं कि हमलावरों ने रैकी की होगी यह भी वो जानकारी दे रहे हैं विस्तार से कि जिस तरह से मापको बता रहा हूं कि उनको लगाता लारेंस विशनुई गैंक से दमक्या मिल रह चाले को इस बारे में अवगत कराया था जो जैपूर पुलिस कमिश्णर उड़कों अवगत कराया था उनसे सुरक्षा भी मांगी गई थी लेकिन उन तमाम चीजों के बावजूद भी शैद उनको सुरक्षा जो है वह नहीं कराई गई उस तरह की सुरक्षा नहीं दी यहां पे जो पुलिस प्रणाली है उस पर भी खड़ा कर रही है कि एक व्यक्ति जो की एक आम इंसान नहीं है जो की एक समाज का प्रतिनीदित करता है कई बड़े आंदोलों उनके त्वरा किये गए हैं और उनकी और से सुरक्षा मांगी गई उसको ही उस पर ही जब पुल यहां पर लोगों में देखा जा रहा है यह के वाल जो मैं आपको दिखा रहा हूं यह मर्जेंसी के बाहर और जो लोग है की कोशिच करें और यहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से तो और लोग तो यह क्लियर नहीं हुआ है यह कौन है क्या है इनका बिलो कलियर होना चाहिए यह मामला कि यह कौन का किसी गैंग से लेकिन यह पकी बात है कि यह किसी गैंग से ही विलोंग करते हैं जबी यह कई दिनों से रेकी कर रहे थे और जो जबी इनको पता लगा भी अभी उनके बोड़ी कार चूटी पे तो उसने फाइरिंग किये है आपके संकतन भी जुड़े हुए और राष्टे अध्यक्ष के संकतन से है और हम इसी के लिए हम हमारी जान देने के लिए त्यार है एक बड़ी खबर मिल रही है जैपुर से जहां पर करणी सेना के अध्यक्ष को गोली मारी गई है गोली मार कर हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग से चार लोगों को गोली लगी है सुखदेव सिंग के अलावा उनके गन्मेन को भी बड़माशों ने गोली मारी है वारदात को अंजाम देने के बाद एक राहगीर को गोली मार कर उसकी स्कूटी बड़माशों ने चीन ली है और वहीं बचाओ में की गई एक बदमाश को भी गोली लगी है ये भी जानकारी इस वक्त मिल रही है घायल बदमाश को मौके से लेकर अन्य बदमाश फरार हो गए है फिलाल पूरे शहर में नाका बंदी करा दी गई है और बदमाशों को पकड़ने की कोशिश की जा रही है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं सुखदेव सिंग जो करणी सेना के अध्यक्षे उनको गोली बारी गई है उनकी मौत हो गई है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है सुखदेव सिंग के गन्मेन को भी गोली लगी है तो बड़ी तादाद में जो लोग है तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जैपूर से करणी सेना के अध्यक्ष की हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग की गोली मार कर रत्या की गई है और ये बड़ी खबर है सुखदेव सिंग सहित उनके जो आसपास गन्मेन थे जो उनकी सुरक्षा में तेना पागीर को जो वहाँ से गुजर रहा था एक विक्ति उसको भी गोली बारी है और उसकी स्कूपी चीनि यहां पर इमर्जेंसी वहां से एक बुरी ख़वर आ रही कि उनकी डैथ हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि इसी के अंदर अभी उनको यहां लाया गया था इस इमर्जेंसी के अंदर और यहीं पर जो इलाज करने की और जो पुलिस जो यहां पर चिकिस्टिकों की टीम थ कि किसी भी तरह से उनको बचाया जा सकी लेकिन बताया जारा कि ऐसा संभव नहीं हो पाया और हम अभी आपको दिखाते हैं में इमर्जेंसी के अंदर ही आए यहां पी बड़ी तादाज में जो उनके घर के लोग है जो पुलिस के अदिकारी है वह यहां पर मौजूद है देख सकते हैं पूरी पुलिस टीम यहां पर मौदूद है बड़ी संख्या में जो लोग है वह यहां पहुचे हैं और यह आप इमर्जेंसी देख सकते हैं मैटरोमास की यहीं पर उनको लेकर आया गया है और अभी यहां फिलाल अंदर किसी को भी जाने की जो परमीशन है hij नहीं दी जा रही है और यहां पर आप देख सकते हैं दो शीपरवत धाना-पूलीस वह भी मौक्वाद मौके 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 एक पूरा गटना क्रम है वह यहां पर मौधूद है अभी किसी भी तरह की कोई जो ऑफिशल भूम नगान है वोड़ दिया दर रहे तो कि अभी अंदर जाके हैं तो हम जानकर देलने की कोशित करेंगे देव सिंग जी गोगा मेडी एक बहुत ही बहादूर और सेर के समान व्यक्ति थे उनके साथ इस तरह की निर्देता पूर्ण और काईराना घटना होना इसके लिए कोई सब्दी नहीं है कोई भी सब्द नहीं है सब्य समाज में कोई भी व्यक्ति को इस तरह जाकर के घर के अंदर दीन दाड़े गोलियों से भून दिया जाए ये बहुत दुर्भाग्य पूर्ण है और मुझे विश्वास है कि पूलिस परसासन तुरंट सक्री हो करके अब तक उनको गिर्भदार कर लेने की कारवाई कर रहा होगा मैंने कमिश्णर साब से ये भी रिक्वेस्ट किये है कि पूरे छेतर के अंदर दहसत का माहूल है वहां गस्त की वियुस्ता की जाए पुलिस की वियुस्ता की जाए और सब से पहले अपराधियों को तुरंट ग्रभदार किया जाए इसके लिए कोई भी सब्द नहीं है मेरे पास करें अब ही आप अंदर जाके हैं क्या हालात बहुत ज्यादा चिंटा जनक हालात है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं ये बड़ी जानकारी की सुखदेव सिंग गोगा मेडी की मौत हो गई है उनकी गोली मार कर रत्या कर दी गई है उनको घायल होने के तुरंट बाद अस्पताल पहुचाया गया था जहां से अंदर से ये खबर बिल रही है कि उनकी मौत हो गई है उनको बचाया नहीं जा सका है बताया ये जा रहा है कि बदमाशों ने उनके उपर अंधादून फाइरिंग की है उनके गन्मेन को भी गोली मारी है और एक राहगीर जो वहां से जा रहा था उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूटी चीन कर भागने की कोशिश की है बचाओ में जो गोली चली है उसमें एक बदमाश को भी बताई जाना की गोली लगी और इसके बाद उसके जो साथी थे वो बदमाश को वहां से बचाकर ले गए लेकिन सुख़देव सिंग गोगा मेडी को बताया जा रहे कि चार गोलियां लगी थी और उन्हें बचाया नहीं जा सका है सुख़देव सिंग गोगा मेडी राश्ट्रिय राजपूत करणी सेना के प्रदेश अध्यक्ष थे और जैपुर में बताया जा रहे हैं कि श्याम नगर इलाके में ही उनके उपर हमला हुआ है जानकारी ये है कि संभवता उनके घर में गोली मारी गई है उनको यहीं पर हमला वराय थे और यहां पर इस वारदात को अंजाम दिया गया है यह देखी कुछ शेल भी इसमक्त नजर आ रहे हैं जो गोलियों के खोके हैं वो भी कुछ फोटेज में हम देख सकते हैं तो सुखदेव सिंग गोगा मेनी जिनोंने राश्ट्री करनी सेना से अलग कुछ विवाद होने के बाद अपना नया संगठन खड़ा किया था राश्ट्री राचपूत करनी सेना उनके संगठन का नाम था उसके अध्यक्ष के तार पर वो काम कर रहे थे ऐसा क्या हुआ ये कौन से हमलावर हो सकते हैं ये कौन से बदमाश हो सकते हैं इसको लेकर पुलिस के उपर अभी सवाल है सुरक्षा विवस्था को लेकर सवाल है इस बड़ी वारदात के बाद बहुत सारे सवाल है कि आखिर किसने इस वारदात को अंजाम दिया होगा और कब तक ये आरोपी ये वदमाश पकले जाएंगे फिलाल पूरे शहर में पुलि देख सकते हैं पिस्टल से ये हमला किया गया है जो शेल नजर आ रहे हैं ये वो कार्तूस हैं जो पिस्टल में इस्तेमाल होते हैं और उन्हीं के ये खोके हैं जो इस वक्त नजर आ रहे हैं बताया जारा कि चार बदमाश थे यहां पर आये थे इस वारदात को अंजाम दे ये जानकारी इस वक्त मिल रही है और साथ ही एक राहगीर जो वहां से गुजर रहा था उसको गोली मारी गई है और उसकी स्कूटी चीनकर ये बदमाश परार हुए है इस वारदात को अंजान देते وقت बताया जारा हुए है कि एक बदमाश को भी जो हमला वर थे उनमें से एक शक्त जक्मी हुआ है और उसको भी बताया जारा कि जो जवाबी फारिंग थे उसमें गोली लगी है और उस घायल शक्स को बाकी उसके साती जो थे वो बचा कर ले जा भीड है और पुलिस के सामने कानून विवस्ता बनाय रखना इस वक्त एक चुनोती है क्यों करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग अपना एक अलग संगठन उन्होंने खड़ा किया था और उनके संगठन का नाम था राचपूत करणी सेना राश्वे करणी सेना से सुखदेव सिंग की तस्वीर है और सुखदेव सिंग की गोली मार कर हत्या कर दी गई है जैसे उनको गोली लगी फॉरण उनको बताया जा रही कि अस्पताल पहुचाया गया लेकिन मेट्रो मास अस्पताल में जहां पर उन्हें भरती कराया गया था अंदर से खबर गे मि पुलिस ने नाकाबंदी कर दी है और आरोपियों की धरफकड की कोशिश में पुलिस की टीम लग गई है लेकिन बड़ी वारदात के बाद जैपुर राजधानी राजिस्तान की देहल उठी है अभी अभी चुनाव हुए हैं और चुनाव के तुरंद बाद इस घटना का होन ये भी एक सवाल है कि क्या इसके पीछे कोई चुनावी रंजिश की बात है या फिर कोई पुराना और विवाद बॉड़ी खातिपुरा के एक हस्पताल में मिली है हलाकि इसको लेके भी किसी भी तरह का कोई कन्फॉर्मेशन नहीं किया दा रहा है लेकिन अपना आप में बड़ी वाधात हुई है दिन धाड़े श्री राजपूत कर्णी सेना के जो अध्यक्ष थे सुकदेव सिंगोग सब्सक्राइब करने की कोशिस करेंगे अब अब देख सकते हैं कितनी भारी भीड वह इमर्जेंसी के बाहर जमा हो चुकी है जैसे जैसे लोगों को सूचना मिल रही है कि सुकदीव सिंग गोगामेडी वार्दत हुई है वो नहीं रहे उसके बड़े अदाज में परसंसक है वो यहां पर लागातर पहुंच रहे हैं और जो पुलिस है उसने पुरी शहर में नाकाविंदी भी की है जो हमला वर है उनको आइडेंटिकर करने की कोशिच की जारी जिस कार के अंदर स थिती में नहीं है जानकारी ये मिल रही है कि गोगामेडी के घर पर दो पर करीब डेड़ बजे के आसपास की अगटना है वो घर पर मौजूद थे अचानक दो बदमाश बहुत नजदीक उनके पहुंचते हैं और उनके उपर फाइरिंग करना शुरू कर देते हैं घर में गुज़कर वहाँ पर अब एफसल टीम द्वारा जांच की जा रही है प्लिश की अधिगारी मोके पर अंदर है जो फैमली उनकी वह भी इस घर के अंदर है जहां आप देख रहे हो तस्वीरों में जिस तरीके से क्योंकि इनके घर पर जो आज गोली बारी उन पर क की गई है सुग्देव गोगा मेडी पर उसको लेकर क्योंकि इस कॉलोनी में भी काफी देशत का महूल बना हुआ है जहां पर आप हम देख रहे हैं जहां हमारी नेजर जारी उस गर भी कई भी कोई भी लोग भार आकर तो यह बड़ी बात है क्योंकि वहां पर सीसी टीवी भी लगा हुआ है और सीसी टीवी कैमरे में रिकॉर्ड हुई है ये वारदात ये भी पुलिस की ओर से बताया गया है बदमाशों की फुटेज भी है और उसके आधार पर तलाश करना आसान पुलिस के लिए हो जाएगा एक बदमाश की चुकी मौत हुई है और उसकी पहच करनी सेना के अध्यक्ष की गोली मारकर हत्या की गई है इस वक्त की बड़ी खबर बड़ी जानकारी करनी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग की गोली मारकर हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग सहित चार लोगों को गोली लगी है सुखदेव सिंग के अलावा उनके गन बदमाश को भी गोली लगी है ये भी जानकारी इस वक्त मिल रही है घायल बदमाश को मौके से लेकर अन्य बदमाश फरार हो गए है फिलाल पूरे शहर में नाका बंदी करा दी गई है और बदमाशों को पकड़ने की कोशिश की जा रही है इस वक्त की बड़ी हबर आपको बड़ी ताद में जो लोग है तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है जैपूर से करणी सेना के अध्यक्ष की हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग की गोली मार कर रत्या की गई है और ये बड़ी खबर है सुखदेव सिंग सहित उनके जो आसपास गन्मेन थे जो उनकी सुरक्षा में तैनात थे उनको उन पर भी फाइरिंग बदमाशों ने की है उनके गन्मेन को भी बताया जारा की गोली लगी है वो भी जखमी हुआ है वारदात को अंजाम देने के बाद एक राहगीर को जो वहां से गुजर रहा था एक व्यक्ति उसको भी गोली के बारी है और उसकी स्कूटी चीने कुछ बूला है ना यहां हम मौके पर गैसे मौका मौका बारदात में पर प्रिस की टीम मौजूद थी उन्होंने भी किसी तरह की जानकरी साजा नहीं की और अब जिस तरह से अभी अपडेट जो है मरपा सारी हम अपडेट की कोशिश क करेंगे कि एक सब्सक्राइब सिंग अब इसके अंदर अभी उनको यहां लाया गया था इस इमर्जेंसी के अंदर और यहीं पर जो इलाज करने की और जो पुलीज जो यहां पर चीकिस्षिकों की टीम थी उन्होंने पूरी कोशिश करी कि कि किसी भी तरह से उनको बचाया जा सके लेकिन बताया जारा कि ऐसा संभव नहीं हो पाया और हम अभी आपको दिखाते हैं में इमर्जेंसी के अंदर ही आए यहां पी बड़ी तादाज में जो उनके घर के लोग है जो पुलिस के अधिकारी है वह यहां पर मौझूद है बड़ी संख्या में जो लोग है यहां पहुचे हैं और यह आप इमर्जेंसी देख सकते हैं में ट्रोमास की यहीं पर उनको लेकर आया गया है और अभी यहां फिलाल अंदर किसी को भी जाने की जो परमीशन है वो नहीं दी जा रही है और यहां पर आप देख सकते हैं जो शीपरवद थाना पुलिस हो भी देख सिंग जी गोगा मेडी एक बहुत ही बहादूर और सेर के समान व्यक्ति थे उनके साथ इस तरह की निर्दैता पूर्ण और कायराना घटना होना इसके लिए कोई सब्दी नहीं है कोई भी सब्द नहीं है सब्य समाज में कोई भी व्यक्ति को इस तरह जाकर के घर के अंदर दीन दाड़े गोलियों से भून दिया जाए ये बहुत दुर्भाग्य पूर्ण है और मुझे विश्वास है कि पूलिस परसासन तुरंत सक्री हो करके अब तक उनको गिर्भदार कर लेने की कारवाई कर रहा होगा मैंने कमिस्टर साब से ये भी रिक्वेष्ट की है कि पूरे छेतर के अंदर देश्वत का माहूल है वहाँ गस्त की बियोस्ता की जाए पुलिस की बियोस्ता की जाए और सब से पहले अपराधियों को तुरंत गिर्भदार किया जाए इसके लिए कोई भी सब्द नहीं है मेरे पास के हैं इसके लिए की सुखदेव सिंग गोगा मेरी की मौत हो गई है उनकी गोली मार कर रत्या कर दी गई है उनको घायल होने के तुरंट बाद अस्पिताल पहुचाया गया था जहां से अंदर से ये खबर मिल रही है कि उनकी मौत हो गई है उनको बचाया नहीं जा सका है बताये ये जा रहा है कि बदमाशों ने उनके उपर अंधादून फाइरिंग की है उनके गन्मेन को भी गोली मारी है और एक राहगीर जो बहां से जा रहा था उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूटी चीन कर भागने की कोशिश की है और उन्हें बचाया नहीं जा सका है सुखदेव सिंग गोगा मेडी राश्ट्री राजपूत करणी सेना के प्रदेश अध्यक्ष थे और जैपूर में बताया जा रहा है कि श्याम नगर इलाके में ही उनके उपर हमला हुआ है जानकारी ये है कि संभवता उनके घर में गोली मारी गई है उनको यहीं पर हमला वर आये थे और यहां पर इस वारदात को अंजाम दिया गया है यह देखी कुछ शेल भी इस वक्त नजर आ रहे हैं जो गोलीों के खोके हैं वो भी कुछ फुटेज में हम देख सकते हैं तो सुखदेव सिंग गोगा मेनी जिनोंने राश्ट्री करनी सेना से अलग कुछ विवाद होने के बाद अपना नया संगठन खड़ा किया था राश्ट्री राचपूत करनी सेना उनके संगठन का नाम था उसके अद्धिक्ष के तार पर वो काम कर रहे थे ऐसा क्या हुआ ये कौन से हमलावर हो सकते हैं ये कौन से बदमाश हो सकते हैं इसको लेकर पुलिस के उपर अभी सवाल हैं सुरक्षा विवस्था को लेकर सवाल हैं इस वड़ी वारदात के बाद बहुत सारे सवाल हैं कि आखिर किसने इस वारदात को अंजाम दिया होगा और कब तक ये आरोपी ये बदमाश पकले जाएंगे फिलाल पूरे शहर में पुलिस ने नाकी बंदी कर दी है और आरोपियों की धरपकड की कोशिश की जा रही है लेकिन ये तीन शेल इस वक्त जो हमें नजर आ रहे हैं एक बोरे के उपर जो हम इस वक्त देख सकते हैं कि तीन खोके जो हैं ये चले हुए खोके हैं यानि कि जो हम इसमें देख सकते हैं पिस्टल से ये हमला किया गया है जो शेल नजर आ रहे हैं ये वो कार्तूस हैं जो पिस्टल में इस्तिमाल होते हैं और उन्हीं के ये खोके हैं जो इस वक्त नजर आ रहे हैं बताया जारा कि चार बदमाश थे यहां पर आये थे इस वारदात को अंजाम देने के लिए पूरी तैयारी के साथ चार लोगों ने इस वारदात को अंजाम दिया फाइरिंग करना अचानक शुरू कर दिया बताया जारा कि चार गोलियां मारी गए हैं जो गन्मेंट था सुकदेव सिंग गोगा मेनिका उसको भी एक गोली लगी है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है और साथ ही एक राहगीर जो वहां से गुजर रहा था उसको गोली मारी गए है और उसकी स्कूटी चीनकर ये बदमाश परार हुए है इस वारदात को अंजाम देते वक्त बताया जारा कि एक बदमाश को भी जो हमला वर थे उनमें से एक शक्स जक्मी हुआ है और उसको भी बताया जारा कि जो जबाबी फारिंग थे उसमें गोली लगी है और उस घायल शक्स को बाकी उसके साथी जो थे वो बचा कर ले जाने में कामियाब रहे है लेकिन अब ये ज़रूर देखना होगा कि इसके आगे पुलिस कब तक गिरफ़तार कर पाती है ये जो तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं अस्पताल परिसर की तस्वीरे है लोगों की उनके समर्थकों की भीड है और पुलिस के सामने कानून विवस्ता बनाय रखना इस वक्त एक चुनोती है क्यों करणी सेना की अध्यक्ष सुखदेव सिंग अपना एक अलग संगठन उन्होंने खड़ा किया था और उनके संगठन का नाम था राचपूत करणी सेना राचपूत करणी सेना से अलग उन्होंने अपनी करणी सेना एक नई बनाई थी जिसका नाम था राचपूत करणी सेना और उसकी अध्यक्ष के तौर पर जिम्मेदारी समहाल रहे थे इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं सुखदेव सिंग की गोली मार कर हत्या कर दी गई है। सुखदेव सिंग गोगा मेडी उनको तो यहां पर कई तरह की जो सवाल हैं वो खड़े हो रहे हैं पुलिस के अधिकारी बस्ते होए हमें को यहां पर दिखाई दे रहे हैं हमारे सवालों के जवाब हैं वो नहीं दिए इतना कहा कि फाइरिंग की घटना हुई है पुलिस जा जा रहे थी इसको लेकर सुखदेव सिंग गोगा मेडी ने पुलिस मुख्याले से भी सिक्यूर्टी मांगी थी और बताया दा रहा है कि उनको सिक्यूर्टी मिलती उससे पहले ही यह जो पूरी वारदात है उसको बदमाशों ने अंजाम दिया पूरक्षा उनको मिली नही यह इस वक्त जानकारी मिल रही है अंकुर त्यागी भी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गया है सीदे उनकी तरफ चलते हैं अंकुर इतनी बड़ी वारदात चुनाव के ठीक बाद क्या इसके पीछे आशंका जताई जा रही है जो बता रहे हैं कि यह लोग आए यहाँ पर आते ही अंदर धुम्द तरीके से यहाँ पर फाइरिंग करना है यहाँ पर शुरू कर दिया यहाँ पर यहाँ वारदात को अंजाम दिया गया था और उसके बाद पर फाइरिंग होती है और उसके बाद यह लोग तुरंट वहाँ से अपने आप में और वहाँ पर इस तरह की वारदात हो जाना और दिन दहाड़े वारदात का होना बेहत चौकाने वाली ख़बर है और जो पुलिस है अबी तक पुलिस ने आडेनिटरफाइं नहीं किया गया है उसके पास पॉसिब्लीटी कई अलग अलग बताई जा रही है आडेनिट factor यह कहने लहां तरहा है तो यह है अंकोर विस्तार से चीजोंको समझाने कोशिश कर रहे हैं इन सब के बीच ये देखिए FSL की टीम मौके पर मौजूद है और दूसरे तस्वीर में हम आपको दिखा रहे हैं कि बार मौजूद है जैसे जैसे लोगों को सूचना मिल रही है कि सुगदीव सिंग्गोगा मेडी की हत्या हुई है इस तरह से दिन धाड़े उन पर फाइरिंग करके उनकी हत्या की गई है उसके बाद बड़ी तादाद में ना केवल जैपूर में रहने वाले लोग बलकि द पत्र लिखाता ग्रेव विवाकों भी पत्र लिखाता सुरक्षा बढ़ानी की मांगी थी सुरक्षा की मांगी थी लेकिन उस पे किसी भी तरह की कोई सुनवाई नहीं हुई और जो बदमाश है वो अपने मनसूबों में आज कामियाब हो गए और उनको बदमाशों को ये पता था कि जो दो गार्ड सुर्देव सिंग गोगा मेडी की जो सिक्योर्टी में लगे वे हैं वो आज चुटी पे हैं और ऐसे हम उन्हों ने मौका देखा सुर्देव सिंग गोगा मेडी की हत्या की वो भी उनके घर के अंदर घुसका लिए जी करें से के मेड़े हैं तो ये स्पिक्ताल से भी हमारे साह्यों की जो रिपोर्ट कर रहे हैं उसके वर्दमाशों को पकड़ने के लिए और सबौत जुटाने के लिए जो तर गला टीमें वो इस क्क्त काम कर रहे हैं सवाल कुछ ऐसे लोगों को लेकर भी खड़े हो रहे हैं कि क्या किसी की मिली भगत हो सकती है हमलावरों ने ऐसे वक्त को चुना जब उनके सुरक्षा के जो गार्ड्स थे जो तैनात रहते थे वो शुक्ती पर थे और एक पेट में मारा गया था इसके साथ जैसे ही उनका गार्ड बीच बछाओ रही तो गार्ड को भी उनको गोली अगही थे और भीच्बछाओ के दोरान एक जो बदमास थे चारبرम बताये जा रहे थे उनमेंजे से एक बदमास को गोली लगी फिलालाब पास एक सूचना आए वी ऐसी आरे की जो बदमास थे उनमें एक वेक्ति को जो गोली लगी थे एक बदमास को वो उसकी भी मौत होने की ऐसी सूचना आरी है लेकिन अभी क्योंकि का कण्फरम नहीं कह सकते हैं ऐसे में कि जो सूचना मिल रही उस आदार पर की उस बदमास की एक बदमास की मौत होने की सूचना बदाई जारी है लेकिन अभी फिलाल क्योंकि यहां गटना इस तल पर जहां पर FSL टीम और पुलिस के आला दीकारी यहां पहुंचे हैं खुद पुलिस जो जैपूर पुलिस कमिशनर है वीजू जोर्ज जोसब वो खुद पहुंचे य हां पर गटना इस तल का जाई जा ले रहे हैं FSL टीम दौरा नमूने उठाए गया जा रहे हैं साथी जैसे किस तरीके से घर में गुषकर यह गटना को अंजाम दिया गया है और इस क्योंकि यह एक सर्चाग बिशे बना हुआ है फोर्स को भी बुलाए गया है कि किसी तरी किसे वारदात को अंजाम दिया गया है और साथी CCTV की में आप देखें जो केमरे में हम दिखा रहे हैं आपको जो गोगा मेडी के घर पर यह CCTV केमरे लगए है अभी पलीस इनकी भी जांच कर रही है कि कौन लोग आये थे क्या थै क्या थै क्या पहले से ही रेकी कर रहे थे कि इस तरीके उनके क्योंकि जो आने जाने का जो उनका था सुड़ून को लेकिन ये CCTV के रहे हैं इस वक्त सूरजपाल अम्मू जी हमारे साथ जुड़े हूँ है सूरजपाल जी इतनी कितनी बड़ी वारदात जैपुर जैसे शेहर में हो जाना क्या कहेंगा आप मुझे लगता है कि ये जो इसके उपर में गहना हूँ सुड़ेव सिंग गोगा मेडिक समाजी संसा के राशिया देशी पर श्री राशिया जी कर्मी साना में इतने वर्तों समाज के सेवा कर देशे हैं लोगों के दुख दर ने काम आते तो पर गयलोज सरकार की नाकामी न में जो सेक्यूरिटी खड़ा था उनके भी गोलिक लग गया वो अभी हॉस्पिटल में है और इस क्रॉसफायर में क्रॉसफायर के दवरान तीन हमलावरों में एक का भी डेथ हो गया तो वो जिसका डेथ हो गया उनका नाम है नवीन सिंख शेखावत वो है यहां का मूल रूम से शापुरा के पास का रहने वाला है और अभी जेपूर में निवास कर रहा है क्या करता सर्थ यह कोई दुकान करता है को चोटा मटा कपटे का दुकान करता है तो जो भी हो हम उसका उस लीड है हमारे पास CCTV का फुटेज है जो टोटल खड़ना क्रम है वो CCTV में कईद हो गया है अब उसी का चल रहा है हम जो जितना भी साक्षिया और सूचना है हमारे पास है उसे उम्मीद है कि बहुत जल्दी हम बाकी दोनों को भी चिन्नित करेंगे और इसके पीछे जो भी इसका प्ला लिए बहुत है कि जिसने गाड़ी लेकर आए था उनका क्रोस वायर में मृतिव हुआ तो उनको गेटवे के लिए एक स्कूटी चीनके वोस कूटी में भग गया तो अब नहीं में बहुत है सुन रहे थे बीजू जॉर्च जो कमिशनर है जैपूर के वो इस फक्त बता रहे थे कि एक बदमाश भी मारा गया जो क्रॉस फायर में बदमाश को गोली लगी थी उसकी भी मौत हुई है इसकी पूरी मौत है उन्होंने कहा है सारे फुटेज हमारे पास अविलेबल है तीन जो यह हमलावर आय थे उंके एक हमलावर है जो गाड़ी चला रहा है जो गाड़ी चला कर लेकर आया था वह क्रॉटेफाइर हूँआ इन दोनों के बीच माऊथ हो गए और बागी के जो दो लोग थे वो एक बाइक सवार की बााइक लेकर भागने में कामिणाप होग जिसकी मौत हुई है उसका नाम भी बताया है और ये भी बताया है कि बाकी जो दो साती है उनको भी जल पकड़ा जाएगा ठीक है मैं आपके पास वापस टॉट कर आता हूँ लेकि जरा देखिए क्योंकि पुलिस कमिश्टर यहाँ पर आए थे मौके का मौइना करने के लिए गटना इस तल पर यानि कि सुकदेव सिंग के घर पर आए थे पुलिस कमिश्टर और उन्होंने ये बयान दिया है कि यहाँ पर जो क्रॉस फायर हुआ जिसे एक बदमाश को गोली लगी थी उसकी भी हुआ यहाँ पर वह बदमाश है वह वह बहने है और बदमाश कि यह बटो लोग है उनके भी अब पेच्ट तो यह बड़ी बात है क्योंकि वह पर सिशिटीवी वी लगा हुआ है और सिशिटीवी केम्रे में रेकॉर्ड हुई है ये वारदात ये भी पुलिस की ओर से बताया गया है बदमाशों की फुटेज भी है और उसके आधार पर तलाश करना आसान पुलिस के लिए हो जाएगा एक बदमाश की चुकी मौत हुई है और उसकी पहचान भी उसका आइडेनिफिकेशन भी हो चुका है और इसलिए इस केस को खोलने में सायद मदद मिलेगी बदमाशों ने गोली मारी है वारदात को अंजाम देने के बाद एक राहगीर को गोली मार कर उसकी स्कूटी बदमाशों ने चीन ली है और वहीं बचाओ में की गई फाइरिंग में एक बदमाश को भी गोली लगी है ये भी जानकारी इस वक्त मिल रही है घायल बदमाश को म गोली बारी गई है उनकी मौत हो गई है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है सुखदेव सिंग के गनमेन को भी गोली लगी है। गोली बारी बारी गोली बारी बारी इस वक्त मिल रही है। देखिए यहाँ पर जो इमर्जेंसी है वहाँ से एक बुरी ख़वर आ रही है कि सुखदेव सिंग गोगा मेडी है उनकी डैत हो चुकी है। इमर्जेंसी किसी के अंदर अभी उनको यहाँ लाया गया था इस इमर्जेंसी के अंदर और यहीं पर जो इलाज करने की और जो पुलिस जो यहाँ पर चिकिसिकों की टीम थी उन्होंने पूरी कोशिश करी कि किसी भी तरह से उनको बचाया जा सकी लेकिन बताया जारा कि ऐसा संभव नहीं हो पाया और हम अभी आपको दिखाते हैं में इमर्जेंसी के अंदर यहाई हैं यहाँ बड़ी तादाज में जो उनके घर के जो लोग है जो पुलिस के अधिकारी है वह यहाँ पर मौझूद है आप देख सकते हैं पूरी पुलिस टीम यहाँ पर मौझूद है बड़ी संख्या में जो लोग है वह यहाँ पहुचे हैं और यह आप इमर्जेंसी देख सकते हैं मैट्रोमास की यहीं पर उनको ल है बहुत ही बाधूर और सेर के समान व्यक्ति थे उनके साथ इस तरह की निर्दैता पूर्ण और काहिराना घटना होना इसके लिए कोई सब्दी नहीं है कोई भी सब्द नहीं है सब्दे समाज में कोई भी व्यक्ति को इस तरह जाकर के घर के अंदर दीन दाड़े गोलियों से भून दिया जाए यह बहुत दुर्भाग्य पूर्ण है और मुझे विश्वास है कि पूलिस परसासन तुरंट सक्री हो करके अब तक उनको ग्रभदार कर लेने की कारवाई कर रहा होगा मैंने कमिस्टर साब से यह भी रिक्वेस्ट किये कि पूरे छेतर के अंदर दहसत का माहुल है वहाँ गस्ट की विश्वास्ता की जाए पूलिस की विश्वास्ता की जाए और सब से पहले अपराधियों को तुरंट ग्रभदार किया जाए इसके लिए कोई भी सब्द नहीं है मेरे पास के है अब यह आप अंदर जाके हैं क्या आपके हालात नहीं है मैं कराओं बहुत जादा चिंता जनक हालात है इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं यह बड़ी जानकारी की सुखदेव सिंग इन गोगा मेरी की मौत हो गई है उनकी गोली मार कर रत्या कर दी गई है उनको घायल होने के तुरंट बाद अस्पताल पहुचाया गया था जहां से अंदर से यह खबर मिल रही है कि उनकी मौत हो गई है उनको बचाया नहीं जा सका है बताये ये जा रहा है कि बदमाशों ने उनके उपर अंधादून फाइरिंग की है उनके गन्मेन को भी गोली मारी है और एक राहगीर जो वहां से जा रहा था उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूटी चीन कर भागने की कोशिश की है बचाओ में जो गोली चली है उसमें एक बदमाश को भी बताया जारा की गोली लगी और इसके बाद उसके जो साथी थे वो बदमाश को वहाँ से बचा कर ले गए लेकिन सुख़देव सिंग गोगा मेडी को बताया जा रहा कि चार गोलियां लगी थी और उन्हें बचाया नहीं जा सका है सुख़देव सिंग गोगा मेडी राश्ट्री राजपूत करणी सेना के प्रदेश अधिक्ष थे और जैपुर में बताया जा रहा है कि श्याम नगर इलाके में ही उनके उपर हमला हुआ है जानकारी ये है कि संभवता उनके घर में गोली मारी गई है उनको यहीं पर हमला वराय थे और यहां पर इस वारदात को अंजाम दिया गया है यह देखी कुछ शेल भी इस वक्त नजर आ रहे हैं जो गोलियों के खोके हैं वो भी कुछ फुटेज में हम देख सकते हैं तो सुखदेव सिंग गोगा मेनी जिनोंने राश्ट्री करनी सेना से अलग कुछ विवाद होने के बाद अपना नया संगठन खड़ा किया था राश्ट्री राचपूत करनी सेना उनके संगठन का नाम था उसके अध्यक्ष की तोर पर वो काम कर रहे थे हैं एक बोरे के उपर जो हम इस वक देख सकते हैं कि तीन खोके जो हैं ये चले हुए खोके हैं यानि कि जो हम इसमें देख सकते हैं पिस्टल से ये हमला किया गया है जो शेल नजर आ रहे हैं ये वो कार्तूस हैं जो पिस्टल में इस्तेमाल होते हैं और उन्हीं के ये खो गोलियां मारी गई है जो गन्मेंट था सुखदेव सिंग गोगा मेनिका उसको भी एक गोली लगी है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है और साथ ही एक राहगीर जो वहां से गुजर रहा था उसको गोली मारी गई है और उसकी स्कूटी चीन कर ये बदमाश परार हुए है इस और उस घायल शक्स को बाकी उसके साथी जो थे वो बचा कर ले जाने में कामियाब रहे हैं लेकिन अब ये जरूर देखना होगा कि इसके आगे पुलिस कब तक गरफतार कर पाती है ये जो तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं अस्पताल परिसर की तस्वीरे हैं लोगों क कि उनके समर्थकों की भीड है और पुलिस के सामने कानून विवस्ता बनाय रखना इस वक्त एक चुनोती है क्यों करणी सेना की अध्यक्ष सुखदेव सिंग अपना एक अलग संगठन उन्होंने खड़ा किया था और उनके संगठन का नाम था राचपूत करणी सेना जैपूर से करणी सेना की अध्यक्ष की हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग की गोली मार कर रत्या की गई है। शाम नगर और वहां पे दिन धाड़ इस तरह की वारदा थो ना घर के अंदर घुसकर गोलियों से बुना और वह भी जो राजपूद श्री राधपूत कंड़ी सेना के अध्यक्स हैं सुपदेव सिंग गोगा मेडी उनको तो यहां पर कई तरह की जो सवाल हैं वो खड़े हो रहे हैं पुलिस प्रशाचन की कारे प्रणाली को लेकर भी पुलिस के अधिकारी बस्ते हैं हमें को यहां पर दिखाई दे रहे हैं ह अधिक यहां पर जाता एदारा लॉर्रेश विश्णुई गैंग पर क्योंकि लाधातार सुपदेव सिंग गोगा मेडी को दमकें दी जा रहे थी इसको लेकर पुलिस मुख्याले से भी सिक्योरटी मंगी थी और बता एदारा की उनको सिक्योरटी मिलती उससे पहले ही यह जो पूरी वारदात है उसको बदमाशों ने अंजाम दिया पूरक्षा उनको मिली नहीं ये इस वक्त जानकारी मिल रही है अंकुर त्यागी भी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गया है सीधे उनकी तरफ चलते हैं जब ये हमला हुआ और महज कुछ मिलिट का ये पूरा पूरा वाक्या हो जिसमें एक तीजी की सफ़तार जहें एक स्कॉर्पियो के अंदर बैठ के जो प्रतिक्स दर्शी दर्शी है वो जो बता रहे हैं कि यह लोग आए यहां पर आते हैं अंदर धूंद तरीके से फाइरिंग होती है और उसके बाद यह लोग तुरंट वहां से निकलते हैं बहां निकलकर एक गाड़ी को हाईजेक करने की कोशिश करते हैं लेकिन उसमें कामियाब नहीं होते तो एक बाइक सवार की बाइक को उठाकर ये भागने की कोशिश करते हैं फिलहाल यह पूरा यह लाका हमें आप देख सकते हैं पूरे जो घर है कि काफी हाई प्रोफाइल सोसाइटी है अपने आप में और वहां पर इस तरह की वार्दात हो जाना और दिन दाहाड़े यह वार्दात का होना बेहत चौकाने वाली खबर है और जो पुलिस है उसकी इंवस्टिगेशन ह बिल्कुल इस बात को लिखी की जा रही है कि है कि कौन अभी तक पुलिस ने अइडेंटिफाइं नहीं किया गया है उसके पास पॉसिबिलिटी कई अलग-अलग बताई जा रही है अइडेंटिफाइं अभी तक नहीं किया गया है यह है कि उन्होंने सेक्रिटी मांगी थी एक थ्रेट कॉलन को अलग-लग उससे था लेकिन इस्पेसिफिकली पोलिस अभी कहने से बच रही है कि कौन थे यह किस कैंक से जुड़े हुए थे या कौन थे लेकिन हाँ इकिन तौप अभी फिलहाल इनकी खोज का काम तेजी से चल रहा है तो ये अंकुर विस्तार से चीजों को समझाने की कोशिश कर रहा है इन सब के बीच ये देखिए एफसल की टीम मौके पर मौजूद है और दूसरे तस्वीर में हम आपको दिखा रहे हैं जैसे जैसे लोगों को सूचना मिल रही है कि सुगदीव सिंग गोगा मेडी की हत्या हुई है इस तरह से दिन धाड़े उन पर फाइरिंग करके उनकी हत्या की गई है उसके बाद बड़ी तादाद में ना कि वह जैपूर में रहने वाले लोग बलकि दूसरे जिलों से भी विवाकों भी पत्र लिखा था सुरक्षा बढ़ानी की मांगी थी सुरक्षा की मांगी थी लेकिन उस पे किसी भी तरह की कुछ सुनवाई नहीं हुई और जो बदमाश है वो अपने मनसूबों में आज कामयाब हो गए और उनको बदमाशों को ये भी पता था कि जो दो ग पास बात ये है कि सुरक्षा मांगी थी और सुरक्षा मांगी थी तो पुलिस ने सुरक्षा क्यों नहीं दी ये सवाल पुलिस के उपर इस वक्त उनके जो समर्थक हैं उनके जो चाने वाले हैं वो उठा रहे हैं लेकिन दूसरी तरफ बदमाशों को पकड़ने के लिए औ क्यूंकि हमलावरों को यह पता था तो सवाल कुछ ऐसे लोगों को लेकर भी खड़े हो रहे हैं कि क्या किसी की मिली भगत हो सकती है हमलावरों ने ऐसे वक्त को चुना जब उनके सुरक्षा के जो गाड्स थे जो तैनात रहते थे वो शुक्ती पर थे बीच पे पेट में मारा गया था इसके साथ जैसे ही उनका गाड़ बीच बचाओ करने आ है तो गाड़ को भी उनको गौली और बीच बचाओ के पुलिस के आला दीकारी यहां पहुंचे हैं फुद पुलिस जो जैपूर पुलिस कमिशनर है वीजू जोर्ज जोसब वो खुद पहुंचे यहां पर गटना इस तल का जाई जा ले रहे हैं साथी जैसे किस तरीके से घर में गुशकर यह गटना को अंजाम दिया गया है और इस क्योंकि यह एक सर्सक दिशे बना हुआ है फोर्ज को भी बुलाए गया है कि किसी तरीके को माहूल कराब नहों बड़ी संख्या में पुलिस फोर्ज पहुंची है साथी जो यहां पर आप क्योंकि पुलिस पर एक सवाल खड़ा हो रहे है कि घर में गुशकर दिन दाहाडे किस तरीके से बारदात को अंजाम दिया गया है और साथी CCTV की बैब आप देखें जो केमरे में हम दिखा रहे हैं आपको गोगा मेडी के घर पर सीची टीवी केमरे लगए है अब ही पलिस इनकी भी जाँच कर रही है कि कौन लोग आये थे क्या ताय है ज्यख़ंट से फिजू पर मेतना ही गाना चाहँ हो सुपटेषी जोगामेडी समाजी संसा के राशी अचिछे अचिछ इंची सुपटेश गवर्तों समाज के सेवा करेते हैं इसलिए गयलोस थरकार की नाकामी नलाइकी के कारत अच्छा पर सुपटेशी जह से घटना हुई है मैं इसलिए आपसे गैलोज सरकार की बात कर रहा हूं, सुग्यर सिंग गोगा मेडी को लगातार विश्टोई के इंक सर्थ से थाई वर्तों से लगातार दंकिया मिल रही थी और ये धंकिया मिलने के बावजूद डीजी पी राजिस्टान पुलिस से परतली गोगा मेडी मिले, पुख्य मंतुरी से की चाईबर विश्टों ने बात भी पत्राचार किया, उसके बावजूद भी गोगा मेडी को सुरक्टा पता नहीं की इसमें सीजी स्क्री में लापरवाई कह रहा हूँ, गैलोज सरकार की लापरवाई के कारण आज दरमित्र हूँ, मेरा छोटा भाई दोगा मेडी आज हमारे भी नहीं रहा, किसी के घर में उनके बगल में जो सेक्यूरिटी खड़ा था, उनके भी गोली लग गया, वो अभी हॉस्पिटल में, आईश्यू में है, और इस क्रॉसफायर में, क्रॉसफायर के दवरान तीन हमलावारों में एक का भी डेथ हो गया, तो वो जिसका डेथ हो गया, उनका नाम है नवीन सि कर रहा है, यह कोई दुकान करता है, कोई चोटा माटा कपटे का दुकान करता है, तो जो भी हो हम उसका, उस लीड है, हमारे पास CCTV का फुटेज है, जो टोटल खड़ना क्रम है, वो CCTV में काईद हो गया है, अब उस ही का चल रहा है हम, जो जितना भी साक्षिया और सूचना है, हमारे पास है, उसे उम्मीद है कि बहुत जल्दी हम बाकी दोनों को भी चिनित करेंगे, और इसके पीछे, जो भी इसका प्लानिंग गिया है, उदर तक हम जल्दी पहुंचाएं, जो यहां से जब भाग रहा था, यहां से जब जा रहा था, तो उनको एसकेप के लिए गाड़ी ले नहीं पाया, क्योंकि जिसने गाड़ी लेके आया था, उनका क्रॉस वायर में रतिव हुआ, तो उनको गेट अवे के लिए, एक स्कूटी छीनके, वो स्कूटी में भग गया, जो सुन रहे थे बीजु जो जो कमिश्टनर है जैपूर के, वो इस फक्त बता र पायर में बदमाश को गोली लगी थी, उसकी भी मौत हुई है, इसकी पूरी मदद है, उन्होंने कहा है, सारे फुटेज हमारे पास अविलेबल है, तीन जो ये हमलावार आए थे, उनमें से एक हमलावार है, जो गाड़ी चला रहा था, जो गाड़ी चला कर लिकर आया था वो क्रोस फैर हुआ, इन दोनों के बीच में, और उसमें उसकी मौत हो गए, और बाकी के जो दो लोग थे, वो एक बाइक सवार की बाइक लेकर, फायर करके बाइक सवार की बाइक लेकर भागने में कामयाप हो गए, हलाकि उनको आइडिन्टफाइ करने की कुशिश की जा बाकी जो दो साती हैं, उनको भी जल्द पकड़ा जाएगा, ठीक है, मैं आपके पास वापस टॉट कर आता हूँ, लेकि जरा देखिए, क्योंकि पुलिस कमिशनर यहाँ पर आये थे, मौके का मौइना करने के लिए गटना इस तल पर, यानि कि सुकदेव सिंग के घर पर पुलिस कमिशनर और उन्होंने यह बयान दिया है कि यहाँ पर जो क्रॉस फायर हुआ, जिसे एक बदमाश को गोली लगी थी, उसकी भी होगा, यानि वह जो बदमाश है, वह भी सीची टीवी केमरे में आचुके, एक की मौत हो चुकी है, बचे दो लोग है, उनको भी तो ये बड़ी बात है क्योंकि वहाँ पर सीची टीवी भी लगा हुआ है, और सीची टीवी केमरे में रिकॉर्ड हुई है, ये वारदात ये भी पुलिस की ओर से बताया गया है, बदमाशों की फुटेज भी है, और उसकी पहचान भी, उसका आइडिनिफिकेशन भी हो च मिल रही है जहां करणी सेना के अध्यक्ष की गोली मारकर हत्या की गई है, इस वक्त की बड़ी खबर, बड़ी जानकारी, करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग की गोली मारकर हत्या कर दी गई है, सुखदेव सिंग सहित चार लोगों को गोली लगी है, सुखदेव स पाइरिंग में एक बदमाश को भी गोली लगी है ये भी जानकारी इस वक्त मिल रही है घायल बदमाश को मौके से लेकर अन्य बदमाश फरार हो गए है फिलाल पूरे शहर में नाका बंदी करा दी गई है और बदमाशों को पकड़ने की कोशिश की जा रही है इस वक्त की ब पर इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है जैपुर से करणी सेना की अध्यक्ष की हत्या कर दी गई है सुख़देव सिंग की गोली मार कर रत्या की गई है और ये बड़ी खबर है सुख़देव सिंग सहित उनके जो आसपास गनमें थे जो उनकी सुरक्षा में ते प्रिस की टीम मौझू थी उन्होंने भी किसी तरह की जानकरी साजा नहीं की और अभी अपडेट जो है मरपा सारी हम अपडेट की कुछिश करेंगे सुखदेव सिंग गोगा मेडी है उनकी डैथ हो चुकी है और यहीं पर जो इलाज करने की और जो पुलिस जो यहां पर चिकिसिकों की टीम थी उन्होंने पूरी कोशिश करी कि किसी भी तरह से उनको बचाया जा सकी लेकिन बताया जारा कि ऐसा संभव नहीं हो पाया और हम अ इमर्जनसी के अंदर ही आएं यहां पी बड़ी तादाज में जो उनके घर के लोग पुलिस के अदिकारी हैं वह यहां पर मौझूद है बड़ी संख्या में जो लोग हैं वह यहां पहुचे हैं और यहां फिलाल अंदर किसी को भी जाने की जो पर्मिशन है वह नहीं दी मौझूद है अभी किसी भी तरह की कोई जो ऑफिशल भूम लगान है वो भी दिया दा रहा है वो अभी अंदर दा क्या हैं से हम जानकर देलने की कोशित करेंगे देव सिंग जी गोगा मेडी एक बहुती बहादूर और सेर के समान व्यक्ति थे उनके साथ इस तरह की निर्दैता पूर्ण और काईराना घटना होना इसके लिए कोई सब्दी नहीं है कोई भी सब्द नहीं है सब्दे समाज में कोई भी व्यक्ति को इस तरह जाकर के घर के अंदर दीन दाड़े गोलियों से भून दिया जाए ये बहुत दुर्भाग्य पूर्ण है और मुझे विश्वास है कि पूलिस परसासन तुरंट सक्री हो करके अब तक उनको ग्रबदार कर लेने की कारवाई कर रहा होगा मैंने कमिशनर साब से ये भी रिक्वेस्ट किया है कि पूरे छेतर के अंदर दहसत का माहूल है वहाँ गस्त की वियोस्ता की जाए पुलिस की वियोस्ता की जाए और सब से पहले अपराधियों को तुरंट ग्रबदार किया जाए इसके लिए कोई भी सब्द नहीं है मेरे पास कर लाद बहुत जादा जिनता जनक है मैं कर रहा हूं बहुत जादा जिनता जनक हालात है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं ये बड़ी जानकारी की सुखदेव सिंग गोगा मेरी की मौत हो गई है उनकी गोली मार कर रत्या कर दी गई है उनको घायल होने के तुरंट बाद अस्पताल पहुचाया गया था जहां से अंदर से ये खबर मिल रही है कि उनकी मौत हो गई है उनको बचाया नहीं जा सका है बताए ये जा रहा है कि बड़्माशों ने उनके उपर अंदादून फायरिंग की है उनके गन्मेन को भी गोली मारी है और एक राहगीर जो वहां से जा रहा था उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूटी चीन कर भागने की कोशिश की है बचाव में जो गोली चली है उसमें एक बदमाश को भी बताय जारा की गोली लगी और इसके बाद उसके जो साथी थे वो बदमाश को वहाँ से बचाकर ले गए लेकिन सुख़देव सिंग, गोगा मेडी को बताया ज़ारे कि चार गोलियां लगी थी और उन्हें बचाया नहीं जा सका है सुख़देव सिंग, गोगा मेड़ी राष्ट्रीय राजपूत करणी सेना के प्रदेश अध्यक्ष थे और जैपुर में बताया जा रहा है कि श्याम नगर इलाके में ही उनके उपर हमला हुआ है जानकारी ये है कि संभवता उनके घर में गोली मारी गई है उनको यहीं पर हमला वर आये थे और यहां पर इस वारदात को अंजाम दिया गया है यह देखी कुछ शेल भी इस वक्त नजर आ रहे हैं जो गोलियों के खोके हैं वो भी कुछ फुटेज में हम देख सकते हैं तो सुखदेव सिंग गोगा मेनी जिनोंने राश्ट्री करनी सेना से अलग कुछ विवाद होने के बाद अपना नया संगठन खड़ा किया था राश्ट्री राचपूत करनी सेना उनके संगठन का नाम था उसके अध्यक्ष के तोर पर वो काम कर रहे थे ऐसा क्या हुआ ये कौन से हमलावर हो सकते हैं ये कौन से बदमाश हो सकते हैं इसको लेकर पुलिस के उपर अभी सवाल है सुरक्षा विवस्था को लेकर सवाल है इस बड़ी वारदात के बाद बहुत सारे सवाल है कि आखिर किस ने इस वारदात को अंजाम दिया होगा और कब तक ये आरोपी ये बदमाश पकले जाएंगे फिलाल पूरे शहर में पुलिस ने नाकी बंदी कर दी है और आरोपियों की धर पकड़ की कोशिश की जा रही है लेकिन ये टीम शयल इस वक्ट जो हमें नजर आ रहे हैं एक बोर्य के उपर जो हम इस वग्ड़ देख सकते हैं आर इस वक्ट डिके हैं ऑर उन्हें कहीं कि चार बदमाश थे यहां पर आये थे इस वारदात को अंजाम देने के लिए पूरी तैयारी के साथ चार लोगों ने इस वारदात को अंजाम दिया फाइरिंग करना अचानक शुरू कर दिया बताया जा रहा कि चार गोलियां मारी गई है जो गन्मेंट था सुखदेव सिंग गोगा मेनिका उसको भी एक गोली लगी है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है और साथ ही एक राहगीर जो वहां से गुजर रहा था उसको गोली मारी गई है और उसकी स्कूटी चीनकर ये बदमाश परार हुए है इस वारदात को अंजान देते वक्त बताया जारा है कि एक बदमाश को भी जो हमला वर थे उनमें से एक शक्स जखमी हुआ है और उसको भी बताया जारा है कि जो जबाबी फारिंग थे उसमें गोली लगी है और उस घायल शक्स को बाकी उसके साथी जो थे वो बचा कर ले भीड है और पुलिस के सामने कानून विवस्ता बनाय रखना इस वक्त एक चुनोती है क्यों करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग अपना एक अलग संगठन उन्होंने खड़ा किया था और उनके संगठन का नाम था राजपूत करणी सेना राजपूत करणी सेना से अलग उन्होंने अपनी करणी सेना एक नई बनाई थी जिसका नाम था राजपूत करणी सेना और उसकी अध्यक्ष के तौर पर जिम्मेदारी सम्हाल रहे थे इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं सुखदेव सिंग की गोली मार कर हत्या कर दी गई है। सुखदेव सिंग गोगा मेडी उनको तो यहां पर कई तरह की सवाल हैं वो खड़े हो रहे हैं पुलिस परशाचन की क्यारे प्रणाली को लेकर भी पुलिस के अधिकारी बस्ते होए हमें को यहां पर दिखाई दे रहे हैं हमने जो इनसे बात करने की कोशिशी थी तो उन्हो सुखदेव सिंग गोगा मेडी को दमकें दी जा रहे थी इसको लेकर सुखदेव सिंग गोगा मेडी ने पुलिस मुख्याले से भी सिक्यूर्टी मांगी थी और बताया जा रहा है कि उनको सिक्यूर्टी मिलती उससे पहले ही यह जो पूरी वारदाथ है उसको बदमाशों का जताई जा रही है कि आपको माहोल दिखाने की कोशिश करूए उनका घर है सुदेव सिंग गुवर बेडी का उनका काराली पी यहां पर इसमोरे बोड़ लगा रखा है श्री राश्वी राश्पूर्ट करनी जो सेना है उसका जो पोड़ है यहां पर आपको देखने के लि यह लोग आए यहां पर आते ही अंदधुन तरीके से यहां पर फाइरिंग करना यहां पर शुरू कर दिया है मेरे कैमरा में इसमें पर कहूँँ आपको पुलिस की टीम है वो यहां पर इसके पूरा अपनी तरफ से जो इंविस्टिकेशन है वो यहां पर चल रहा है पुल गाड़ी को भाग करने की कोशिश करते हैं लें उसके कामियाब नहीं हो तो एक सवार की बबाइक को उठाकर यह भागने की कोशिश कर दे हैं फिरफाल इस लिए प्रफाल से उसाइटि है आपने आप में और वहां पर इस तरह कि वारदात हो जाना और दिन दाहारे ये वारदात का होना ये बेहत चोकाने वाली खबर है और जो पुलिस है अब उसकी इंवस्टिगेशन ही हाँ पर चल रहा है ये सीसी डिवीज को यहां पर खंगाला जा रहा है कि जो रूट है कि काफ़े व्याइपी पूरा एरिया है इ इडिटिफाइंग अभी तक नहीं किया गया है ये है कि उन्होंने सेक्रिटी मांगी थी एक थ्रेट कॉलम को अलग-अलग उससे था लेकिन इस्पेसेफिकली पूलिस अभी कहने से बच रही है कि कौन थे ये किस कैंक से जुड़े हुए थे या कौन थे लेकिन हाँ इकिन सब्सक्राइब के बार मौदूद है जैसे जैसे लोगों को सूचना मिल रही है कि सुगदीव सिंग गोगा मेडी की हत्या हुई है इस तरह से दिन धाड़े उन पर फाइरिंग करके उनके हत्या की गई है उसके बाद बड़ी तादाद में ना केवल जैपूर में रहने वा को भी पत्र लिखा था सुरक्षा बढ़ानी की मांगी थी सुरक्षा की मांगी थी लेकिन उस पर किसी भी तरह की कुछ सुनवाई नहीं हुई और जो बदमाश है वो अपने मनसूबों में आज कामियाब हो गए और उनको बदमाशों को ये भी पता था कि जो दो गार्ड स गोगा मेडी की हत्या की वो भी उनके घर के अंदर घुसका लिए जी तो ये अस्पताल से भी हमारे सायों की जो रिपोर्ट कर रहे हैं उसमें खास बात ये है कि सुरक्षा मांगी गई थी और सुरक्षा मांगी थी तो पुलिस ने सुरक्षा क्यों नहीं दी ये सवाल पुलिस जाज कर रहे हैं कि क्या किसी की मिली बगट हो सकती है हमलावरों ने ऐसे वक्त को चुना जब उनके सुरक्षा के जो गार्ट थे जो तैनात रहते थे वो शुट्टी पर दे और एक पेट में मारा गया था इसके साथ ही जैसे ही उनका गार्ट बीच बचाओ करने आया है तो गार्ट को भी उनको गोली मारी गई थी और बीच-बचाओ के दोरान एक जो बदमास थे चार पांश जो बदमास बताए जा रही थे उन वेसं को गोली लगी फिलाल भारे पास एकIVA see RAKI Tips जो बनास थे उनमें एक वेक्तिकों जो गोली लगी ती वगोली लगी थे एक बनास को वो उसकी भी मौत होने की ऐसी सूचना आ रही है लेकिन अभी क्योंकि नहीं कह सकते हैं ऐसे में कि जो सूचना मिल ठीह उस सब वो खुद पोचे यहां पर गटना इस तरह का जाई जा ले रहे हैं एफसल टीम दौरा नमूने उठाए गया जा रहे हैं साथ ही जैसे किस तरीके से घर में गुशकर यह गटना को अंजाम दिया गया है और इस क्योंकि यह एक सर्चाग दिशे बना हुआ है फोर्स को भी किस तरीके से वारदात को अंजाम दिया गया है और साथ ही CCTV की में आप देखें जो कैमरे में हम दिखा रहे हैं आपको जो गोगा मेडी के घर पर यह CCTV केमरे लगए है अब ही पलीस इनकी भी जांच कर रही है कि कौन लोग आये थे क्या थै क्या पहले से ही रेकी कर रहे थे किस तरीके उनके क्योंकि जो आने जाने का जो उनका था सुड़ून को लेगिन यह CCTV के इस वक्त सूरजपाल अम्मू जी हमारे साथ जुड़े हुआ है सूरजपाल जी कितनी वड़ी वारदात जैपूर जैसे शेहर में हो जाना क्या कहें गया मुझे लगता है कि यह जो इसके उपर मैं इतना ही कहा हूँ सुड़े सिंग गोगा मेडिक समाजी संसा के राशियत थी श्री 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 राशियराजी करनी साना में इतने वरतों थे हुआ समाज की सेवा करे थे लोगों के दुख देरे में काम आते थे करन किया जवाद स्थेए नाकामी नलाइपकी के कारह आख सुड़े सिंग गोगा मेडिक की अगपना हुई है मैं इसलिए आपसे गयलो सरकार की बात कर रहा हूँ, सुग्यर सिंग गोगा मेडी को लगातार विश्टरी के इंस सर्थ पे थाई वर्तों से लगातार धंकिया मिल रही थी और ये धंकिया मिलने के बावजूद डीजी पी राजिस्टान पुलिस में परतली गोगा मेडी मिले, पुख्य मंतुरी से पिकाईबर उन्होंने बात भी पत्राचार किया, उसके बावजूद भी गोगा मेडी को सुरख्या पता नहीं की इसमें सिदी सिदी में लापरवाई कह रहा हूँ, गैलोज सरकार की लापरवाई के कारण आज मेरा मित्र हुँ, मेरा चोटा भाई दोगा मेडी आज हमारे भी नहीं रहा, किसी के घर में उनके बगल में जो सेक्यूरिटी खड़े था, उनके भी गोली लग गया, वो अभी हॉस्पिटल में, आईश्यू में है, और इस क्रॉसफायर में, क्रॉसफायर के दवरान तीन हमलावारों में एक का भी डेथ हो गया, तो वो जिसका डेथ हो गया, उनका नाम है नवीन सि कर रहा है, यह कोई दुकान करता है, कोई चोटा माटा कपटे का दुकान करता है, तो जो भी हो हम उसका, उस लीड है, हमारे पास CCTV का फुटेज है, जो टोटल खड़ना क्रम है, वो CCTV में काईद हो गया है, अब उस ही का चल रहा है, हम जो जितना भी साक्षिया और सूचना है, हमारे पास है, उसे उम्मीद है कि बहुत जल्दी हम बाकी दोनों को भी चिन्नित करेंगे, और इसके पीछे, जो भी इसका प्लानिंग गिया है, उदर तक हम जल्दी पहुंच जाएगे, जो यहां से जब भाग रहा था, यहां से जब जा रहा था, तो उनको एसकेप क पाया, क्योंकि जिसने गाड़ी लेके आया था, उनका क्रॉस फायर में रतिव हुआ, तो उनको गेट अवे के लिए एक स्कूटी छीनके वो स्कूटी में भग गया, जो इसके बता रहे थे कि एक बदमाश भी मारा गया, जो क्रॉस फायर में बदमाश को गोली लगी थी, उसकी भी मौत हुई है, इसकी पूरी मदद है, उनने कहा है, सारे फुटेज हमारे पास अविलेबल है, तीन जो ये हमलावार आय थे, उनके से एक हमलावार है, जो गाड़ी चला रहा था, जो गाड़ी चला कर लिकर आया था, वो क्रॉस फैर हुआ, इन दोनों के बीच मे और उसमें उसकी मौत हो गए, और बाकी के जो दो लोग थे, वो एक बाइक सवार की बाइक लेकर, फायर करके, बाइक सवार की बाइक लेकर भागने में कामियाप हो गए, हाला कि उनको आइडिन्टिफाइ करने की कुशिश की जारेगी, जिते भी CCDV है, उनको खंगाला जा रहा है, और दो चीज़ें, मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि नाम भी शायद एक बताया है, जो हमला वर था, जिसकी क्रॉस फायर में जान गई है, जिसकी मौत हुई है, उसका नाम भी बताया है, और ये भी बताया है कि बाकी जो दो साती है, उनको भी जल्द पकड़ जाएगा, ठीक है, मैं आपके पास वापस टॉट कर आता हूँ, लेकि ज़रा देखिए, क्योंकि पुलिस कमिशनर यहाँ पर आय थे, मौके का मौईना करने के लिए घटना इस तल पर, यानि कि सुकदेव सिंग के घर पर आय थे, पुलिस कमिशनर और उन्होंने ये बयान दिया है कि यहाँ पर जो क्रॉस फायर हुआ, जिसे एक बदमाश को गोली लगी थी, उसकी मामला है, यानि वह जो बदमाश है, वह भी सीची टीवी केमरे में आख चुके, एक की मौत हो चुकी है, बचे दो लोग है, उनको भी आप तो ये बड़ी बात है क्योंकि वहाँ पर सीची टीवी भी लगा हुआ है, और सीची टीवी केमरे में रिकॉर्ड हुई है, ये वारदात ये भी पुलिस की ओर से बताया गया है, बदमाशों की फुटेज भी है, और उसके आधार पर तलाश करना आसान पुलिस के लिए हो हत्या कर दी गई है, इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जैपुर से मिल रही है, जहां करनी सेना के अध्यक्ष की गोली मार कर हत्या की गई है, इस वक्त की बड़ी खबर बड़ी जानकारी, करनी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग की गोली मार कर हत्या कर सुखदेव सिंग सहید चार लोगों को गोली लगी है सुखदेव सिंग के अलावा उनके गन्मेन को भी बदमाशों ने गोली मारी है वारदात को अंजाम देने के बाद एक राहगीर को गोली मार कर उसकी स्कूटी बदमाशों ने चीन ली है और वहीं बचाओ में की गई फाइरिंग में एक बदमाश को भी गोली लगी है ये भी जानकारी इस वक्त मिल रही है घायल बदमाश को मौके से लेकर अन्य बदमाश फरार हो गए है फिलाल पूरे शहर में नाका बंदी करा दी गई है और बदमाशों को पकड़ने की कोशिश की जा रही है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है सुखदेव सिंग जो करणी सेना के अध्यक्षे उनको गोली बारी गई है उनकी मौत हो गई है ये जानकारी इस वक्त मिल रहे है सुखदेव सिंग के गणमेन को भी गोली लगी है तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है जैपुर से करणी सेना के अध्यक्ष की हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग की गोली मार कर हत्या की गई है और ये बड़ी खबर है सुखदेव सिंग साहित उनके जो आसपास गन्मेन थे जो उनकी सुरक्षा में तेनाथ थे उनको उन पर भी फाइरिंग बदमाशों ने की है उनके गन्मेन को भी बताया जारा कि गोली लगी है वो भी जखमी हुआ है वारदात को अंजाम देने के ब अब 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 डेट जो है मरपा सारी हैं अब डेट की कोशिश करेंगे एक तुब्देव सिंग कंफर्म देखिए यहां पर जो इमर्जेंसी है वहां से यह बुरी ख़वर आ रही ही कि उनकी डैथ हो चुकी है और आप देख सकते हैं इमर्जेंसी किसी के अंदर अभी उन समगब नहीं हो पाया और हम अभी आपको दिखाते हैं नि मर्जेंसी एंदर रहे हैं यहां पर देख सकते हैं मेटरोमास की यहीं पे पर मौके पर मौझूद है शाम नगर थाना पुलिस क्योंकि शाम नगर थानी का पूरा घटना करम है वह यहां पर मौझूद है अभी किसी भी तरह की कोई जो ऑफिशल भूम नगान है वो दिया दर रहे हैं जानकर दिलने की कोशित करेंगे देव सिंग जी गोगा मेडी एक बहुती बहादूर और सेर के समान व्यक्ति थे उनके साथ इस तरह की निर्दैता पूर्ण और काईराना घटना होना इसके लिए कोई सब्दी नहीं है कोई भी सब्द नहीं है सब ये समाज में कोई भी व्यक्ति को इस तरह जाकर के घर के अंदर दीन दाड़े गोलियों से भून दिया जाए ये बहुत दुर्भाग्य पूर्ण है और मुझे विश्वास है कि पूलिस परसासन तुरंट सक्री हो करके अब तक उनको ग्रबदार कर लेने की कारवाई कर रहा होगा मैंने कमिस्नर साब से ये भी्रिक्वेश्ट किये कि पूरे छेतर के अंदर दहसत का माहूल है वहाँ गस्त की वियूस्ता की जाए पुलिस की वियूस्ता की जाए और सब से पहले अपराधियों को तुरंट ग्रबदार किया जाए इसके लिए कोई भी सब्द नहीं है मेरे पास के हैं इकी सुखदेव सिंग, गोगा, मेरी की मौत हो गई है उनकी गोली मार कर रत्या कर दी गई है उनको गायल ह黄ने के तुरंध बाद अस्पसाल पहुचाया गया था जहाँ से अंदर से एक खबर मिल रही है कि उनकी मौत हो गई है उनको बचाया नहीं जा सका है बताये ये जा रहा है कि बदमाशों ने उनके उपर अंधादून फाइरिंग की है उनके गन्मेन को भी गोली मारी है और एक राहगीर जो वहां से जा रहा था उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूटी चीन कर भागने की कोशिश की है बचाव में जो गोली चली है उसमें एक बदमाश को भी बताया जारा की गोली लगी और इसके बाद उसके जो साथी थे वो बदमाश को वहां से बचा कर ले गए लेकिन सुख़देव सिंग गोगा मेडी को बताया जा रहे कि चार गोलियां लगी थी और उन्हें बचाया नहीं जा सका है सुख़देव सिंग गोगा मेडी राश्ट्रिय राजपूत करणी सेना के प्रदेश अध्यक्ष थे और जैपुर में बताया जा रहा है कि श्याम नगर इलाके में ही उनके उपर हमला हुआ है जानकारी ये है कि संभवता उनके घर में गोली मारी गई है उनको यहीं पर हमला वर आये थे और यहां पर इस वारदात को अंजाम दिया गया है यह देखी कुछ शेल भी इस वक्त नजर आ रहे हैं जो गोलियों के खोके हैं वो भी कुछ फुटेज में हम देख सकते हैं तो सुखदेव सिंग गोगा मेनी जिनोंने राश्ट्री करनी सेना से अलग कुछ विवाद होने के बाद अपना नया संगठन खड़ा किया था राश्ट्री राचपूत करनी सेना उनके संगठन का नाम था उसके अध्यक्ष के तोर पर वो काम कर रहे थे ऐसा क्या हुआ ये कौन से हमलावर हो सकते हैं ये कौन से बदमाश हो सकते हैं इसको लेकर पुलिस के उपर अभी सवाल है सुरक्षा विवस्था को लेकर सवाल है इस बड़ी वारदात के बाद बहुत सारे सवाल है कि आखिर किस ने इस वारदात को अंजाम दिया होगा और कब तक ये आरोपी ये बदमाश पकले जाएंगे फिलाल पूरे शहर में पुलिस ने नाकी बंदी कर दी है और आरोपियों की धरपकड की कोशिश की जा रही है लेकिन ये तीम शेल इस वक्त जो हमें नजर आ रहे हैं एक बोर्य के उपर जो हम इस वक्त देख सकते हैं कि तीम खोके जो हैं ये चले हुए खोके हैं यानि कि जो हम इसमें देख सकते हैं पिस्टल से ये हमला किया गया है जो शेल नजर आ रहे हैं ये वो कार्तूस हैं जो पिस्टल में इस्तेमाल होते हैं और उन्हीं के ये खोके हैं जो इस वक्त नजर आ रहे हैं बताया जारा कि चार बदमाश थे यहां पर आये थे इस वारदात को अंजाम देने के लिए पूरी तयारी के साथ चार लोगों ने इस वारदात को अंजाम दिया फाइरिंग करना अचानक शुरू कर दिया बताया जारा कि चार गोलिया मारी गई है जो गन्मेंट था सुखदेव सिंग गोगा मेनिका उसको भी एक गोली लगी है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है और साथ ही एक राहगीर जो वहां से गुजर रहा था उसको गोली मारी और उसको भी बताया जारा कि जो जवाबी फाइरिंग थे उसमें गोली लगी है और उस घायल शक्स को बाकी उसके साथी जो थे वो बचा कर ले जाने में कामियाब रहे हैं लेकिन अब ये जरूर देखना होगा कि इसके आगे पुलिस कब तक गरफ़तार कर पाती है ये ज सुखदेव सिंग अपना एक अलग संगठन उन्होंने खड़ा किया था और उनके संगठन का नाम था राजपूत करणी सेना राश्वे करणी सेना से अलग उन्होंने अपनी करणी सेना एक नई बनाई थी जिसका नाम था राजपूत करणी सेना और उसकी अध्यक्ष के त राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग की गोली मार कर हत्या कर दी गई है। जो राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग गोगा मिडी उनको तो यहां पर कई तरह की सवाल हैं वो खड़े हो रहे हैं पुलिस परशाचन की कारेप्रणाली को लेकर भी पुलिस के अधिकारी बस्ते हुए हमें को यहां पर दिखाई दे रहे हैं हमने जो उ बताया दारा लारेंस विश्णवी गैंग पर क्योंकि लारेंस विश्णवी गैंग की और से लगातार सुखदेव सिंग गोगा मेडी को दमक्यां दी जा रही थी इसको लेकर सुखदेव सिंग गोगा मेडी ने पुलिस मुख्याले से भी सिक्योर्टी मांगी थी और बता प्रतिक्ष दर्शी है वो जो बता रहे हैं कि यह लोग आए यहाँ पर आते ही अंदर्धूंद तरीके से यहाँ पर फाइरिंग करना यहाँ पर शुरू कर दिया प्रतिक्ष दिखाएंगे इसके पुरा अपनी तरफ से जो इन्विस्टिकेशन है वो यहाँ पर चल रहा है पुलिस आई हुई है और पूरा जो घर है यही जो आप देख रहे हैं पुलिस के दिकारी यहाँ पर खड़े हैं जहां पर वारदात को अंजाम दिया गया था और आपर तोर दाजिक से हाँ बोलिए फाइरिंग होती है और उसके बाद यह लोग तुरंट वहां से निकलते हैं बहां निकलकर एक गाड़ी को हाईजेक करने की कोशिश करते हैं लेकिन उसमें कामियाब नहीं होते तो एक बाइक सवार की बाइक को उठाकर यह भागने की को पर है और जो पुलिस है उसकी इंवस्टिगेशन ही हाँ पर चल रही है सीचीड़ीज को कहां पर खंगारा जा रहा है क्यों कि जो रूट है कि काफ़े व्याइपी पूरा एरिया है इसकी सीचीड़ीज जो है अलगलग रूट पर उनको निकला जा रहा है और शिल्हाल यह से था लेकिन स्पेसेफिकली पूलिस अभी कहने से बच रही है कि कौन थे यह किस कैंक से जोड़े हुए थे या कौन थे लेकिन हाँ इकिन तो अभी फिल्हाल इनकी खोज का काम तेजी से चल रहा है तो यह अंकुर विस्तार से चीजों को समझाने के कोशिश कर रहा है इन लोग बलकि दूसरे जीलों से भी जो लोग है वो रवाना हो गए है जैपूर में आ रहे हैं इस हुस्पिटल के बाहर आ रहे हैं तो ऐसे में पुलिस है उससे यहां पर गलती हुई है जाहिरती बात है जिससे सूचना हमको मिल रही है लगातार उन से जुड़े वे जो लो हो गए और उनको बदमाशों को ये भी पता था कि जो दो गार्ड सुड़े फिंगोगा मेडी की जो सेक्यूर्टी में लगे वे हैं वो आज चुटी पे हैं और ऐसे में उन्हों ने मौका देखा सुड़े फिंगोगा मेडी की हत्या की वो भी उनके घर के अंदर घुसकर जी तो ये अस्पिताल से भी हमारे सायोगी जो रिपोर्ट कर रहे हैं उसमें खास बात ये है कि सुरक्षा मांगी गई थी और सुरक्षा मांगी गई थी तो पुलिस ने सुरक्षा क्यों ने दी ये सवाल पुलिस के उपर इस वक्त उनके जो समर्थक हैं उनके जो चाने बाले हैं वो उठार रहे हैं लेकिन दूसरी तरफ सबूर जिताने के लिए जो अलगाला टीमें है वो इस वक्त काम कर रहे हैं वो भी हम आपको दिखा रहे हैं वैक्ति एंगल भी पोलैस जाज कर रहे हैं तो सवाल कुछ ऐसे लोगों को लेकर भी खड़े हो रहे हैं कि क्या किसी की मिली भगत हो सकती है हमलावरों ने ऐसे वक्त को चुना जब उनके सुरक्षा के जो गाड्स थे जो तैनात रहते थे वो शुक्ती पर थे और एक पेट में मारा गया था इसके साथ ही जैसे ही उनका गाड बीच बचाओ करने आए तो गाड को भी उनको गोली मारी गई थे और बीच बचाओ के दोरान एक जो बदमास थे चार-पांस जो बदमास बताए जा रहे थे उनमें से एक बदमास को गोली लगी फिलाल अब कि जो सूचना मिल रही उस आदार पर कि उस बदमास की भी एक बदमास की मोत होने की सूचना बताए जारी है लेकिन अभी फिलाल क्योंकि यहां गटना इस तल पर जहां पर है कि किसी तरीके कोई माहूल कराब ना हो बड़ी संख्या में प्लीस फोर्स पहुंची है साथी जो यहां पर अब क्योंकि प्लीस पर एक सवाल खड़ा हो रहे हैं कि घर में गुसकर दिन दहाड़े किस तरीके से बारदात को अंजम दिया गया है और साथी सीची टीवी कि किसी तरीके उनके क्योंकि जो आने जाने का जो उनका था सुड़ून को लेकिन यह सीची टीवी कि नहीं रोकना चाहते है इस वक्त सूरजपाल अम्मू जी हमारे साथ जुड़े हुआ है सूरजपाल जी इतनी कितनी बड़ी वारदात जैपुर जैसे शेहर में हो जाना क् मुझे लगता है कि यह जो इसके उपर में गहना चाहूं सुड़े सिंग गोगा मेडिक समाजी संसा के राशिया तर्षी श्री राशिया तर्षी कम्ली साना में इतनी वर्तों से वो समाज की सेवा कर रहे थे दोगों के दुख देर ने काम आते थे पर इंटु गैलो सरकार की नाकामी नलाइकी के असुपेश सी भोगा मेडिक साथ गटना हुई है मैं इसलिए आप से गैलो सरकार की बात कर रहा हूं सुपेश सिंग गोगा मेडिको लगातार विष्णौई के अंसी पर से तए वर्तों से लगातार जंक्या मिल रही थे जी और ये धंकियां मिलने क बावजूद डीजीपी टाजिस्टान पुलिस में पर्तली गोगा मेडी मिले पुख्यमंतुरी से कैई बरनों ने बात भी पत्राचार किया उसके बावजूद भी गोगा मेडी को सुरक्या पता नहीं की इसमें सीजी सीजी में लापरवाई कह रहा हूं गैलोज सरकार की ला गया वो अभी हॉस्पिटल में है और इस क्रॉसफायर में क्रॉसफायर के दवरान तीन हमलावारों में एक का भी डेथ हो गया तो वो जिसका डेथ हो गया उनका नाम है नवीन सिंख शेखावत वो है यहां का मूल रूम से शापुरा के पास का रहने वाला है और अभी जे तो जो भी हो हम उसका वूस लीड है अमारे पस सी सी टीवी का फुटेज है जो टोटल ख़ड़ना क्रम है वो सी शी टीवी में कैद हो गया है अभी उसी का चल रहा है हम जो जितना भी साक्षिया और सूचना है हमारे पास है उसे उमीद है कि बहुत जल्दी हम बाकी दोनो गिया है उदर तक हम जल्दी पहुंच जा रहा था तो उनको एसकेप के लिए गाड़ी ले नहीं पाया क्योंकि जिस ने गाड़ी लेके आये था उनका क्रोस्वायर में मृतिव हुआ तो उनको गेट वे के लिए एक स्कूटी छीन के वो स्कूटी में भग गया थे बीजु जो कमिश्टर है जैपूर के वो इसकेप बता रहे थे कि एक बदमाश भी मारा गया जो क्रोस्वायर में बदमाश को गोली लगी थी उसकी भी मौत हुई है तीन जो ये हमलावार आए थे उनमें से एक हमलावार है जो गाड़ी चला रहा था जो गाड़ी चला कर लिकर आया था वो क्रोट्स फैर हुआ इन दोनों के बीच पे और उसमें उसकी मौत हो गए और बाकी के जो दो लोग थे वो एक बाइक सवार की बाइक लेकर फायर कर भी शायद एक बताया है जो हमलावार था जिसकी क्रोस फायर में जान गई है जिसकी मौत हुई है उसका नाम भी बताया है और ये भी बताया है कि बाकी जो दो साती है उनको भी जल्द पकड़ा जाएगा ठीक है मैं आपके पास वापस टॉट कर आता हूँ लेकि जरा हैँने बता है कि पूरा जो कसी टीवी केमरे के दो चुका है या या नि में तो यह बड़ी बात है क्यूंकि भूँ वहाँ परसिजी टीवी भी लगा हुआ है और CCTV केमरे में रिकॉर्ड हुई है ये वारदात ये भी पुलिस की ओर से बताया गया है बदमाशों की फुटेज भी है और उसके आधार पर तलाश करना आसान पुलिस के लिए हो जाएगा एक बदमाश की चुकी मौत हुई है और उसकी पहचान भी उसका आइडेंटिफिकेशन भी हो चुका है और इसलिए इस केस को खोलने में शायद मदद मिलेगी बड़ी खबर मिल रही है जैपूर से जहां पर करनी सेना के अध्यक्ष को गोली मारी गई है गोली मार कर हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग सहे चार लोगों को गोली लगी है सुखदेव सिंग के अलावा उनके गन्मेन को भी बदमाशोंने गोली मारी है वारदात को अंजाम देने के बाद एक रहगीर को गोली मार कर उसकी स्कूटी बदमाशों ने चीन ली है और वहीं बचाओ में की गई फाइरिंग में एक बदमाश को भी गोली लगी है ये भी जानकारी इस वक्त मिल रही है घायल बदमाश को मौके से लेकर अन्य बदमाश फरार हो गए है फिलाल पूरे शहर में नाका बंदी करा दी लगे घायल बदमाशों ने ले ओए हमला हुआ है तो बड़ी तादाध में जो लोग हैं इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जैपूर से करनी सेना के अध्यक्ष की हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग की गोली मारकर हत्या की गई है और ये बड़ी खबर है स सुक्धेव सिंग साहित उनके जो आसपास गन्मेन थे जो उनकी सुरक्षा में तेनाथ थे उनको उनके गन्मेन को भी बताया जारा की गोली लगी है वो भी जखमी हुआ है वारदात को अंजाम देने के बाद एक राहगीर को जो वहां से गुजर रहा था एक वेक्ति उसको भी गोली बारी है और उसकी स्कूटिची ने कुछ बूला है ना यहां हम मौके पर गहते मौका मौका बारदात पर प्रिस की टीम मौझू थी उन्होंने भी किसी तरह की जानकरी साजा नहीं की और अब जिस तरह से अभी अपडेट जो है मरपास आरी हम अपडेट की कोशि और यहीं पर जो इलाज करने की और जो पुलिस जो यहां पर चीकिसिकों की टीम थी उन्होंने पूरी कोशिश करी कि किसी भी तरह से उनको बचाया जा सकी लेकिन बताया जारा कि ऐसा संभव नहीं हो पाया और हम अभी आपको दिखाते हैं में इमर्जेंसी के अंदर ही आ बचाया गया है और अभी यहां फिलाल अंदर किसी गुजाने की जो परमीशन है वो में दी जा रही है और यहां पर आप देख सकते हैं जो श्रीपरवरत ठाणा पुलिस नहीं है मौके पर मजूद थाना पुलिस क्योंकि शाम नगर ठानी के पूरा घटनक्रम है और यहां पूर्ण पूर्ण और कायराना घटना होना इसके लिए कोई सब्दी नहीं है कोई भी सब्द नहीं है सब्द्रे समाज में कोई भी व्यक्ति को इस तरह जाकर के घर के अंदर दीन दाड़े गोलियों से भून दिया जाए ये बहुत दुर्भाग्य पूर्ण है और मुझे व अब तक उनको गिर्भदार कर लेने की कारवाई कर रहा होगा मैंने कमिस्टन मना साब से ये भी रिक्वेस्ट किए कि पूरे छेतर के अंदर दहसत का माहूल है वहां गस्त की वियोस्ता की जाए पुलिस की वियोस्ता की जाए और सबसे पहले अपराधियों को तुरंत ग्रबदार किया जाए इसके लिए कोई भी सब्द नहीं है मेरे पास का अब यहां पर जाकर आपको बता रहे हैं यह बड़ी जानकारी की सुखदेव सिंग गोगा मेड़ी की उनकी गोली मारकर रत्या कर दी गई है उनको घायल होने के तुरंट बाद अस्पताल पहुचाया गया था जहां से अंदर से ये खबर बिल रही है कि उनकी मौत हो गई है उनको बचाया नहीं जा सका है बताये ये जा रहा है कि बदमाशों ने उनके उपर अंधादुन फाइरिंग की है उनके गन्मेन को भी गोली मारी है और एक राहगीर जो वहां से जा रहा था उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूटी चीन कर भागने की कोशिश की है बचाव में जो गोली चली है उसमें एक बदमाश को भी बताया जारा की गोली लगी और इसके बाद उसके जो साथी थे वो बदमाश को वहां से बचा कर ले गए लेकिन सुख़देव सिंग गोगा मेडी को बताया जा रहा कि चार गोलियां लगी थी और उन्हें बचाया नहीं जा सका है सुख़देव सिंग गोगा मेडी राश्ट्री राजपूत करणी सेना के प्रदेश अध्यक्ष थे और जैपूर में बताया जा रहा है कि शाम नगर इलाके में ही उनके उपर हमला हुआ है जानकारी ये है कि संभवता उनके घर में गोली मारी गई है उनको यहीं पर हमला वराय थे और यहां पर इस वारदात को अंजाम दिया गया है यह देखी कुछ शेल भी इस वक्त नजर आ रहे हैं जो गोलियों के खोके हैं वो भी कुछ फुटेज में हम देख सकते हैं तो सुखदेव सिंग गोगा मेनी जिनोंने राश्ट्री करनी सेना से अलग कुछ विवाद होने के बाद अपना नया संगठन खड़ा किया था राश्ट्री राश्पूत करनी सेना उनके संगठन का नाम था उसके अध्यक्ष की तोर पर वो काम कर रहे थे ऐसा क्या हुआ ये कौन से हमलावर हो सकते हैं ये कौन से बदमाश हो सकते हैं इसको लेकर पुलिस के उपर अभी सवाल हैं सुरक्षा विवस्था को लेकर सवाल हैं इस वड़ी वारदात के बाद बहुत सारे सवाल है कि आखिर किस ने इस वारदात को अंजाम दिया होगा और कब तक ये आरोपी ये बदमाश पकले जाएंगे फिलाल पूरे शहर में पुलिस ने नाकी बंदी कर दी है और आरोपियों की धरपकड की कोशिश की जा रही है लेकिन ये तीन शेल इस वक्त जो हमें नजर आ रहे हैं एक बोले के उपर जो हम इस वक्त देख सकते हैं कि तीन खोके जो हैं ये चले हुए खोके हैं यानि कि Do हम इस फ़िस्टल से ये ही हमला किया गया है जो शेल नजर आ रहे हैं ये वो कार्तूस हैं जो पिस्टल में इस्तिमाल होते हैं और उन्हीं के ये खोके हैं जो इस वक्त नजर आ रहे हैं बताय जारा कि चार बदमाश थे यहां पर आये थे इस वारदात को अंजाम देने के लिए पूरी तैयारी के साथ चार लोगों ने इस वारदात को अंजाम दिया फारिंग करना अचानक शुरू कर दिया बताया जारा कि चार गोलियां मारी गई है जो गन्मेंट था सुखदेव सिंग गोगा मेनिका उसको भी एक गोली लगी है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है और साथ ही एक राहगीर जो वहां से गुजर रहा था उसको गोली मारी गई है और उसकी स्कूटी चीनकर ये बदमाश परार हुए है इस वारदात को अंजाम देते वक्त बताया जारा कि एक बदमाश को भी जो हमला वर थे उनमें से एक शक्स जखमी हुआ है और उसको भी बताया जारा कि जो जबाबी फारिंग थे उसमें गोली लगी है और उस घा तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं अस्पताल परिसर की तस्वीरे हैं लोगों की उनके समर्थकों की भीड है और पुलिस के सामने कानून विवस्ता बनाय रखना इस वक्त पे एक चुनोती है क्यों करणी सेना की अध्यक्ष सुखदेव सिंग अपना एक अलग संगठन उन्होंने खड़ा किया था और उनके संगठन का नाम था राचपूत करणी सेना राचपूत करणी सेना से अलग उन्होंने अपनी करणी सेना एक नई बनाई थी जिसका नाम था राचपूत करणी सेना और उसकी अध्यक्ष के तौर पर जिम्मेदारी समहाल रहे थे इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जैपूर से करणी सेना की अध्यक्ष की हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग की गोली मार कर हत्या की गई है जैपूर से इस वक्त एक दिल देहला देने वाली वारदात की खबर जैपुर में राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग की गोली मार कर हत्या कर दी गई है उनकी जो डैट बोड़ी है वो यहां से ले जाए जाएगी SMS मोर्ची उसको शिफ्ट किया जाएगर वहाँ पे मेडिकल बोड से शब का पोच्माटम होगा और वहां पे दिन धाड इस तरह की वार्दा थोना घर के अंदर घुसकर गोलियों से बुना और वह भी जो राजपूत स्री राधपूत कंड़ी सेना के अध्यक्स हैं सुपदेव सिंग गोगा मेडी उनको तो यहां पर कई तरह की जो सवाल हैं वो खड़े हो रहे हैं पुलिस परशाचन की कारे प्रणाली को लेकर भी पुलिस के अधिकारी बस्ते हुए हमें को यहां पर दिखाई दे रहे हम ने जो उनसे बात करने की कोशिकी तो अनुन हमारे सवालों के भी जो जवाब हैं वो नहीं दिये इतना कहा कि फाइरिंग की घटना हुई है पुलिस जाच कर रही है हमला वर कौन थे उनके भी तलाज की जा रही है मतलब कि पुलिस के हाथ में बी तक किसी तरह का क्ल्यू कि आमलावर कौन थे शक कि यहांप एदारा लाॉरेंस विश्युटवी가ंग की उर से लगातार सुपधेव सिंग गोगा मेडिया को दमके दी जारी थी इसको लेकर सुपधेव रिंगा नहीं ये इसवक्त जानकारी मिल रहे है है। अंबगर अइतनी बड़ी वारदात चुनाव के ठीक बाद क्या इसके पीछे आशंग का जताई जा रही है प्रतिक्ष दर्शी दर्शी हैं वो जो बता रहे हैं कि यह लोग आए यहां पर आते ही अंदर्धूंद तरीके से यहां पर फाइरिंग करना यहां पर शुरू कर दिया यहां पर चल रहा है पुलिस आई हुई है और पूरा जो घर है यह जो कमरा है यही पर उनको जो आप देख रहे हैं पुलिस के दिकारी यहां पर खड़े हैं जहां पर वारदात को अंजाम दिया गया था और उसके बाद पापर तोर दरीके से यहां बोलिए फाइरिंग होती है और उसके बाद यह लोग तुरंट वहां से निकलते हैं बहां निकलकर एक गाड़ी को हाईजक करने की कोशिश करते हैं लेकिन उसमें काम्याप नहीं होते तो एक बाइक सवार की बाइक को उठाकर भागने की कोशिश करते हैं फिलहाल यह पूरा जो इलाका हमें आप देख सकते हैं पूरे जो घर है कि काफी हाई प्रोफाइल सोसाइटी है अपने आप में और वहां पर इस तरह की वारदात हो जाना और दिन दाहाड़े यह वारदात का होना यह बेहत चौकाने वाली इस बात को लेकी की जा रही है कि है कि कौन अभी तक पुलिस ने अइडेंटिफाइं नहीं किया गया है उसके पास possibility कई अलग अलग बताई जा रही है इडेंटिफाइं अभी तक नहीं किया गया है यह है कि उन्होंने अपनी security मांगी थी एक threat column को अलग लग उससे था लेक अंकर विस्तार से चीजों को समझाने के कोशिश कर रहे हैं इन सब के बीच यह देखिए FSL की टीम मौके पर मौजूद है और दूसरे तस्वीर में हम आपको दिखा रहे हैं जैसे जैसे लोगों को सूचना मिल रही है कि सुगदीव सिंग गोगा मेरी की हत्या हुई है इस पिलिस मुख्याले को भी पत्र लिखाता ग्रेव वी पत्र लिखाता सुरक्षा बढ़ानी की मांग की थी सुरक्षा की मांग की थी लेकिन उस पे किसी भी तरह की कोई सुनवाई नहीं हुई और जो बदमाश है वो अपने मनसुबों में आज कामयाब हो गए और उनको तो ये अस्पकाल से भी हमारे सायों की जो रिपोर्ट कर रहे हैं उसमें खास बात ये है कि सुरक्षा मांगी गई थी और सुरक्षा मांगी गई थी तो पुलिस ने सुरक्षा क्यों ने दी ये सवाल पुलिस के उपर इस वक्त उनके जो समर्थक हैं उनके जो चाहने वाले ह वो उठा रहे हैं लेकिन दूसरी तरफ वदमाशों को पकड़ने के लिए और सबूत जुटाने के लिए जो अलगला टीमे है वो इस वक्त काम कर रहे हैं FSL की टीम जो इस वक्त काम कर रहे है वो भी हम आपको दिखा रहे हैं वक्ती की मिली बगज़ भी हो सकती है इस एंगल भी पुलिस जाज कर रहे है कि क्या किसी की मिली बगज़ हो सकती है हमलावरों ने ऐसे वक्त को चुना जब उनके सुरक्षा के जो गाड्स थे जो तैनात रहते थे वो शुटी पर थे और एक पैट में मारा गया था इसके साथ जैसे ही उनका गार्ड बीच बचाओ करने आ है तो गार्ड को भी उनको गोली मारी गई थी और बीच बचाओ के दौरान एक जो बदमास थे चार पांस जो बदमास बताए जा रहे थे उनWow की पलाल अम हारे पास एक सूचना आ भी ऐ एक बदमास की मौत होने की सूचना बदाई जारी लेकिन अभी फिलाल क्योंकि यहां गटना इस तल पर जहां पर एफेसल टीम और पुलिस के आला दीकारी यहां पहुंचे हैं खुद पुलिस जो जैपुर पुलिस कमिशनर है वीजु जोर्ज जोसब वो खुद पुचे यहां पर घटना इस तल का जाई जा ले रहे हैं एफसल टीम दुवारा नमूने उठाए गया जा रहे हैं साथी जैसे किस तरीके से घर में गुशकर ये गटना को अंजाम दिया गया है और इस क्योंकि ये एक सरसाक दिशे बना हुआ है फोर्स को भी बुलाए गया है कि किसी तरीके को माहूल कराब नहों बड़ी संख्या मे प्लीस पोर्स पहुंची है साथी जो यहां पर अब क्योंकि प्लीस पर एक सवाल खड़ा हो रहे है कि घर में गुशकर दिन दहाड़े किस तरीके से बारदात को अंजाम दिया गया है और साथी सीची टीवी कि आप देखिए जो कैमरे में हम दिखा रहे हैं आपको जो गो सूरजपाल अम्मु जी हमारे साथ जुड़े हुआ है सूरजपाल जी इतनी कितनी बड़ी वार्दात जैपूर जैसे शहर में हो जाना क्या कहेंगा हुआ है मैं इसलिए आप से गयलो सरकार की बात कर रहा हूं शुड़े सिंग गोगामेडी को लगातार विश्णवी के इंस सर्थ से तई वर्तों से लगातार दंकिया मिल रही जी और ये धंकिया मिलने के बावजूद डीजी पी परतली गोगामेडी मिले उख्यमंत्री से परतली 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 गोगामेडी को लगातार विश्णवी के इस तो गया उनके बगल में जो सेक्यूरिटी खड़ा था उनके भी गोली लग गया वो अभी हॉस्पिटल में है इस्यू में है और इस क्रॉसफायर में क्रॉसफायर के दवरान तीन हमलावरों में एक का भी डेथ हो गया तो वो जिसका डेथ हो गया उनका नाम है नवीन सिंख शेखावत वो है यहां का मूल रूम से शापुरा के पास का रहने वाला है और अभी जेपूर में निवास कर यह कोई दुकान करता है कोई चोटा माटा कपटे का दुकान करता है तो जो भी हो हम उसका उस लीड है हमारे पास CCTV का फुटेज है जो टोटल खड़ना क्रम है वो CCTV में कैद हो गया है अब उसी कब चल रहा है हम जो जितना भी साक्षिया और सूचना है हमारे पास है उसे उम्मिद है कि बहुत जल्दी हम बाकी दोनों को भी चिनित करेंगे और इसके पीछे जो भी इसका प्लाइनिंग गिया है उदर तक हम जल्दी पहुंच जाए स्कूर्टी क Dawar गहां से जब भाग रहा था यहां से जब जा रहा था तो उनको हैं एस्केप के लिए गाड़ी ले नहीं पाया ने इस दिस ने गाड़ी लेकि आया था उन में म्रतिव हुआ तो उनको गेट अवे के लिए एक स्कूर्टी चीन के वह स्कूर्टी में भग गया इंग्लिश बीजू वाट इजाक्ली इस है आइए इस वक्राइब बता रहे थे कि एक बदमाश भी मारा गया जो क्रॉस फायर में बदमाश को गोली लगी थी उसकी भी सारे फुटेज हमारे पास अविलेबल हैं तीन जो यह हमलावार आए थे उनमेंसे एक हमलावार है जो गाड़ी चला रहा था जो गाड़ी चला कर लिकर आया था वह क्रॉट्स फैर हुआ इन दोनों के बीच में और उसमें उसकी मौत हो गए और बाकी के जो दो लोग थे वह एक वायक सबार की बायक लेकर भागने में कंवम होगे हैं चल्क कि उंक्कु आ इडिन्टफाय करें की कुशिश किजा रही है जी भी सीची जिए वी हैं उनको खंगाला जा रहा है दो चीजे मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि नाम भी शायद एक बताया है जो हमलावर था जिसकी क्रॉस फायर में जान गई है जिसकी मौत हुई है उसका नाम भी बताया है और ये भी बताया है कि बाकी जो दो साती है उनको भी जल्द पकड़ा जाएगा ठीक है मैं आपके बास वापस टॉट कर आता हूँ लेकि जरा देखिए क्योंकि पुलिस कमिशनर यहां पर आये थे मोके का मौईना करने के लिए घटना इस तल पर यानि की सुखदेव सिंग के घर पर आये थे पुलिस कमिशनर और उन्होंने ये बयान दिया है कि यहां पर जो क्रॉस फायर हुआ जिसे एक बदमाश को गोड़ी लगी थी इसकी मामला है ऐसे में क्योंकि अभी तो पुलिस को CCTV के मिरें पूरा घटना करम तो यह बड़ी बात है क्यूंकि वहाँ पर CCTV केमरे में रिकार्ड हुई है यह वारदात यह भी पुलिस की ओर से बताया गया है बदमाशों की फुटेज भी है और उसके आधार पर तलाश करना आसान पुलिस के लिए हो जाएगा एक बदमाश की चुकी मौत हुई है और उसकी पहचान भी उसका आइडिनिफिकेशन भी हो चुका है और इसलिए इस केस को खोलने में शायद मदद मिलेगी एक बड़ी खबर मिल रही है जैपुर से जहां पर करनी सेना के अध्यकष को गोली मारी गए है और इस को जानकारी करनी सेना की अध्यकष सुकधेव सिंग्क की गोली मारकर हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग सेथ चार लोगों को गोली लगी है सुखदेव सिंग के अलावा उनके गन्मेन को भी बदमाशों ने गोली मारी है वारदात को अंजाम देने के बाद एक राहगीर को गोली मार कर उसकी स्कूटी बदमाशों ने चीन ली है और वहीं बचाओ में की गई फाइरिंग में एक बदमाश को भी गोली लगी है ये भी जानकारी इस वक्त मिल रही है घायल बदमाश को मौके से लेकर अन्य बदमाश फरार हो गए है फिलाल पूरे शहर में नाका बंदी करा दी गई है और बदमाशों को पकड़ने की कोशिश की जा रही है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है सुकदेव सिंग जो करणी सेना के अध्यक्षे उनको गोली बारी गई है उनकी मौत हो गई है यह जानकारी इस वक्त मिल रहे है सुकदेव सिंग के गणमेन को भी गोली लगी है पर जानले candidate रहा हमला हुआ है तो बड़ी तादाद में जो लोग है तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है उनको उन पर भी फाइरिंग बदमाशों ने की है उनके गन्मेन को भी बताया जारा कि गोली लगी है वो भी जखमी हुआ है वारदात को अंजाम देने के बाद एक राहगीर को जो वहां से गुजर रहा था एक विक्ति उसको भी गोली मारी है सब्सक्राइब कोशिश करेंगे सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर देखिए यहां पर इमर्जैन्सी एक बुरी ख़़र आ रही है और आप इंधर एंदर भी उनको राया गया था इस इमर्जैन्सी और यहीलाज करने प्सक्राइब कि किसी पी तरह से उनको नैंस कि अइसा संभव नहीं हो पाया और हम आपको दिखाते हैं इमर्जैन्सी के यहां पर मौदूद है बड़ी संख्या में जो लोग है वो यहां पहुचे हैं और यह आप इमर्जेंसी देख सकते हैं मैट्रोमास की यहीं पर उनको लेकर आया गया है और अभी यहां फिलाल अंदर किसी को भी जाने की जो परमीशन है वो नहीं दी जा रही है और यहां पर आप देख सकते हैं जो शीपरवद थाना पुलिस है वो भी यहां पर मौके पर मौदूद है मांसुर थाना पुलिस भी यहां पर मौके पर मौदूद है शामनगर थाना पुलिस क्योंकि शामनगर थानी का यह पूरा गटना करम है वह यहां पर मौदूद है अभी किसी भी और सेर के समान व्यक्ति थे, उनके साथ इस तरह की निर्देदा पूर्ण और कायराना घटना होना, इसके लिए कोई सब्दी नहीं है, कोई भी सब्द नहीं है, सब्धे समाज में कोई भी व्यक्ति को इस तरह जाकर के घर के अंदर दीन दाड़े गोलियों से भून दिया ज मैंने कमिस्टर साब से यह भी रिक्वेश्ट किये है कि पूरे छेतर के अंदर दहसत का माहूल है वहां गस्त की वियोस्ता की जाए पुलिस की वियोस्ता की जाए और सबसे पहले अपराधियों को तुरंत ग्रबतार किया जाए इसके लिए कोई भी सब्द नहीं है मेरे पास सब्सक्राइब जानकारी की सुखदेव सिंग गोगा मेड़ी की मौत हो गई है उनकी गोली मार कर रत्या कर दी गई है उनको घायल होने के तुरंत बाद अस्पताल पहुचाए गया था जहांसे अंदर से एक खबर बिल रही है कि उनकी मौत हो गई है उनको बचाया नहीं जा सका है बताये ये जा रहा है कि बदमाशों ने उनके उपर अंधादून फाइरिंग की है उनके गन्मेन को भी गोली मारी है और एक राहगीर जो वहां से जा रहा था उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूटी चीन कर भागने की कोशिश की है बचाव में जो गोली चली है उसमें एक बदमाश को भी बताया जारह की गोली लगी ौर इसके बाद उसके जो साथी थे वो बदमाश को वहाँ से बचा कर ले गए लेकिन सुकादेव सिंग गोगा मेरी को बताया जा Рएक की चार गोलियां लगी थी और उन्हें बचाया नहीं जा सका है सुखदेव सिंग गोगा मेडी राश्ट्रिय राजपूत करणी सेना के प्रदेश अध्यक्ष थे और जैपुर में बताया जा रहे हैं कि श्याम नगर इलाके में ही उनके उपर हमला हुआ है जानकारी ये है कि संभवता उनके घर में गोली मारी गई है उनको यहीं पर हमलावर आये थे और यहाँ पर इस वारदात को अंजाम दिया गया है यह देखी कुछ शेल भी इसमक्त नजर आ रहे हैं जो गोलियों के खोके हैं वो भी कुछ फुटेज में हम देख सकते हैं तो सुखदेव सिंग गोगा मेनी जिनोंने राश्ट्री करनी सेना से अलग कुछ विवाद होने के बाद अपना नया संगठन खड़ा किया था राश्ट्री राचपूत करनी सेना उनके संगठन का नाम था उसके अध्यक्ष के तार पर वो काम कर रहे थे ऐसा क्या हुआ ये कौन से हमलावर हो सकते हैं ये कौन से बदमाश हो सकते हैं इसको लेकर पुलिस के उपर अभी सवाल है सुरक्षा विवस्था को लेकर सवाल है इस बड़ी वारदात के बाद बहुत सारे सवाल है कि आखिर किसने इस वारदात को अंजाम दिया होगा और कब तक ये आरोपी ये वदमाश पकले जाएंगे पिलाल पूरे शहर में पुलिस ने नाकि बंदी कर दी है और आरोपियों की धर पकड़ की कोशिश की जा रही है लेकिन ये तीन शेल इस वक्त जो हमें नजर आ रहे हैं एक बोरे के उपर जो हम इस वक्त देख सकते हैं कि तीन खोके जो हैं ये चले हुए खोके हैं यानि कि जो हम इसमें देख सकते हैं पिस्टल से ये हमला किया गया है जो शेल नजर आ रहे हैं ये वो कार्तूस हैं जो पिस्टल में इस्तेमाल होते हैं और उन्हीं के ये खोके हैं जो इस वक्त नजर आ रहे हैं बताया जारा कि चार बदमाश थे यहां पर आये थे इस वारदात को अंजाम देने के लिए पूरी तैयारी के साथ चार लोगों ने इस वारदात को अंजाम दिया फाइरिंग करना अचानक शुरू कर दिया बताया जारा कि चार गोलियां मारी गई है जो गन्मेंट था सुखदेव सिंग गोगा मेनिका उसको भी एक गोली लगी है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है और साथ ही एक राहगीर जो वहां से गुजर रहा था उसको गोली मारी गई है और उसकी स्कूटी चीनकर ये बदमाश परार हुए है इस वारदात को अंजाम देते वक्त बताया जारा कि एक बदमाश को भी जो हमला वर थे उनमें से एक शक्त जखमी हुआ है और उसको भी बताया जारा कि जो जवाबी फाइरिंग थे उसमें गोली लगी है और उस घायल शक्स को बाकी उसके साथी जो थे वो बचा कर ले जाने में कामियाब रहे है लेकिन अब ये ज़रूर देखना होगा कि इसके आगे पुलिस कब तक गरफतार कर पाती है ये जो तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं अस्पताल परिसर की तस्वीरे हैं लोगों की उनके समर्तकों की भीड है और पुलिस के सामने कानून विवस्ता बनाय रखना इस वक्त एक चुनौती है कि करणी सेना की अध्यक्ष सुखदेव सिंग अपना एक अलग संगठन उन्होंने खड़ा किया था और उनके संगठन का नाम था राजपूत करणी सेना राश्वे करणी सेना से अलग उन्होंने अपनी करणी सेना एक नई बनाई थी जिसका नाम था राजपूत करणी सेना और उसकी अध्यक्ष के तौर पर जिम्मेदारी सम्हाल रहे थे कि इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जैपूर से करनी सेना किया अध्यक्ष की हत्या कर दी गई है सुक्धेव सिंग एक द हुख कर दीग की गई है उनकी जो डैड बोडी है वो यहां से ले जाए जाएगी SMS मोर्ची उसको शिफ्ट किया जाएगर वहाँ पे Medical Board से शवका पोश्माटम होगा लेकिन जिस सरे से ही पुरी वारदात हुई है दिन धाड़े पुरी राजधानी पुरी वारदात के बरें पता चला जो पुरा जैपुर शहर है वो एक दम से दहल गया क्योंकि पॉश एरिया शामनगर और वहाँ पे दिन धाड़े इस तरह की वारदात होना घर के अंदर घुसकर गोलियों से बुना और वो भी जो स्री राजपूत कंड़ी सेना के अध्यक्स हैं सुपदेव सिंग गोगा मिडी उनको तो यहां पर कई तरह की जो सवाल हैं वो खड़े हो रहे हैं पुलिस प्रशाचन की कारे प्रणाली को लेकर भी पुलिस के अधिकारी बस्ते होए हमें को यहां पर दिखाई दे रहे है को नहीं होने हमारे सवालों की जो जवाब हैं वो नहीं दिया इतना कहा कि फाइरिंग की घटना हुई है पुलिस जाच कर रही है हमला वर कौन थे उनके भी तलाश की जा रही है मतलब कि पुलीस के हाथ में बी नहीं है कि हमला वर कौन थे शक यहां पर जताये दाराए जो पूरी वारदात है उसको बदमाशों ने अंजाम दिया पूरक्षा उनको मिली नहीं ये इस वक्त जानकारी मिल रही है अंकुर त्यागी भी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गया है सीधे उनकी तरफ चलते हैं अंकुर इतनी बड़ी वारदात चुनाव के ठीक बाद क्या इसके पीछे आशंगा जताई जा रही है कि यह लोग आए यहां पर आते हैं अंदधुन्द तरीके से यहां पर फाइरिंग करना यहां पर शुरू कर दिया है कैमरा में अचे पर कहूंगा एक थोड़ा साब दिखाएंगे इस वक्त पुरा अपनी तरफ से जो इन्वेस्टिकेशन है वह यहां पर चल रहा है पुलिस आई हुई है और पूरा जो घर है यही जो कमरा है यहीं पर उनको जो आप देख रहे हैं पुलिस के दिकारी यहां और यह भागने की कोशिश करते हैं फिलहाल यह पूरा जो इलाका है में आप देख सकते हैं पूरे जो घर है यह काफी हाई प्रोफाइल सोसाइटी है अपने आप में और वहां पर इस तरह की वारदात हो जाना और दिन दहाड़े यह वारदात का होना यह बेहत चौकाने पूरा इरिया है इसकी सीची डिवीज जो है अलग अलग निकाला जा रहा है और फिलहाल यहां पर इन्वेस्टिशन बिल्कुल इस बात को लिकी की जा रही है कि है कि कौन अभी तक पूलिस ने इडिंटिफाइं नहीं किया गया है उसके पास पॉसिबिटी कई अलग उससे था लेकिन स्पेसेफिकली पूलिस अभी कहने से बच रही है कि कौन थे यह किस कैंक से जोड़े हुए थे या कौन थे लेकिन हाँ इकिन तो अभी फिलहाल इनकी खोज का काम तेजी से चल रहा है तो यह अंकुर विस्तार से चीजों को समझाने की कोशिश कर रहा है सब के बीच ये देखिए FSL की टीम मौके पर मौजूद है और दूसरे तस्वीर में हम आपको दिखा रहे हैं प्रमाज हस्पिटल के बार मौदूद है जैसे जैसे लोगों को सूचना मिल रही है कि सुगदीव सिंगोगा मेडी की हत्या हुई है इस तरह से दिन धाड़े उन पर फाइरिंग करके उनके हत्या की गई है उसके बाद बड़ी तादाद में ना केवल जैपूर में रहने पाले लोग बल्कि दूसरे जिलो से भी जो लोग है वह रवाना हो गए है जैपूर में आ रहे हैं इस हुस्पिटल के भार आ रहे हैं तो ऐसे में पुलिस है उससे यहां पर गल्ती हुई है जाहिरती बात है जिससे सूचना हमको मिल रही है लगातार उन से जुड़े वे लोग वं बता रहे हैं कि उनको लगातार लॉरेंस विज्शनोई गैंक से धंकै मिल रही थी और उन्होंने उसको लेकर पूलिस मुक्याले को भी पतर लिखा था ग्रह विवाक को भी पतर लिखाता सुरक्शा बढ़ानी की मांग की थी सुरक्शा की मांग ती लेकिन उस पर किसी भी तरह की कुछ तुनवाई नहीं हुई और जो बदमाश हैं वो अपने मनसुबों में आज कामियाब हो गए और उनको बदमाशों को ये भी पता था कि जो दो गार्ड सुगदेव सिंग गोगा मेडी की जो सिक्योटी में लगे वे हैं और ऐसे में उन्होंने मौका देखा तो देव सिंग गोगा मेडी की हत्या की वो भी उनके घर के अंदर घुसका जी तो ये अस्पताल से भी हमारे सायोगी जो रिपोर्ट कर रहे हैं उसमें खास बात यह है कि सुरक्षा मांगी गई थी और सुरक्षा मांगी गई थी तो पुलिस ने सुरक्षा क्यों दी ये सवाल पुलिस के उपर इस वक्त उनके जो समर्थक हैं उनके जो चाहने वाले हैं वो उठा रहे हैं लेकिन दूसरी तरफ वदमाशों को पकड़ने के लिए और सबूत जुटाने के लिए जो अलगला टीमे हैं वो इस वक्त काम कर रहे हैं एफसल की टीम जो इस वक काम कर रही है वो भी हम आपको दिखा रहे हैं तो सवाल कुछ ऐसे लोगों को लेकर भी खड़े हो रहे हैं कि क्या किसी की मिली भगत हो सकती है हमलावरों ने ऐसे वक्त को चुना जब उनके सुरक्षा के जो गार्ड थे जो तैनात रहते थे वो चुटी पर थे और एक पेट में मारा गया था इसके साथ ही जैसे ही उनका गार्ड बीच बचाओ करने आ है तो गार्ड को भी उनको गोली मारी गई थे और बीच बचाओ के दोरान एक जो बद बदमास थें चार-पांस बताए जा रहे थे उन में से बदमास को गोली लगे फिलाल आहरे पास एक सूचना इत्मास की मौत होने की सूचना बताई जा रही है लेकिन अभी फिलाल क्योंकि यहां गटना इस तल पर जहां पर स्पोर्स पहुंची है साथ ही जो यहां पर अब क्योंकि पुलीस पर एक सवल खड़ा हो रहे हैं कि गर में गुज़कर दिन दहाड़े किस तरीके से बारदात को अंजम दिया गया है और साथ ही सीची टीवी कि आप देखें जो केमरे में हम दिखा रहे हैं आपको जो गोगा सूरजपाल अम्मु जी हमारे साथ जुड़े हुआ है सूरजपाल जी इतनी कितनी बड़ी वार्दात जैपूर जैसे शहर में हो जाना क्या कहेंगा मुझे लगता है कि यह जो इसके उपर में इतना ही कहा हूँ सुपेज सिंग गोगा मेडिक समाजी संसा के राशियत थी स्री राशियराजी कर्णी साना में इतनी वर्तों थे वो समाज की सेवा कर गए थे दोगों के दुख देर ने काम आते हैं पर दूगेलाज सरकार की नाकामी न लाइकी के कारत आप सुपेर सींग गोगा मेडी के सा के गटना हुई है मैं इसलिए आपसे गैलो सरकार की बात कर रहा हूँ, सुप्धियर सिंग गोगा मेडी को लगातार विश्णवी के इनकी सर्थ से ठाई वर्तों से लगातार धंकिया मिल रही थी और ये धंकिया मिलने के बावजूर डीजी पी राजिस्टान पुलिस में परतली गोगा मेडी मिले, पुख्यमंतुरी से काईबर वनों ने बात भी पत्राचार किया, उसके बावजूर भी गोगा मेडी को सुरक्चा पदा नहीं की इसमें सीधी सीधी में लापरवाई कह रहा हूँ, गैलोज सरकार की लापरवाई के कारणा अंदर अमित्र हूँ, मेरा छोटा भाई दोगा मेडी आज मारे बीट नहीं रहा, किसी के घर में उनके बगल में जो सेक्यूरिटी खड़े था, उनके भी गोली लग गया, वो अभी हॉस्पिटल में, आईशिव में है, और इस क्रॉस फायर में, क्रॉस फायर के दवरान तीन हमलावारों में एक का भी डेथ हो गया, तो वो जिसका डेथ हो गया, उनका नाम है नवीन सिं करता है, यह कोई दुकान करता है, कोई चोटा माटा कपटे का दुकान करता है, तो जो भी हो हम उसका, उस लीड है, हमारे पास CCTV का फुटेज है, जो टोटल खड़ना क्रम है, वो CCTV में काईद हो गया है, अब उस ही का चल रहा है, हम जो जितना भी साक्षिया और सूचना है हमारे पास है, उसे उम्मीद है कि बहुत जल्दी हम बाकी दोनों को भी चिन्नित करेंगे, और इसके पीछे, जो भी इसका प्लाइनिंग गिया है, उदर तक हम जल्दी पहुंच जाएगे, जो यहां से जब भाग रहा था, यहां से जब जा रहा था, तो उनको एसकेप के ले नहीं पाया, क्योंकि जिसने गाड़ी लेके आया था, उनका क्रोस फायर में म्रतिव हुआ, तो उनको गेट अवे के लिए एक स्कूटी छीनके वो स्कूटी में भग गया, वो इसके बता रहे थे कि एक बदमाश पी मारा गया, जो क्रोस फायर में बदमाश को गोली ल हुए है, इसकी पूरी मदद है, उनने कहा है, सारे फुटेज हमारे पास अविलेबल है, तीन जो ये हमलावार आए थे, उनके से एक हमलावार है, जो गाड़ी चला रहा था, जो गाड़ी चला कर लिकर आया था, वो क्रोस फैर हुआ, इन दोनों के बीच में, और उसमें उसकी मौत हो गए, और बाकी के जो दो लोग थे, वो एक बाइक सवार की बाइक लेकर, फायर करके, बाइक सवार की बाइक लेकर, भागने में काम्याप हो गए, हाला कि उनको आइडिन्टिफाइ करने की कुशिश की जा रहे ही, जीते भी CCDV हैं, उनको खंगाला जा रहा पर दो चीजे मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि नाम भी शायद एक बताया है जो हमलावर था जिसकी क्रॉस फायर में जान गई है जिसकी मौत हुई है उसका नाम भी बताया है और ये भी बताया है कि बाकी जो दो साती है उनको भी जल्द पकड़ा जाएगा ठीक है मैं आप के पास वापस टॉट कर आता हूँ लेकि जरा देखिए क्योंकि पुलिस कमिशनर यहाँ पर आये थे मौके का मौईना करने के लिए घटना इस तल पर यानि कि सुकदेव सिंग के घर पर आये थे पुलिस कमिशनर और उन्होंने ये बयान दिया है कि यहाँ पर जो क्रॉस का मैं पर हुआ जिसे एक बदमाश को गोरी लगी थी जिसका इसे में क्योंकि अभी तो पुलिस को सीची टीवी के मिने में पूरा घटना करम देखे पुलिस ने कमिशनर ने बताया है कि पूरा जो घटना करा हूँ सीची टीवी केमरे में केद हो चुका है यानि वह जो बदमास हैं वह भी सीची टीवी केमरे में आचुके एक की मौत हो चुकी है बचे दो लोग हैं उनके भी अब पैच तो ये बड़ी बात है क्योंकि वहाँ पर सीची टीवी भी लगा हुआ है और सीची टीवी केमरे में रिकॉर्ड हुई है ये वारदात ये भी पुलिस की ओर से बताया गया है बदमाशों की फुटेज भी है और उसके आधार पर तलाश करना आसान पुलिस के लिए हो जाएगा एक बदमाश की चुकी मौत हुई है और उसकी पहचान भी उसका आइडिनिफिकेशन भी हो चुका है और इसलिए इस केस को खोलने में शायद मदद मिलेगी एक बड़ी खबर मिल रही है जैपूर से जहां पर करनी सेना के अध्यक्ष को गोली मारी गई है गोली मार कर हत्या कर दी गई है इस वक्ती बड़ी खबर आपको बता रहे है जैपूर से मिल रही है जहां करनी सेना के अध्यक्ष की गोली मार कर हत्या की गई है इस वक्ती वारदात को अंजाम देने के बाद एक रहगीर को गोली मार कर उसकी स्कूटी बदमाशों ने ऊचीन लीए और वहीं बचाओ में की गई फाइरिंग में एक बदमाश को भी गोली लगी है ये वी जानकारी इस वक्त मिल रही है गायल बदमाश को मौके से लेकर अन्य बदमाश फरार हो गए हैं फिलाल पूरे शहर में नाका बंदी करा दी गई है और बदमाशों को पकड़ने की कोशिश की जा रही है इस वक्ती बड़ी खबर आपको बता रहे हैं सुकदेव सिंग जो करणी सेना के अध्यक्षे उनको गोली बारी गई है उनकी मौत हो गई है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है सुकदेव सिंग के गन्में को भी गोली लगी है पर जान लेवा हमला हुआ है तो बड़ी तादाद में जो लोग है तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जैपुर से करणी सेना के अध्यक्ष की हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग की गोली मार कर रत्या की गई है और ये बड़ी खबर है सुखदेव सिंग सहित उनके जो आसपास गन्में थे जो उनकी सुरक्षा में तेनाब थे उनको उन पर भी फाइरिंग बदमाशों ने की है उनके गन्में को भी बताया जारा की गोली लगी है वो भी जखमी हुआ है वारदात को अंजाम देने के बाद एक राहगीर को जो वहाँ से गुजर रहा था एक व्यक्ति उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूपी चीनी ने कुछ बूला है ना ये हम मौके पे गैचे मौका मौका वारदात के भी जो प्रिस की टीम मौजूओ थी उन्होंने भी किसी तरह की जानकरी साजा नहीं की और अब जिस तरह से अभी अपडेट जो है मर पास आ रही हम अपडेट की कुछिशिश करेंगे देखिए यहां पर जो इमर्जेंसी है वहाँ से ये एक बुरी खवर आ रही कि जो सुकदेव सिंग गोगा मेडी ही उनकी डैस हो चुकी है और आप इसी के अंदर अभी उनको यहां लाए गया था इस इमर्जेंसी के अंदर और यहीं पर जो इलाज करने की और जो पुली पूरी स्टीम यहां पहुचे हैं और यह आप इमर्जनसी देख सकते हैं मैटरोमास की यहीं पर लेकर आया गया है और अभी यहां फिलाल अंदर किसी को भी जाने की जो परमीशन है वो नहीं दी जा रही है और यहां पर आप देख सकते हैं जो शीपरवध थाना पुलीस है वह भी यहां पर मौके पर मौदूद है मांसुर थाना पुलीस भी यहां पर मौके पर मौदूद है शाम नगर थाना पुलीस क्योंकि शाम नगर थाने का यह पूरा गटना करम है वह यहां पर मौदूद है अभी किसी भी तरह की कोई जो ऑफिशल भूम बयान है वो दिया इसके लिए कोई सब्दी नहीं है कोई भी सब्द नहीं है सब्य समाज में कोई भी व्यक्ति को इस तरह जाकर के घर के अंदर दीन दाड़े गोलियों से भून दिया जाए ये बहुत दुर्भाग्य पूर्ण है और मुझे विश्वास है कि पूलिस परसासन तुरंत सक्री हो की बेवस्ता की जाए और सबसे पहले अपराधियों को तुरंत ग्रबदार किया जाए इसके लिए कोई भी सब्द नहीं है मेरे पास करें अब अब अधर जादा जिनता जनक है मैं कराओं बहुत जादा चिंता जनक हालात है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं ये बड़ी जानकारी की सुखदेव सिंग गोगा मेरी की मौत हो गई है उनकी गोली मार कर रत्या कर दी गई है उनको घायल होने के तुरंट बाद अस्पताल पहुचाया गया था जहां से अंदर से ये खबर बिल रही है कि उनकी मौत हो गई है उनको बचाया नहीं जा सका है बताये ये जारा है कि बड़माशों ने उनके उपर अंधादून फाइरिंग की है उनके गनमेन को भी गोली मारी है और एक राहगीर जो बहां से जा रहा था उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूटी चीन कर भागने की कोशश की है बचाओ में जो गोली चली है उसमें एक बदमाश को भी बताय जारा की गोली लगी और इसके बाद उसके जो साथी थे वो बदमाश को वहां से बचा कर ले गए लेकिन सुख़देव सिंग गोगा मेडी को बताया जा रहे कि चार गोलियां लगी थी और उन्हें बचाया नहीं जा सका है सुख़देव सिंग गोगा मेडी राश्ट्रिय राजपूत करणी सेना के प्रदेश अध्यक्ष थे और जैपुर में बताया जारे कि श्याम नगर इलाके में ही उनके उपर हमला हुआ है जानकारी ये है कि संभवता उनके घर में गोली मारी गई है उनको यहीं पर हमला वराय थे और यहाँ पर इस वारदात को अन्जाम दिया गया है ये देखी कुछ शेल भी इसमक्त नजर आ रहे हैं जो गोलियों के खोके हैं वो भी कुछ फुटेज में हम देख सकते हैं तो सुखदेव सिंग गोगा मेनी जिनोंने राश्ट्री करनी सेना से अलग कुछ विवाद होने के बाद अपना नया संगठन खड़ा किया था राश्ट्री राश्पूत करनी सेना उनके संगठन का नाम था उसके अध्यक्ष के तोर पर वो काम कर रहे थे ऐसा क्या हुआ ये कौन से हमलावर हो सकते हैं ये कौन से बदमाश हो सकते हैं इसको लेकर पुलिस के उपर अभी सवाल है सुरक्षा विवस्था को लेकर सवाल है इस बड़ी वारदात के बाद बहुत सारे सवाल है कि आखिर किसने इस वारदात को अंजाम दिया होगा और कब तक ये आरोपी ये बदमाश पकले जाएंगे पिलाल पूरे शहर में पुलिस ने नाकिबंदी कर दी है और आरोपियों की धरपकड की कोशिश की जा रही है लेकिन ये तीन शेल इस वक्त जो हमें नजर आ रहे हैं एक बोर्य के उपर जो हम इस वक्त देख सकते हैं ये तीन खोके जो हैं ये चले हुए खोके हैं यानि की जो हम इसमें देख सकते हैं पिस्टल से ये हमला किया गया है जो शेल नजर आ रहे हैं ये वो कार्तूस हैं जो पिस्टल में इस्तेमाल होते हैं और उन्हीं के ये खोके हैं जो इस वक्त नजर आ रहे हैं बताया जारा कि चार बदमाश थे, यहां पर आये थे इस वारदात को अंजाम देने के लिए पूरी तयारी के साथ चार लोगों ने इस वारदात को अंजाम दिया, फाइरिंग करना अचानक शुरू कर दिया बताया जाया रहा कि चार गोलियां मारी गए हैं, जो गन्मेन था, सुखदेव सिंग, गोगामेनी का, उसको भी एक गोली लगी है, ये जानकारी इस वक्त मिल रही है, और साथ ही एक रह गीर जो वहां से गुजर रहा था, उसको गोली मारी गए है, और उसकी स्कूटी चीनकर ये बदमाश परार हुए है इस वारदात को अंजाम देते वक्त बताया जा रहा है कि एक बदमाश को भी जो हमला वर थे उनमें से एक शक्स जखमी हुआ है और उसको भी बताया जा रहा है कि जो जवाबी फायरिंग थे उसमें गोली लगी है और उस घायल शक्स को बाकी उसके साथी जो थे वो बचा कर ले जाने में कामियाब रहे हैं लेकिन अब ये ज़रूर देखना होगा कि इसके आगे पुलिस कब तक गिरफतार कर पाती है ये जो तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं अस्पताल परिसर की तस्वीरे हैं लोगों की उनके समर्थकों की भीड है और पुलिस के सामने कानून विवस्ता बनाय रखना इस वक्त एक चुनौती है क्यों करनी सेना की अध्यक्ष सुखदेव सिंग अपना एक अलग संगठन उन्होंने खड़ा किया था और उनके संगठन का नाम था राजपूत करनी सेना राश्वे करनी सेना से अलग उन्होंने अपनी करनी सेना एक नई बनाई थी जिसका नाम था राजपूत करनी सेना और उसकी अध्यक्ष के तौर पर जिम्मेदारी समहाल रहे थे इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जैपूर से करणी सेना के अध्यक्ष की हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग की गोली मार कर अत्या की गई है उनकी जो डैड बोडी है वो यहां से ले जाए जाएगी SMS मोर्ची उसको शिफ्ट किया जाएगार वहाँ पे मेडिकल बोर्ट से शव का पोश्माटम होगा लेकिन जिस सरे से ही पुरी वारदात हुई है दिन धाड़े पुरी राजधानी इस पुरी वारदात के बरें पता चला जो पुरा जैपुर शहर है वो एक दम से दहल गया क्योंकि पॉश एरिया शामनगर और वहाँ पे दिन धाड़े इस तरह की वारदात होना पुलिस के अधिकारी बस्ते हुए हमें को यहां पर दिखाई दे रहे हैं हमने जो इनसे बात करने की कोशिशित थी तो उन्होंने हमारे सवालों के भी जो जवाब है वो नहीं दिये पस इतना कहा कि फाइरिंग की घटना हुई है पुलिस जाच कर रही है हमला वर कौन थे उनके भी तलाश की जा रही है मतलब कि पुलिस के हाथ में बितक किसी तरह का क्लीू भी नहीं है कि हमला वर कौन थे शक यहां पर जाता है लाुरेंस विश्णोई गैंग के और से लगातार सुपदेव सिंग गोगा मेडी को दंकें दी जा रही थी इसको लेकर सुपदेव इसके पीछे आशंका जताई जा रही है जिसमें एक तीजी की सफ्तार थे एक स्कॉर्पियो के अंदर बैठ के जो प्रतिक्ष दर्शी है वो जो बता रहे हैं कि यह लोग आए यहां पर आते ही अंदर दूंद तरीके से यहां पर फाइरिंग करना यहां पर शुरू कर दिया यहां पर फाइरिंग को दिखाएंगे इसवक्त जो पुरा अपनी तरफ से जो इन्वेस्टिकेशन है वो यहां पर चल रहा है पुलिस आई हुई है और पुरा जो घर है यह जो कमरा है यही पर उनको जो आप देख रहे हैं पुलिस के दिकारी यहां पर खड़े हैं जहां पर वारदात को अंजाम दिया गया था और उसके बाद तापर तोर्दाजिक से हां बोलिए फाइरिंग होती है और उसके बाद यह लोग तुरंट वहां से निकलते हैं बहां निकलकर एक गाड़ी को हाई जेक करने की कोशिश करते हैं लेकिन उसमें कामयाब नहीं होते तो एक बाइक सवार की बाइक को उठाकर यह भागने की कोशिश करते हैं फिरहाल यह पूरा जो इलाका है में आप देख सकते हैं पूरे जो घर है कि काफी हाई प्रोफाइल से उसाइटी है अपने आप में और वहां पर इस तरह की वारदात हो जाना और दिन दाहाड़े यह वारदात का होना यह बहुत चौकाने वाली खबर है और जो पुलिस है उसकी इंवस्टिगेशन ही हाँ पर चल रही है सीसी डिवीज को कहां पर खंगारा जा रहा है कि जो रूट है कि काफी व्याइपी पूरा एरिया है इसकी सीसी डिवीज जो है अलग-लग रूट पर उ अलग-लग उससे था लेकिन स्पेसेफिकली पूलिस अभी कहने से बच रही है कि कौन थे यह किस कैंक से जोड़े हुए थे या कौन थे लेकिन हाँ इकिन तो अभी फिलहाल इनकी खोज का काम तेजी से चल रहा है तो यह अंकुर विस्तार से चीजों को समझाने के कोशिश हुई है इस तरह से दिन धाड़े उन पर फाइरिंग करके उनके अत्या की गई है उसके बाद बड़ी तादाद में ना केवल जैपूर में रहने वाले लोग बलकि दूसरे जिलों से भी जो लोग है वो रवाना हो गए है जैपूर में आ रहे हैं तो ऐसे में जो पुलिस ह है उससे यहां पर गलती हुई है जाहिरती बात है जिससर से सूचना हमको मिल रही है लगातार उनसे जुड़े वे जो लोग हो बता रहे हैं कि उनको लगातार लौनेस विश्णोई गैंक से धंक्या मिल रही थी और उन्होंने उसको लेकर पुलिस मुख्याले को भी पत्र लिखा था सुरक्षा बढ़ानी की मांगी थी सुरक्षा की मांगी थी लेकिन उस पर किसी भी तरह की कुछ सुनवाई नहीं हुई और जो बदमाश हैं वो अपने मनसूबों में आज कामियाब हो गए और उनको बदमाशों को ये भी पता था कि जो दो गार्ड सुदेव सि योगी जो रिपोर्ट कर रहे हैं उसमें खास बात या है कि सुरक्षा मांगी थी और सुरक्षा मांगी थी तो पुलिस ने सुरक्षा क्यों ने दी ये सवाल पुलिस के उपर इस वक्त उनके जो समर्थक हैं उनके जो चाने वाले हैं वो उठा रहे हैं लेकिन दूसरी तर और उनको ये पता था तो सवाल कुछ ऐसे लोगों को लेकर भी खड़े हो रहे हैं कि क्या किसी की मिली भगत हो सकती है हमलावरों ने ऐसे वक्त को चुना जब उनके सुरक्षा के जो गाड्स थे जो तैनात रहते थे वो चुटी पर दे और एक पेट में मारा गया था इसके स कॉधाती जैसे ही उनकागाण बीच बचाओ करने है तो गाड्स को भी उनको गोली मारी ते और भीच बचाओ के दौरान एक जो बदमास थे चार-पांस यो बदमास बताये जा रहे था उन में से बदमास को गोली लगी फिलाल अब मारे पास चुना पर का वी सब्ते अरे कि सूचना वदाई जारी लेकिन अभी फिलाल क्योंकि यहां गटना इस तल पर जहां पर एफसल टीम और पुलिस के आला दीकारी यहां पोंचे हैं फुद पुलिस जो जैपुर पुलिस कमिशनर है वीजू जोर्ज जोसब वो खुद पोंचे यहां पर गटना इस तल का है साथी जो यहां पर अब क्योंकि पुलिस पर एक सवाल खड़ा हो रहे हैं कि गर में गुशकर दिन दहाड़े किस तरीके से बारदात को अंजम दिया गया है और साथी सीची टीवी कि आप देखें जो केमरे में हम दिखा रहे हैं आपको जो गोगा मेडी के घर पर यहां कि कौन लोग आये थे क्या थे क्या थे क्या पहले से ही रेकी कर रहे थे किस तरीके उनके क्योंकि जो आने जाने का जो उनका था सुड़ून को लेगिन ये सीची टीवी के लिए रोकना चाहते हैं इस वक्त सूरजपाल अम्मू जी हमारे साथ जुड़े हूँ है सूरजप करनी साना में इसमय वर्तों थे हो समाज की सेवा कर रहे थे दोगों के दुझतर ने काम आते थे परिंटू गयलोज सरकार की नाकामी नलाइकी के करक्त आःए शुपेर से गोगामेडी के साथ इगटना हुई है मैं इसलिए आप से गैलोज सरकार की बात कर रहा हूँ शुक्वियर सिंग गोगामेडी को लगातार विश्णवी के एंस सर्थ से थाई वर्तों से लगातार दंकिया मिल रही थी और ये धमकिया मिलने के बावजूद डीजी पी राजिस्टान पुलिस परतली गोगामेडी मिले पुख्यमंतुरी से लिचाई वर्तों ने बात भी पत्राचार किया उसके बावजूद भी गोगामेडी को सुरक्या पता नहीं की इसमें सीधी सीधी में लापरवाई कह रहा हूँ गैलोज सरकार की लापरवाई के कारणा अच्छोटा भाई दोगामेडी आज हमारे भी नहीं रहा किती के घर में गया उनके बगल में जो सेक्यूरिटी खड़ा था उनके भी गोली लग गया वो अभी हास्पिटल में है और इस क्रॉसफायर में क्रॉसफायर के दवरान तीन हमलावरों में एक का भी डेथ हो गया तो वो जिसका डेथ हो गया उनका नाम है नवीन सिंख शेखावत वो है यहां का मूल रूम से शापुरा के कास पास का रहने वाला है और अबी जैपूर में निवास कर रहा है यह कोई दुकान करता है को चोटा मटा कपटे का दुकान करता है तो जो भी हो हम उसका उस ऐस लीड है आमारे पस CCTV का फुटिज है जो टोटल खड़ना क्रम है फूप स उसी का चल रहा है हम जो जितना भी साक्षिया और सूचना है हमारे पास है उसे उम्मीद है कि बहुत जल्दी हम बाकी दोनों को भी चिन्नित करेंगे और इसके पीछे जो भी इसका प्लाइनिंग गिया है उदर तक हम जल्दी पहुंच जाएं जो यहां से जब भाग रहा था तो उनको एसके लिए उस ने ले नहीं पाया क्योंकि जिस ने गाड़ी लेके आये था उनका क्रोस्वायर में नृतिव हुआ तो उनको गेट अवे के लिए एक स्कूटी चीनके वो स्कूटी में भग गया तो सुन रहे थे बीजू जो कमिश्टर है जैपूर के वो इसक बता रहे थे कि एक बदमाश भी मारा गया जो क्रॉस फायर में बदमाश को गोली लगी थी उसकी भी मौत हुई है इसकी पूरी मदद है उन्होंने कहा है सारे फुटेज हमारे पास अविलेबल है तीन जो ये हमलावार आए थे उनमेंसे एक हमलावार है जो गाड़ी चला रहा था जो गाड़ी चला कर लिकर आया था वो क्रॉस फैर हुआ इन दोनों के बीच में और उसमें उसकी मौत हो आपसे जानना चाहता हूँ कि नाम भी शायद एक बताया है जो हमलावर था जिसकी क्रॉस फायर में जान गई है जिसकी मौत हुई है उसका नाम भी बताया है और ये भी बताया है कि बाकी जो दो साती है उनको भी जल्द पकड़ा जाएगा ठीक है मैं आपके पास वापस आता हूँ लेकिन ज़रा देखिए क्योंकि पुलिस कमिश्टर यहां पर आये थे मौके का मौइना करने के लिए घटना इस तरल पर यानि कि सुखदेव सिंग के घर पर आये थे पुलिस कमिश्टर और उन्होंने ये बयान दिया है कि यहां पर जो क्रॉस फायर हुआ जिस वह भी CCTV केमरे में आख चुक है एक की मौत हो चुकी है बचे दो लोग है उनके भी अब पैच तो ये बड़ी बात है क्योंकि वहां पर CCTV भी लगा हुआ है और CCTV केमरे में रिकॉर्ड हुई है ये वारदात ये भी पुलिस की ओर से बताया गया है बदमाशों की फुटेज भी है और उसके आधार पर तलाश करना आसान पुलिस के लिए हो जाएगा एक बदमाश की चुकी मौत हुई है और उसकी पहचान भी उसका आइडिनिफिकेशन भी हो चुका है और इसलिए इस केस को खोलने में शायद मदद मिलेगी बड़ी खबर मिल रही है जैपुर से जहां पर करनी सेना के अध्यक्ष को गोली मारी गए है गोली मार कर हत्या कर दी गई है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है जैपुर से मिल रही है जहां करनी सेना के अध्यक्ष की गोली मार कर हत्या की गई है इस वक्त की बड़ी खबर बड़ी जानकारी करनी से गोली मारी है वारदात को अंजाम देने के बाद एक राहगीर को गोली मार कर उसकी स्कूटी बदमाशों ने चीन ली है और वहीं बचाओ में की गई फाइरिंग में एक बदमाश को भी गोली लगी है ये भी जानकारी इस वक्त मिल रही है घायल बदमाश को मौके से लेकर अ अध्यक्षे उनको गोली बारी गई है उनकी मौत हो गई है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है सुखदेव सिंग के गनमेन को भी गोली लगी है तो बड़ी तादाद में जो लोग है तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है जैपुर से करणी सेना के अध्यक्ष की हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग की गोली मार कर हत्या की गई है और ये बड़ी खबर है सुखदेव सिंग सहित उनके जो आसपास गनमेन थे जो उनकी सुरक्षा में तेनाद उनको उन पर भी फाइरिंग बदमाशों ने की है उनके गनमेन को भी बताया जारा की गोली लगी है वो भी जखमी हुआ है वारदात को अंजाम देने के बाद एक राहगीर को जो वहां से गुजर रहा था एक विक्ती उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूपी चीने इसे इमर्जेंसी के अंदर और यहीं पे जो इलाज करने की और जो पुली जो यहां पे चिकिस्तिकों की टीम थी उन्होंने पूरी कोशिश करी और यह दो नहीं बचाया जा सकी लेकिन बताया जारा कि ऐसा संभव नहीं हो पाया और हम अभी आपको दिखाते हैं में इमर्जेंसी के अंदर ही आए यहां पी बड़ी तादाज में जो उनके घर के जो लोग है जो पुलिस के अधिकारी है वो यहां पे मौझूद है आप देख सकते हैं पु मौウची मौझूद है मानसूर थाना पुलिस भी यहां पर मौचे पर मौझूद है कोई सब्दी नहीं है कोई भी सब्द नहीं है सब ये समाज में कोई भी व्यक्ति को इस तरह जाकर के घर के अंदर दीन दाड़े गोलियों से भून दिया जाए ये बहुत दुर्भाग्य पूर्ण है और मुझे विश्वास है कि पुलिस परसासन तुरंत सक्री हो करके अब तक उनको ग्रबदार कर लेने की कारवाई कर रहा होगा मैंने कविश्नर साब से ये भी रिक्वेश्ट किए कि पूरे छेत्र के अंदर दहसत का माहुल है वहाँ गस्त की वियुस्ता की जाए पुलिस की वियुस्ता की जाए और सब से पहले अपराधियों को तुरंते ग् मेरे पास के हैं अभी आप अंदर जाके हैं क्या हालात बहुत ज्यादा चिंता जनक हालात है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं ये बड़ी जानकारी की सुखदेव सिंग, गोगा, मेरी की मौत हो गई है उनकी गोली मार कर रत्या कर दी गई है उनको घायल होने के तुरंत बाद अस्पताल पहुचाया गया था जहां से अंदर से ये खबर मिल रही है कि उनकी मौत हो गई है उनको बचाया नहीं जा सका है बताये ये जा रहा है कि बदमाशों ने उनके उपर अंधादून फाइरिंग की है उनके गन्मेन को भी गोली मारी है और एक राहगीर जो वहां से जा रहा था उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूटी चीन कर भागने की कोशिश की है बचाव में जो गोली चली है उसमें एक बदमाश को भी बताया जारा की गोली लगी और इसके बाद उसके जो साथी थे वो बदमाश को वहां से बचा कर ले गए लेकिन सुख़देव सिंग गोगा मेडी को बताया जा रहे कि चार गोलियां लगी थी और उन्हें बचाया नहीं जा सका है सुख़देव सिंग गोगा मेडी राश्ट्रिय राजपूत करणी सेना के प्रदेश अध्यक्ष थे और जैपुर में बताया जा रहा है कि श्याम नगर इलाके में ही उनके उपर हमला हुआ है जानकारी ये है कि संभवता उनके घर में गोली मारी गई है उनको यहीं पर हमला वर आये थे और यहां पर इस वारदात को अंजाम दिया गया है यह देखी कुछ शेल भी इस वक्त नजर आ रहे हैं जो गोलियों के खोके हैं वो भी कुछ फुटेज में हम देख सकते हैं तो सुखदेव सिंग गोगा मेनी जिनोंने राश्ट्री करनी सेना से अलग कुछ विवाद होने के बाद अपना नया संगठन खड़ा किया था राश्ट्री राचपूत करनी सेना उनके संगठन का नाम था उसके अध्यक्ष के तोर पर वो काम कर रहे थे ऐसा क्या हुआ ये कौन से हमलावर हो सकते हैं ये कौन से बदमाश हो सकते हैं इसको लेकर पुलिस के उपर अभी सवाल है सुरक्षा विवस्था को लेकर सवाल है इस बड़ी वारदात के बाद बहुत सारे सवाल है कि आखिर किसने इस वारदात को अंजाम दिया होगा और कब तक ये आरोपी ये बदमाश पकले जाएंगे फिलाल पूरे शहर में पुलिस ने नाकी बंदी कर दी है और आरोपियों की धरपकड की कोशिश की जा रही है लेकिन ये तीम शेल इस वक्त जो हमें नजर आ रहे हैं एक बोर्य के उपर जो हम इस वक्त देख सकते हैं कि तीम खोके जो हैं ये चले हुए खोके हैं यानि कि जो हम इसमें देख सकते हैं पिस्टल से ये हमला किया गया है जो शेल नजर आ रहे हैं ये वो कार्टूस हैं जो पिस्टल में इस्तेमाल होते हैं और उन्हीं के ये खोके हैं जो इस वक्त नजर आ रहे हैं बताया जारा कि चार बदमाश थे यहां पर आये थे इस वारदात को अंजाम देने के लिए पूरी तयारी के साथ चार लोगों ने इस वारदात को अंजाम दिया फाइरिंग करना अचानक शुरू कर दिया बताया जारा कि चार गोलियां मारी गई है जो गन्मेन था सुखदेव सिंग गोगा मेनिका उसको भी एक गोली लगी है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है और साथ ही एक राहगीर जो वहां से गुजर रहा था उसको गोली मारी गई है और उसकी स्कूटी चीनकर ये बदमाश परार हुए है इस वारदात को अंजाम देते वक्त बताया जारा कि एक बदमाश को भी जो हमला वर थे उनमें से एक शक्स जखमी हुआ है और उसको भी बताया जारा कि जो जबाबी फाइरिंग थे उसमें गोली लगी है और उस जो थे वो बचा कर ले जाने में कामियाब रहे हैं लेकिन अब ये जरूर देखना होगा कि इसके आगे पुलिस कब तक गरफतार कर पाती है ये जो तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं अस्पताल परिसर की तस्वीरे हैं लोगों की उनके समर्तकों की भीड है और पुलिस के सामने कानून विवस्ता बनाय रखना इस वक्त एक चुनोती है क्यों करणी सेना की अध्यक्ष सुखदेव सिंग अपना एक अलग संगठन उन्होंने खड़ा किया था और उनके संगठन का नाम था राचपूत करणी सेना राश्वे करणी सेना से अलग उन्होंने अपन करणी सेना एक नई बनाई थी जिसका नाम था राजपूत करणी सेना और उसकी अध्यक्ष के तौर पर जिम्मेदारी समहाल रहे थे इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जैपूर से करणी सेना के अध्यक्ष के हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग की गोली मार कर हत्या की गई है एसे मेस मोर्ची उसको शिफ्ट किया दाएगर वहां पे मेडिकल बोर्ट से शव का पोश्माटम होगा लेकिन जिस तरह से पुरी वारदात हुई है दिन धाड़े पुरी राजधानी इसको जब इस पुरी वारदात के बारें पता चला जो पूरा जैपुर शहर है वो एक द सब्सक्राइब को लेकर भी पुलिस के अधिकारी बस्ते होई हमें को यहां पर दिखाई देरें हमने जोंसे बात करने की कोशिती तो उन्होंने हमारे सवालों के जो जवाब है वो नहीं दिए इतना कहा कि फाइरिंग की घटना हुई है पुलिस जाच कर रही है हमलावर पुलिस के हाथ में भी तक किसी तरह का क्ल्यू भी नहीं है कि हमलावर कौन थे शक यहां पर जाता है दायारा रहा है लाइन्स विश्यूई गांग के और से लगातार सुन्देव सिंग गौगा मेडी को दंकें दी जा रही थी इसको लेकर सुछपीब सिंग गोगा मेडी पुरीन उनको मिली नहीं ये इस वक्त जानकारी मिल रही है अंकुर ट्यागी भी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गाये उनकी तरफ चलते हैं अंकुर इतनी बड़ी वारदात चुनावप के ठीक बाद क्या इसके पीछे आशंका जताई जा रही है प्रतिक्ष दर्शी दर्शी है वो जो बता रहे है कि यह लोग आए यहाँ पर आते ही अंदर्धूंद तरीके से यहाँ पर फाइरिंग करना यहाँ पर शुरू कर दिया मेरे कैमरा में इसे में कहूंगा एक थोड़ा साब दिखाएंगे इस वक्त जो पुलिस की टीम है वो यहाँ पर इस वक्त पुरा अपनी तरफ से जो इन्विस्टिकेशन है वो यहाँ पर चल रहा है पुलिस आई हुई है और पूरा जो घर है यह जो कमरा है यही पर उनको जो आप देख रहे हैं पुलिस के दिकारी यहाँ पर खड़े हैं जहाँ पर वारदात को अंजाम दिया गया था और उसके बाद आपर तो दरफ से हाँ बोलिए फाइरिंग होती है और उसके बाद यह लोग तुरंट वहाँ से निकलते हैं बहां निकलकर एक गाड़ी को हाईजेक करने की कोशिश करते हैं लेकिन उसमें कामियाब नहीं होते तो एक बाइक सवार की बाइक को उठाकर यह भागने की कोश जा रहा है क्योंकि जो रूट है कि काफे व्याइपी पूरा एरिया है इसके सीसी डिवीज जो है अलगलग रूट पे उनको पर निकला जा रहा है और फिल्हाल यहां पर इन्रेस्टिक्शन बिल्कुल इस बात को लिकी कि जा रही है कि है कि कौन अभी तक पुलिस नहीं कि बच रही है कि कौन थे यह किस कैंक से जोड़े हुए थे या कौन थे लेकिन हाँ इकिन तो अभी फिल्हाल इनकी खोज का काम तेजी से चल रहा है तो यह अंकुर विस्तार से चीजों को समझाने के कोशिश कर रहा है इन सब के बीच यह देखिए एफसल की टीम मौके पर म बलकि दूसरे जिलों से भी जो लोग है वो रवाना हो गए है जैपूर में आ रहे हैं इस हस्पिटल के बाहर आ रहे हैं तो ऐसे में जो पुलिस है उससे यहां पर गलती हुई है जाहिरती बात है जिससर से सूचना हमको मिल रही है लगातार उन से जुड़े वे जो लोग था कि जो दो गार्ड सुड़ेव सिंग गोगा मेडी की जो सेक्योर्टी में लगे वे हैं वो आज चुटी बे हैं और ऐसे में उन्होंने मौका देखा सुड़ेव सिंग गोगा मेडी की हत्या की वो भी उनके घर के अंदर घुसका लिए जी तो ये अस्पिताल से भी हमारे सायोगी जो रिपोर्ट कर रहे हैं उसमें खास बात ये है कि सुरक्षा मांगी गई थी और सुरक्षा मांगी गई थी तो पुलिस ने सुरक्षा क्यों ने दी ये सवाल पुलिस के उपर इस वक्त उनके जो समर्थक हैं उनके जो चाने वाल वो उठा रहे हैं लेकिन दूसरी तरफ वदमाशों को पकड़ने के लिए और सबूत जुटाने के लिए जो अलगला टीमे है वो इस वक्त काम कर रहे हैं एफसल की टीम जो इस वक्त काम कर रही है वो भी हम आपको दिखा रहे हैं वक्ती की मिली बगत भी हो सकती है इस एंगल पर भी पुलिस जहाच कर रही है क्या, हमलावरों उने ऐसे वक्त को चुना जब उनके सुरक्षा के जो गार्ट ते जो तैनात रहते थे वो छुटी पन थे और एक पेट में मारा गया था इसके साथ ही जैसे ही उनका गार्ड बीच बचाओ करने आए तो गार्ड को भी उनको गोली मारी गई थी और बीच बचाओ के दोरान एक जो बदमास थे चार पांस जो बदमास बताए जा रहे थे उनमें से एक बदमास को गोली लगी फिलाल अ उसी बदमास की भी एक बदमास की मौत होने की सूचना बदाई जा रही है लेकिन अभी फिलाल क्योंकि यहां गटना इस तल पर जहां पर फसल टीम और पुलिस के आला दीकारी यहां पुँचे हैं जैपूर पुलिस कमिशनर है बीजु जोर्ज जोसब वो खुद पुचे हैं यहां पर गटना इस तरह का जायजा ले रहे हैं एफसल टीम दुवारा नमूने उठाए गया जा रहे हैं साथी जैसे किस तरीके से घर में गुशकर ये गटना को अंजाम दिया गया है और इस क्योंकि ये एक सर्सक्रिशे बना हुआ है फोर्स को भी बुलाए गया है कि किसी तरीके को माहूल कराब नहों बड़ी संख्या मे प्लीस फोर्स पहुंची है साथी जो यहां पर अब क्योंकि प्लीस पर एक सवाल खड़ा हो रहे हैं कि घर में गुशकर दिन दहाड़े किस तरीके से बारदात को अंजाम दिया गया है और साथी सीची टीवी कि आप देखिए जो कैमरे में हम दिखा रहे हैं आपको जो ग सूरजपाल अम्मु जी हमारे साथ जुड़े हुआ हैं सूरजपाल जी इतनी कितनी बड़ी वार्दात जैपूर जैसे शहर में हो जाना क्या कहेंगा आप मुझे लगता है कि यह जो इसके उपर में गहांचा हो सुपेव सिंग गोगा मेडिक समाजी संसा के राशिया देशी श्री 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 राजी करनी साना में इतने वरतों से वो समाज की सेवा करे थे दोगों के दुख देर ने काम आते तो पर तुब गयलोज सरकार की नाक में जो सेक्यूरिटी खड़ है था उनके भी गोली लग गया वो अभी हॉस्पिटल में है और इस क्रॉसफायर में क्रॉसफायर के दवरान तीन हमलावरों में एक का भी डेथ हो गया तो वो जिसका डेथ हो गया उनका नाम है नवीन सिंख शेखावत वो है यहां का मूल रूम से शापुरा के पास का रहने व जोटा कपटे का दुकान करता है तो जो भी हो हम उसका उस लीड है हमारे पास सीसी टीवी का फुटेज है जो टोटल खड़ना क्रम है वीसी टीवी में कैद हो गया है अभी उसी का चल रहा है हम जो जितना भी साक्षिया और सूचना है हमारे पास है उसे उम्मिद है कि बहुत जल्दी हम बाकी दोनों को भी चिनित करेंगे और इसके पीछे जो भी इसका प्लाइनिंग गिया है उदर तक हम जल्दी पहुंच जाएगे गजयरतर पैाल जो यहां से जब भाग रहा था यहां से जब जब बाकिए तो उन Oh तो उनको एसके लिए घाड़ी ले नहीं पाए क्यों जिस ने गाड़ी ले Tobie कि अह दो उनको गेट अवे के लिए एक स्कूटी चीन के स्कूटी में बग गया इसके पूरी मतद है उनने कहा है सारे फुटेज हमारे पास अविलेबल है तीन जो यह हमलावार आए थे उमेसे एक हमलावार है जो गाड़ी लगी ती उसकी भी मौत हुई है नाम भी बताया है जो जो हमलावर था जिसकी क्रॉस फायर में जान गई है जिसकी मौत हुई है उसका नाम भी बताया है और ये भी बताया है कि बाकी जो दो साती है उनको भी जल्द पकड़ा जाएगा ठीक है मैं आपके पास वापस टॉट कर आता हूँ लेकि जरा देखिए क्योंकि पुलिस कमिशनर यहाँ पर आये थे मौके का मौईना करने के लिए गटना इस तल पर यानि कि सुकदेव सिंग के घर पर आये थे पुलिस कमिशनर और उन्होंने यह बयान दिया है कि यहाँ पर जो क्रॉस फायर हुआ जिसे एक बदमाश को गोली लगी थी उसकी मामला है तो यह बड़ी बात है क्योंकि वहाँ पर सिसी टीवी भी लगा हुआ है और सिसी टीवी कैमरे में रिकॉर्ड हुई है यह वारदात यह भी पुलिस की ओर से बताया गया है जैपुर से जहां पर करणी सेना के अध्यक्ष को गोली मारी गए है गोली मारकर हत्या कर दी गए है। सुखदेव सिंग से चार लोगों को गोली लगी है सुखदेव सिंग के अलावा उनके गन्मेन को भी बदमाशों ने गोली मारी है वारदात को अंजाम देने के बाद एक राहगीर को गोली मार कर उसकी स्कूटी बदमाशों ने चीन ली है और वहीं बचाओ में की गई फाइरिंग में एक बदमाश को भी गोली लगी है ये भी जानकारी इस वक्त मिल रही है गायल बदमाश को मौके से लेकर अन्य बदमाश फरार हो गए है फिलाल पूरे शहर में नाका बंदी करा दी गई है और बदमाशों को पकड़ने की कोशिश की जा रही है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है सुकदेव सिंग जो करणी सेना के अध्यक्षे उनको गोली बारी गई है उनकी मौत हो गई है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है सुकदेव सिंग के गनमेन को भी गोली लगी है पर जानलेवा हमला हुआ है तो बड़ी तादाद में जो लोग है तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जैपुर से करणी सेना के अध्यक्ष की हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग की गोली मार कर रत्या की गई है और ये बड़ी खबर है सुखदेव सिंग सहित उनके जो आसपास गणमेन थे जो उनकी सुरक्षा में तेनाथ थे उनको उन पर भी फारिंग बदमाशों ने की है उनके गणमेन को भी बताया जारा कि गोली लगी है वो भी जखमी हुआ है वारदात को अंजाम देने के बाद एक राहगीर को जो वहां से गुजर रहा था एक व्यक्ति उसको भी गोली बारी है और उसकी स्कूपी चीनि कुछ बूला है नहीं हम मौके पर गहें थे मौका मौका बारदात पर प्रिस की टीम मौझू थी उन्होंने भी किसी तरह की जानकरी साजा नहीं की और अब जिस तरह से अभी अपडेट जो है अमरे पास आरी हम अपडेट की कोशिश करेंगे सब्सकमों कि議 है यहाँ पर जो इन्दर उनको यहाँ लाए गया था इस इमरजन सी के अंदर न और यहीं पर इलाज करने की और जो पुलिक पर चिक स्कूप की टीम तिह करी कि तरह से उनको बेहागी अ बताया सकी कि लेकिन बताया जारा कि ऐसा संभव नहीं हो पाया और हम अभी आपको दिखाते हैं इमर्जेंसी के अंदर ही आए यहां पी बड़ी तादाज में जो उनके घर के जो लोग है जो पुलिस के अधिकारी है वो यहां पर मौझूद है बड़ी संख्या में जो लोग है वो यहां पोचे ह और यह आप इमर्जेंसी देख सकते हैं मैटरोमास की यहीं पर उनको लेकर आया गया है और अभी यहां फिलाल अंदर किसी को भी जाने की जो परमिशन है वो नहीं दी जा रही है और यहां पर आप देख सकते हैं जो शीपरबत थाना पुलिस हो भी यहां पर मौके पर मौ कोशित करेंगे देव सिंग जी गोगा मेडी एक बहुत ही बहादूर और सेर के समान व्यक्ति थे उनके साथ इस तरह की निर्दरी निर्दैता पूर्ण और कायराना घटना होना इसके लिए कोई सब्दी नहीं है कोई भी सब्द नहीं है सब यह समाज में कोई भी व्यक्त को इस तरह जाकर के घर के अंदर दीन दाढ़े गोलियों से भून दिया जाए यह बहुत दुर्भाग्य पूर्ण है और मुझे विश्वास है कि पूलिस परसासन तुरंत सक्री होकर के अब तक उनको ग्रभदार कर लेने की कारवाई कर रहा होगा मैंने कमिस्टर साब से यह भी रिक्वेस्ट की है कि पूरे छेतर के अंदर दहसत का माहूल है वहां गस्त की वियोस्ता की जाए पुलिस की वियोस्ता की जाए और सबसे पहले अपराधियों को तुरंत ग्रभदार किया जाए इसके लिए कोई भी सब्द नहीं है मेरे पास के है अब यह अब अंदर जाके हैं क्या अब कराऊं बहुत जादा चिंता जनक हालात है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं यह बड़ी जानकारी की सुक्देव सिंग गोगा मेडी की जो पर इसके चात रहे हैं इसनकी मौत हो गई है उनकी गोली मारकर रत्या कर दी गई है उनको गाहल होने के तुरंट बाद अस्पिताल पहुचाया गया था जहाँ से उनकी मौत हो गई है बताये जारा है कि बड़्चों ने उनके उपर अंदादूं फारिंग की है उनके गन्मेन को भी गोली मारी है और एक राहगीर जो वहां से जा रहा था उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूटी चीन कर भागने की कोशिश की है बचाव में जो गोली चली है उसमें एक बदमाश को भी बताया जारा की गोली लगी और इसके बाद उसके जो साथी थे वो बदमाश को वहां से बचा कर ले गए लेकिन सुख़देव सिंग गोगा मेरी को बताय जा रहा कि चार गोलिया लगी थी और उन्हें बचाया नहीं जा सका है सुख़देव सिंग गोगा मेरी राश्ट्रिय राजपूत करनी सेना के प्रदेश अध्यक्ष थे और जैपूर में बताया जा रहे हैं कि श्याम नगर इलाके में ही उनके उपर हमला हुआ है जानकारी ये है कि संभवता उनके घर में गोली मारी गई है उनको यहीं पर हमला वराय थे और यहां पर इस वारदात को अंजाम दिया गया है यह देखी कुछ शेल भी इसमक्त नजर आ रहे हैं जो गोलियों के खोके हैं वो भी कुछ फोटेज में हम देख सकते हैं तो सुखदेव सिंग गोगा मेनी जिनोंने राश्ट्री करनी सेना से अलग कुछ विवाद होने के बाद अपना नया संगठन खड़ा किया था राश्ट्री राचपूत करनी सेना उनके संगठन का नाम था उसके अध्यक्ष के तोर पर वो काम कर रहे थे ऐसा क्या हुआ ये कौन से हमलावर हो सकते हैं ये कौन से बदमाश हो सकते हैं इसको लेकर पुलिस के उपर अभी सवाल हैं सुरक्षा विवस्था को लेकर सवाल हैं इस वड़ी वारदात के बाद बहुत सारे सवाल हैं कि आखिर किसने इस वारदात को अंजाम दिया होगा और कब तक ये आरोपी ये वदमाश पकले जाएंगे पिलाल पूरे शहर में पुलिस ने नाकि बंदी कर दी है और आरोपियों की धरपकड की कोशिश की जा रही है लेकिन ये तीन शेल इस वक्ट जो हमें नजर आ रहे हैं एक बोरे के उपर जो हम इस वक्ट देख सकते हैं कि तीन खोके जो हैं ये चले हुए खोके हैं यknowर जो हम इस में देखसकते हैं पिस्टल से ये हमला किया गया है जो शेल नजर आ रहे हैं ये वह कार्तूस हैं जो पिस्टल बें इस्तिमाल होते हैं और उनहीं के ये खोके हैं जो इस वक्त नजर आ रहे हैं बताया जारे कि चार बदमाश थे यहाँ पर आये थे इस وारदात को अंजाम देने के लिए पूरी तैयारी के साथ चार लोगों ने इस वारदात को अंजाम दिया फायरिंग करना अचानक शूरू कर दिया बताया जारा कि चार गोलियां मारी गई हैं जो गन्मेंट था सुकदेव सिंग गोगा मेनिका उसको भी एक गोली लगी है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है और साथ ही एक राहगीर जो वहां से गुजर रहा था उसको गोली मारी गई है और उसकी स्कूटी चीनकर ये बदमा जो हमला वर थे उन में से एक शक्स जखमी हुआ है और उसको भी बताया जारा है कि जो जवाबी फाइरिंग थे उसमें गोली लगी है और उस घायल शक्स को बाकी उसके साथी जो थे वो बचा कर ले जाने में काम्याब रहे हैं लेकिन अब ये ज़रूर देखना होगा कि इस इस वक्त एक चुनोती है कि करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग अपना एक अलग संगठन उन्होंने खड़ा किया था और उनके संगठन का नाम था राजपूत करणी सेना राश्वे करणी सेना से अलग उन्होंने अपनी करणी सेना एक नई बनाई थी जिसका नाम मार कर हत्या की गई है जैपूर से इस वक्त एक दिल दहला देने वाली वारदात की खबर जैपूर में राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग की गोली मार कर हत्या कर दी गई है उनकी जो डैट बोड़ी है वो यहां से ले जाए जाएगी ऐसे में स्मोर्ची उसको शिफ्ट किया जाएगा और वहां पे मेडिकल बोर्ट से शवका पोश्माटम होगा लेकिन जिस तरह से पूरी वारदात हुई है दिन धाड़े पूरी राजधानी इस पूरी वारदात के प्रशाचन की करे प्रणाली को लेकर भी पूलिस के अधिकारी बसते हैं को यहां पर दिखाई देने की कोशिशित थी तो उन्हें ने हमारे सवालों के जवाब हैं वह नहीं दिया इतना कहा कि फारिंग की घटना हुई है पुलिस जाच कर रही है हमलावर कौन थे उनके व उनको लेकर सुदेव सिंग गोगा मेडी ने पुली समुख्याले से भी स्क्यूर्टी मांगी थी और बताया दारा है कि उनको स्क्यूर्टी मिलती उससे पहले ही यह जो पूरी वार्दात है उसको बदमाशों ने अंजाम दिया पूलिक्षा उनको मिली नहीं यह इस वक्त जानकारी मिल रही है अंकुर त्यागी भी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गया है सीदे उनकी तरफ चलते हैं अंकुर इतनी बड़ी वार्दात चुनाव के ठीक बाद क्या इसके पीछे आशंका जताई जा रही है कि आपको माहौल दिखाने के कोशिश करूँगा यह उनका घर है सुग्डेव सिंग गुवर बेडी का उनका काराली भी हांपर इसमोरे बोड लगा रखा है श्री राश्वी राश्पूत करनी जो सेना है उसका जो पोड है हापर आपको देखने के लिए घर पे ही मौजू वह जो बता रहे हैं कि यह लोग आये यहां पर आते ही अंदधूंद तरीके से हां पर फाइरिंग करना है हां पर शुरू कर दिया है बार इसक्रीव से जो इन्वेस्टिकीशन है यहां पर चल रहा है पुलिस आई हुई है और पूरा जो घर है यह जो कमड़ लिए यही प पुरहाँ पूरा जो इलाके आप देख सकते हैं। पूरे जो घर है काफी हाई प्रोफाइल सोसाइटी है अपने आप में और वहां पर इस तरह की वारदात हो जाना दिन दहाड़े वारदात का होना बेहत चोकाने वाली खबर है। जो पुलिस है अब उसकी इंवस्टिगेशन ही हाँ पर चल रही है, जो रूट है कि काफ़ा विएपी पूरा एरिया है, इसकी सीसी इवीज जो है अलग रूट पर उनको निकार जा रहा है और फिल्हाल यहाँ पर इंवस्टिगेशन बिल्की इस बात को लिखी की जा रही है है कि कौन अभी तक पुलिस ने आइडेंटिफाइं नहीं किया गया है उसके पास possibility कई अलग अलग बताई जा रही है अभी तक नहीं किया गया है यह है कि उन्होंने security मांगी थी एक threat call उनको अलग उससे था लेकिन specifically पुलिस अभी कहने से बच रही है कि कौन थे यह किस कैंक स लोड़े हुए थे या कौन थे लेकिन हाँ इकिन तो अभी फिलहाल इनकी खोज कर काम तीजी से चल रहा है तो यह अंकुर विस्तार से चीजों को समझाने के कोशिश कर रहे हैं इन सब के बीच यह देखिए FSL की टीम मौके पर मौजूद है और दूसरी तस्वीर में हम आ हुस्पिटल के भार आ रहे हैं तो ऐसे में जो पुलिस है उससे यहां पर गलती हुई है जाहिरती बात है जिससे सूचना हमको मिल रही है लगातार उनसे जुड़े वे जो लोग यहों बता रहे हैं कि उनको लगातार लॉरेंस विशनोई गैंक से धंक्या मिल रही थी और उन्होंने उसको लेकर पुलिस मुख्याले को भी पत्र लिखा था ग्रैविवा को भी पत्र लिखा था सुरक्षा बढ़ानी की मांगी थी और जो बदमाश हैं वो अपने मनसूबों में आज कामियाब हो गए और उनको बदमाशों को ये भी पता था कि जो दो गार्ड सु सुरक्षा मांगी गई थी और सुरक्षा मांगी गई थी तो पुलिस ने सुरक्षा क्यों ने दी ये सवाल पुलिस के उपर इस वक्त उनके जो समर्थक हैं उनके जो चाने वाले हैं वो उठा रहे हैं लेकिन दूसरी तरफ बदमाशों को पकड़ने के लिए और सबूत ज तो सवाल कुछ ऐसे लोगों को लेकर भी खड़े हो रहे हैं कि क्या किसी की मिली भगत हो सकती है हमलावरों ने ऐसे वक्त को चुना जब उनके सुरक्षा के जो गाड्स थे जो तैनात रहते थे वो चुक्ती पर थे पर पके पेट में मारा गया था है इसके साथ ही जैसे ही हुनका गाड़ बीच बचाओ करने है तो गाड़ को भी उनको गोली मारी गई थे और बीच बचाओ के दोरान एक जो बद्वांस थे चार-पांस जो बद्वांस बताए जा रह Lilly ते उनमें पास सूराइब यहीं कि जो बद मस् ikन ही थे उनमें एक व्यक्ति को लगी थे गोशेश मोत six सूरीरा आरी ले रहे हैं एफसल टीम दुवारा नमूने उठाये गया जा रहे हैं साथी जैसे किस तरीके से घर में गुशकर ये गटना को अंजाम दिया गया है और इस क्योंकि ये एक सरसाग दिशे बना हुआ है फोर्स को भी बुलाए गया है कि किसी तरीके कोई माहूल खराब नहों ब आप देखें जो कैमरे में हम दिखा रहे हैं आपको गोगा मेडि के घर पर यहां सिसी टीवी कैमरे लगे वे अब पलीस इनकी भी जाँच कर रही है कि कौन लोग आये थे क्या थै क्या पहले से ही रेकी कर रहे थे किस तरीके उनके क्योंकि आने जाने का जो उनका था मेरे हो जाना क्या कहेंगे आप मुझे लगता है कि यह जो इसके उपर मेटने जहां हो सुपेर सिंग गोगा मेडिक समाजी संसा के राशिया देश्टी स्री राशियराजी करनी जाना में इतनी वर्तों थे वो समाज के सेवा कर रहे थे लोगों के दुख देर ने काम आते हैं परन्तु गैलराओ स्टरकार की नाकामी नलाईकी के कारक्त तुक्वडीस साथ गटना हुई है आप से गैलराओ सुपर सेंगोगा मेडिक विष्णिय हैं कि सर्फ ठेए वर्तों से लगातार दंगया मिल रहे थे जी और ये दंगया मिलने के भावजूद डीजीपी ऐफ़ पर भाई जो सेक्यूरिटी खड़े था उनके भी गोली लग गया वो अभी हॉस्पिटल में है और इस क्रॉस फायर में क्रॉस फायर के दवरान तीन हमलावरों में एक का भी डेथ हो गया तो वो जिसका डेथ हो गया उनका नाम है नवीन सिंख शेखावत वो है यहां का मूल रूम से शापुरा के कास पास का रहने वाला है और अभी जेपूर में निवास कर रहा है यह कोई दुकान करता है कोई चोटा माटा कपटे का दुकान करता है तो जो भी हो हम उसका उस लीड है हमारे पास सीसी टीवी का फुटेज है जो टोटल खड़ना क्रम है वो सीसी टीवी में कैद हो गया है अभी उसी कब चल रहा है हम जो जितना भी साक्षिया और सूचना है हमारे पास है उसे उम्मीद है कि बहुत जल्दी हम बाकी दोनों को भी चिनित करेंगे और इसके पीछे जो भी इसका प्लाइनिंग गिया है उदर तक हम जल्दी पहुंच जाए जो यहां से जब भाग रहा था यहां से जब जा रहा था तो उनको एसके के लिए गाड़ी ले नहीं पाया तुछंग जिस ने गाड़ी लेके आया था तो उनको get away के लिए एक स्कूृटी चीन के वो छूटी में भग गया सब्सक्राइब एंगलिश बीजू जो कमिश्टर जैपूर के वह सब्सक्राइब एक बदमाश पी मारा गया जो क्रॉस फायर में बदमाश को गोली लगी ती उसकी भी मौत हुई है इसकी पूरी मदद है उनने कहा है सारे फुटेज हमारे पास अविलेबल है तीन जो यह हमलावार आए थे उनमेंसे एक हमलावार है जो गाड़ी चला रहा था जो गाड़ी चला कर लिकर आया था वो क्रॉट्स फैर हुआ इन दोनों के बीच में और उसमें उसकी मौत हो गए बाकी के जो दो लोग थे वो एक बैक सवार की बैक लेकर फायर करके बाइक सवार की बैक लेकर भागने में काम्याप होuirा है हलятся कि उनको अडिन्टिफ़ाइ करने की कुशिश की जा रही जीधिधे बी CCDV है उनको खंगाला जा रहा है दो चीजे मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि नाम भी शायद एक बताया है जो हमलावर था जिसकी क्रॉस फायर में जान गई है जिसकी मौत हुई है उसका नाम भी बताया है और ये भी बताया है कि बाकी जो दो साती हैं उनको भी जल्द पकड़ा जाएगा ठीक है मैं आपके क्रोस फायर हुआ जिसे एक बदमाश को गोली लगी ती जिसकी मामला है ऐसे में क्यूक्कि अभी तो पुलिस को चीछी टीवी केमरेंक़ पूरा घठना करम तो यह बड़ी बात है क्यूंकि वहाँ पर CCTV केमरे में रिकार्ड हुई है यह वारदात यह भी पुलिस की ओर से बताया गया है बदमाशों की फुटेज भी है और उसके आधार पर तलाश करना आसान पुलिस के लिए हो जाएगा एक बदमाश की चुकी मौत हुई है और उसकी पहचान भी उसका आइडिनिफिकेशन भी हो चुका है और इसलिए इस केस को खोलने में शायद मदद मिलेगी बड़ी खबर मिल रही है जैपूर से जहां पर करनी सेना के अध्यक्ष को गोली मारी गई है गोली मार कर हत्या कर दी गई है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है जैपूर से मिल रही है जहां करनी सेना के अध्यक्ष की गोली मार कर हत्या की गई है इस वक्त की बड़ी खबर बड़ी जानकारी करनी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग की गोली मारकर हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग से चार लोगों को गोली लगी है सुखदेव सिंग के अलावा उनके गनमेन को भी बदमाशों ने गोली मारी है वारदात को अंजाम देने के बाद एक राहगीर को गोली मार कर उसकी स्कूटी बदमाशों ने चीन ली है और वहीं बचाओ में की गई फाइरिंग में एक बदमाश को भी गोली लगी है ये भी जानकारी इस वक्त मिल रही है गायल बदमाश को मौके से लेकर अन्य बदमाश फरार हो गए है फिलाल पूरे शहर में नाका बंदी करा दी गई है और बदमाशों को पकड़ने की कोशिश की जा रही है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है सुकदेव सिंग जो करणी सेना के अध्यक्षे उनको गोली बारी गई है उनकी मौत हो गई है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है सुकदेव सिंग के गनमेन को भी गोली लगी है पर जान लेवा हमला हुआ है तो बड़ी तादाद में जो लोग है तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जैपुर से करणी सेना के अध्यक्ष की हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग की गोली मार कर रत्या की गई है और ये बड़ी खबर है सुखदेव सिंग सहित उनके जो आसपास गन्में थे जो उनकी सुरक्षा में तेनाब थे उनको उन पर भी फाइरिंग बदमाशों ने की है उनके गन्में को भी बताया जारा की गोली लगी है वो भी जखमी हुआ है वारदात को अंजाम देने के बाद एक राहगीर को जो वहाँ से गुजर रहा था एक व्यक्ति उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूपी चीनी ने कुछ बूला है ना है हम मौके पर गहते हैं मौका वारदात के भी जो प्रिस की टीम मौजूओ थी उन्होंने भी किसी तरह की जानकरी साजा नहीं की और अब जिस तरह से अभी अपडेट जो है मर पास आ रही है हम अपडेट की कोशिश करेंगे एक सुगदेव सिंग कंफर्म देखिए यहां पर जो इमर्जेंसी है और जो पुलिस जो यहां पर टीम थी उन्होंने पूरी कोशिश करी कि किसी भी तरह से उनको बचाया जा सकी लेकिन बताया जारा कि ऐसा संभव नहीं हो पाया और हम अभी आपको दिखाते हैं इमर्जेंसी के अंदर ही आए यहां पी बड़ी तादाज में जो उनके घर के जो लोग है जो पुलिस के अधिकारी है वो यहां पर मौझूद है आप देख सकते हैं पूरी पुलिस टीम यहां पर मौझूद है बड़ी संख्या में जो लोग है वो यहां पहुचे हैं और यहां आप इमर्जेंसी देख सकते हैं मैटरोमास की यहीं पर उनको लेके आया गया है और अभी यहां फिलाल अंदर किसी को भी जाने की जो पर्मिशन है वो नहीं दी जा रही है और यहां पे आप देख सकते हैं मानसुर थाना पुलिस भी मौखे पर मौधूद थाना पुलिस साम नंगर थाना पुलिस केवश्ण न जान करका इसित करेंगे देव सिंग जी गोगा मेडी एक बहुत ही बहादूर और सेर के समान व्यक्ति थे उनके साथ इस तरह की निर्देता पूर्ण और कायराना घटना होना इसके लिए कोई सब्दी नहीं है कोई भी सब्द नहीं है सब ये समाज में कोई भी व्यक्ति को इस तरह जाकर के घर के अंदर दीन दाड़े गोलियों से भून दिया जाए ये बहुत दुर्भाग्य पूर्ण है और मुझे विश्वास है कि पुलिस परसासन तुरंट सक्री हो करके अब तक उनको गिर्भदार कर लेने की कारवाई कर रहा होगा मैंने कमिस्टर साब से ये भी रिक्वेस्ट किये है कि पूरे छेतर के अंदर दहसत का माहूल है वहाँ गस्ट की बियुस्ता की जाये पुलिस की बियुस्ता की जाये और सबसे पहले अपराधियों को तुरं तिग्रभदार किया जाये इसके लिए कोई भी सब्द नहीं है मेरे पास कर दो मैं कराओं बहुत ज़्यादा चिनता जनक हालात है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं ये बड़ी जानकारी की सुखदेव सिंग गोगा मेडी की मौत हो गई है उनकी गोली मार कर रत्या कर दी गई है उनको घायल होने के तुरंट बाद अस्पताल पहुचाया गया था जहां से अंदर से ये खबर बिल रही है कि उनकी मौत हो गई है उनको बचाया नहीं जा सका है बताये ये जा रहा है कि बड़माशों ने उनके उपर अंधादून फाइरिंग की है उनके गन्मेन को भी गोली मारी है और एक राहगीर जो वहां से जा रहा था उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूटी चीन कर भागने की कोशिश की है बचाओ में जो गोली चली है उसमें एक बदमाश को भी बताया जारा की गोली लगी और इसके बाद उसके जो साथी थे वो बदमाश को वहां से बचा कर ले गए लेकिन सुख़देव सिंग गोगा मेडी को बताया जा रहे कि चार गोलियां लगी थी और उन्हें बचाया नहीं जा सका है सुख़देव सिंग गोगा मेडी राश्ट्रिय राजपूत करणी सेना के प्रदेश अध्यक्ष थे और जैपूर में बताया जा रहा है कि श्याम नगर इलाके में ही उनके उपर हमला हुआ है जानकारी ये है कि संभवता उनके घर में गोली मारी गई है उनको यहीं पर हमला वराय थे और यहां पर इस वारदात को अंजाम दिया गया है यह देखी कुछ शेल भी इसमक्त नजर आ रहे हैं जो गोलियों के खोके हैं वो भी कुछ फोटेज में हम देख सकते हैं तो सुखदेव सिंग गोगा मेनी जिनोंने राश्ट्री करनी सेना से अलग कुछ विवाद होने के बाद अपना नया संगठन खड़ा किया था राश्ट्री राचपूत करनी सेना उनके संगठन का नाम था उसके अध्यक्ष के तार पर वो काम कर रहे थे ऐसा क्या हुआ यह कौन से हमलावर हो सकते हैं यह कौन से बदमाश हो सकते हैं इसको लेकर पुलिस के उपर अभी सवाल है सुरक्षा विवस्था को लेकर सवाल है इस बड़ी वारदात के बाद बहुत सारे सवाल है कि आखिर किसने इस वारदात को अंजाम दिया होगा और कब तक ये आरोपी ये वदमाश पकले जाएंगे फिलाल पूरे शहर में पुलि देख सकते हैं पिस्टल से ये हमला किया गया है जो शेल नजर आ रहे हैं ये वो कार्तूस हैं जो पिस्टल में इस्तेमाल होते हैं और उन्हीं के ये खोके हैं जो इस वक्त नजर आ रहे हैं बताया जारा कि चार बदमाश थे यहां पर आये थे इस वारदात को अंजाम दे ये जानकारी इस वक्त मिल रही है और साथ ही एक राहगीर जो वहां से गुजर रहा था उसको गोली मारी गई है और उसकी स्कूटी चीनकर ये बदमाश परार हुए है इस वारदात को अंजाम देते वक्त बताया जारा है कि एक बदमाश को भी जो हमला वर थे उनमें से एक शक्स जखमी हुआ है और उसको भी बताया जारा है कि जो जबाबी फारिंग थे उसमें गोली लगी है और उस घायल शक्स को बाकी उसके साथी जो थे वो बचा कर ले ज मर्तकों की भीड है और पुलिस के सामने कानून विवस्ता बनाय रखना इस वक्त एक चुनौती है क्यों करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग अपना एक अलग संगठन उन्होंने खड़ा किया था और उनके संगठन का नाम था राचपूत करणी सेना राचपूत करण जैपूर से करणी सेना के अध्यक्ष की हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग की गोली मार कर हत्या की गई है जैपूर से इस वक्त एक दिल दहला देने वाली वारदात की खबर जैपूर में राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग की गोली मार कर हत्या कर उनकी जो डैड बोडी है वो यहां से ले जाए जाएगी ऐसे में समोर्ची उसको शिफ्ट किया जाएगार वहाँ पे मेडिकल बोड से शब का पोश्माटम होगा लेकिन जिस सरे से ही पुरी वारदात हुई है दिन धाड़े पुरी राजधानी को जब इस पुरी वारदात के बरें पता चला जो पुरा जैपुर शहर है वो एक दम से दहल गया क्योंकि पॉश एरिया शामनगर और वहाँ पे दिन धाड़े इस तरह की वारदात होना पुलिस के अधिकारी बस्ते होई हमें को यहां पर दिखाई दे रहे हैं हमने जो इनसे बात करने की कोशिशित थी तो उन्होंने हमारे सवालों की जो जवाब है वो नहीं दिये पस इतना कहा कि फाइरिंग की घटना हुई है पुलिस जाच कर रही है हमला वर कौन थे उनक को सिक्यूर्टी मिलती उससे पहले ही यह जो पूरी वार्दात है उसको बदमाशों ने अंजाम दिया पूरक्षा उनको मिली नहीं यह इस वक्त जानकारी मिल रही है अंकुर त्यागी भी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गया है सीधे उनकी तरफ चलते हैं अंकुर इतनी बड़ी वार्दात चुनाव के ठीक बाद क्या इसके पीछे आशंका जताई जा रही है जो प्रतिक्ष दर्शी है वो जो बता रहे हैं कि यह लोग आए यहां पर आते ही अंदर्धूंद तरीके से यहां पर फाइरिंग करना यहां पर शुरू कर दिया यहां पर इसके बाद पर फाइरिंग होती है और उसके बाद यह लोग तुरंद वहां से निकलते हैं बाहा निकल कर एक गाड़ी को हाईजेक करने की कोशिश करते हैं लेकिन उसमें कामियाब नहीं होते हैं तो एक बाइक सवार की बाइक को उठाकर यह भागने की कोशिश करते हैं फिलहाल यह पूरा जो इलाका है में आप देख सकते हैं पूरे जो घर है यह काफी हाई प्रोफाइल सोसाइटी है अपने आप में और वहाँ पर इस तरह की वारदात हो जाना और दिन दहारे यह वारदात का होना यह बेहत चौकाने वाली खबर है और जो पुलिस है उसकी इ किस ब्लicz लेकित कि जा रहा है कि कौन अभी तक कुलिस ने अइडिन्टिफाइं किया गया है उसके पास usability करेशिद का यह लग लग बताही जा रही है नहीं किया घिक से क्चैस कर रहा है तो यह आंग्षर विस्तार से चीजों को समझाने काशर कर रहा है इन सब के बीच ये देखिए FSL की टीम मौके पर मौजूद है और दूसरे तस्वीर में हम आपको दिखा रहे हैं जैसे जैसे लोगों को सूचना मिल रही है कि सुगदीव सिंगोगा मेडी की हत्या हुई है इस तरह से दिन धाडे उन पर फाइरिंग करके उनके अत्या की गई है उसके बाद बड़ी ताद में ना किवल जैपूर में रहने वाले लोग बलकि दूसरे जिलों से भी जो लोग हैं वो रवाना हो गए हैं जैपूर में आ रहे हैं से हुस्पिटल के भार आ रहे हैं तो ऐ सुरक्षा बढ़ानी की मांगी थी सुरक्षा की मांगी थी लेकिन उस पर किसी भी तरह की कुछ सुनवाई नहीं हुई और जो बदमाश हैं वो अपने मनसूबों में आज कामियाब हो गए और उनको बदमाशों को ये भी पता था कि जो दो गार्ड सुदेव सिंग गोगा मेडी की जो सिक्यूर्टी में लगे हैं वो आज चुटी बे हैं और ऐसे में उन्होंने मौका देखा तुदेव सिंग गोगा मेडी की हत्या की वो भी उनके घर के अंदर घुसका ले जी तो ये अस्पताल से भी हमारे सायोगी जो रिपोर्ट कर रहे हैं उसमें खास बात ये है कि सुरक्षा मांगी गई थी और सुरक्षा मांगी गई थी तो पुलिस ने सुरक्षा क्यों ने दी ये सवाल पुलिस के उपर इस वक्त उनके जो समर्थक हैं उनके जो चाने बाले वो उठा रहे हैं लेकिन दूसरी तरफ वदमाशों को पकड़ने के लिए और सबूत जुटाने के लिए जो अलगला टीमे हैं वो इस वक्त काम कर रही है FSL की टीम जो इस वक्त काम कर रही है वो भी हम आपको दिखा रहे हैं सवाल कुछ ऐसे लोगों को लेकर भी खड़े हो रहे हैं कि क्या किसी की मिली भगत हो सकती है हमलावरों ने ऐसे वक्त को चुना जब उनके सुरक्षा के जो गाड्स थे जो तैनात रहते थे वो शुक्ती पर दे करों गोली मारी गयी ऐसे हैं वह विक्ती को जो गोली लगी तो वध्मास को वह उसकी मोत होने की ऐसी सूचना आ रही है लेकिन अभी क्योंकि का कंफर्म नहीं के सकते हैं ऐसे में कि जो सूचना मिल रही है उस आधार पर कि उस बदमास की भी एक बदमास की मौत होने की सूचना वधाय जा रही लेकिन आभी फिलाल क्योंकि यहां गटना इस तल पर जहांपर fsl टीम और पुलिस के आला दीकारी यहां पहुंचे हैं, खुद पुलिस जो जैपुर पुलिस कमिशनर है वीजू जोसब वो खुद पहुंचे यहां पर गटना इस तरह का जाईजा ले रहे हैं, साथी जैसे किस तरीके से घर में गुशकर यह गटना को अंजाम दिया गया है, और यहां पर अब क्योंकि पुलिस पे एक सवाल खड़ा हो रहे हैं, किस तरीके से बारदात को अंजाम दिया गया है, पुलिस इनकी भी जांच कर रही है, कि कौन लोग आयते, क्या थैं, क्या पहले से ही रेकी कर रहे ते, किस तरीके पूप आने जाने का जो उनका था सुड़ून को लेगनी सीज़क तरीके से बारदात की वारदाता हैं, याफ तो गया उनके बगल में जो सेक्यूरिटी खड़े था उनके भी गोलिक लग गया वो अभी हॉस्पिटल में है और इस क्रॉसफायर में क्रॉसफायर के दवरान तीन हमलावारों में एक का भी डेथ हो गया तो वो जिसका डेथ हो गया उनका नाम है नवीन सिंख शेखावत वो है यहां का मूल रूम से शापुरा के पास का रहने व अध्योव कि ऊपड़े का दुकान करता है तो जो भी हो हम उसका उस के उस लीड है अमारे पस सीसी टीवी का फुटेज है जो टोटल खड़ना क्रम है सीसी टीवी में कईध हो गया है अभी उसी कब चल रहा है हम जो जितना भी साक्ष्या और सूचना है उसे उम्मिद है कि बहुत जल्दी हम बाकी दोनों को भी चिन्नित करेंगे और इसके पीछे जो भी इसका प्लाइनिंग गिया है उदर तक हम जल्दी पहुंच जाए। तो उनको गेटवे के लिए एक स्कूटी चीन के वो स्कूटी में भग गया। तीन जो ये हमलावर आये थे उनमेंसे एक हमलावर है जो गाड़ी चला रहा था जो गाड़ी चला कर लिकर आया था वो क्रॉटस फैर हुआ इन दोनों के बीच में और उसमें उसकी मौत हो गए और बाकी के जो दो लोग थे वो एक बाइक सवार की बाइक लेकर फायर करके ब क्रॉस फायर में जान गई है जिसकी मौत हुई है उसका नाम भी बताया है और ये भी बताया है कि बाकी जो दो साती है उनको भी जल्द पकड़ा जाएगा ठीक है मैं आपके पास वापस टॉट कर आता हूँ लेकि ज़रा देखिए क्योंकि पुलिस कमिश्टर यहाँ पर केमरे में पूरा घटना करम का कि देखें पूलिस कमिश्टर ने बताया है कि पूरा जो घटना करम में सीची टीवी केमरे में केड़ हो चुका है या जो बहला हुप है बचे दो लोग है उनको भी अब बैट तो ये बड़ी बात है क्योंकि वहाँ पर सिसी टीवी भी लगा हुआ है और सिसी टीवी कैमरे में रिकॉर्ड हुई है ये वारदात ये भी पुलिस की ओर से बताया गया है बदमाशों की फुटेज भी है और उसके आधार पर तलाश करना आसान पुलिस के लिए हो जाएगा एक बदमाश की चुकी मौत हुई है और उसकी पहचान भी उसका आइडिटिफिकेशन भी हो चुका है और इसलिए इस केस को खोलने में शायद मदद मिलेगी एक बड़ी खबर मिल रही है जैपूर से जहां पर करनी सेना के अध्यक्ष को गोली मारी गई है गोली मार कर हत्या कर दी गई है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है जैपूर से मिल रही है जहां करनी सेना के अध्यक्ष की गोली मार कर हत्या की गई है इस वक्त की बड़ी खबर बड़ी जानकारी करनी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग की गोली मारकर हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग सहे चार लोगों को गोली लगी है सुखदेव सिंग के अलावा उनके गनमेन को भी बदमाशों ने गोली मारी है वारदात को अंजाम देने के बाद एक राहगीर को गोली मार कर उसकी स्कूटी बदमाशों ने चीन ली है और वहीं बचाओ में की गई फाइरिंग में एक बदमाश को भी गोली लगी है ये भी जानकारी इस वक्त मिल रही है गायल बदमाश को मौके से लेकर अन्य बदमाश फरार हो गए है फिलाल पूरे शहर में नाका बंदी करा दी गई है और बदमाशों को पकड़ने की कोशिश की जा रही है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है सुखदेव सिंग जो करणी सेना के अध्यक्षे उनको गोली बारी गई है उनकी मौत हो गई है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है सुखदेव सिंग के गन्मेन को भी गोली लगी है पर जान लेवा हमला हुआ है तो बड़ी तादाद में जो लोग है तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जैपुर से करणी सेना के अध्यक्ष की हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग की गोली मार कर रत्या की गई है और ये बड़ी खबर है सुखदेव सिंग सहित उनके जो आसपास गन्में थे जो उनकी सुरक्षा में तेनाब थे उनको उन पर भी फाइरिंग बदमाशों ने की है उनके गन्में को भी बताया जारा की गोली लगी है वो भी जखमी हुआ है वारदात को अंजाम देने के बाद एक राहगीर को जो वहां से गुजर रहा था एक व्यक्ति उसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूर्टी चीनी ने कुछ बूला है ना यह हम मौके पे गैचे मौका मौका वारदात के भी जो प्रिस की टीम मौजूद थी उन्होंने भी किसी तरह की जानकरी साजा नहीं की और अब जिस तरह से अभी अपडेट जो है मर पास आ रही हम अपडेट की कुछिशिश करेंगे क्यां की स्क्राइब का शुक के अंदर अभी उनको यहां लाए गया था इस्वेसरेदिंस इमर्जैंसी के अंदर और यहीं бेजु इलाज करने की और जो जो यहां पर चीचिशिकूग की टीम थे उन्ने पूरी कोंशिश करी कि कि किसी बी तरह से उनको बचाया जा सकी लेकिन बताया जारा कि ऐसा संभव नहीं हो पाया और हम अभी आपको दिखाते हैं में इमर्जेंसी के अंदर ही आए यहां पी बड़ी तादाज में जो उनके घर के जो लोग है जो पुलिस के अधिकारी है वह यहां पे मौझूद है आप देख सकते हैं जो लोग है वह यहा यहां पर मौके पर मौझूद है मांसुर थाना पुलिस भी आप मौके पर मौझूद है शाम नगर थाना पुलिस क्योंकि शाम नगर थानी का यह पूरा घटना करम है वह यहां पर मौझूद है अभी किसी भी तरह की कोई जो ऑफिशल भूम बयान है वो दिया दर रहे है देव सिंग जी गोगा मेडी एक बहुत ही बहादूर और सेर के समान व्यक्ति थे उनके साथ इस तरह की निर्देदा पूर्ण और कायराना घटना होना इसके लिए कोई सब्दी नहीं है कोई भी सब्द नहीं है सब्य समाज में कोई भी व्यक्ति को इस तरह जाकर के घर के अंदर दीन दाड़े गोलियों से भून दिया जाए ये बहुत दुर्भाग्य पूर्ण है और मुझे विश्वास है कि पूलिस परसासन तुरंत सक्री हो करके अब तक उनको गिर्भदार क ये भी रिक्वेश्ट की है कि पूरे छेतर के अंदर दहसत का माहूल है वहां गस्त की वियोस्ता की जाए पुलिस की वियोस्ता की जाए और सब से पहले अपराधियों को तुरंत ग्रभदार किया जाए इसके लिए कोई भी सब्द नहीं है मेरे पास करें मैं कराऊं बहुत जादा चिंता जनक हालात है इस वक की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं ये बड़ी जानकारी की सुखदेव सिंग गोगा मेरी की मौत हो गई है उनकी गोली मारकर रत्या कर दी गई है उनको घायल होने के तुरंट बाद अस्पिताल पहुचाया गया था जहां से अंदर से एक खबर मिल रही है कि उनकी मौत हो गई है उनको बचाया नहीं जा सका है बताये ये जा रहा है कि बड़ी चली है उसमें एक और इसके बाद उसके जो साथी थे वो बदमाश को वहां से बचा कर ले गए लेकिन सुख़देव सिंग गोगा मेडी को बताया जा रहे कि चार गोलियां लगी थी और उन्हें बचाया नहीं जा सका है सुख़देव सिंग गोगा मेडी राश्ट्रिय राजपूत करणी सेना के प्रदेश अध्यक्ष थे और जैपूर में बताया जा रहे कि श्याम नगर इलाके में ही उनके उपर हमला हुआ है जानकारी ये है कि संभवता उनके घर में गोली मारी गई है उनको यहीं पर हमला वर आये थे और यहां पर इस वारदात को अंजाम दिया गया है यह देकि कुछ शेल भी इस वक्त नजर आ रहे हैं जो गोलियों के खोके हैं वो भी कुछ फुटेज में हम देख सकते हैं पुलिस और पलिस ने नाके बंदी कर दी है और आ रोपियों की धर पकड़ की कोशिश की जा रही है लेकिन ये तीम शेल इस वक्त जो हमें नजर आ रहे हैं एक बोर्य के उपर जो हम इस वक्त देख सकते हैं कि तीन खोके जो हैं ये चले हुए खोके हैं यानि कि जो हम इसमें देख सकते हैं पिस्टल से ये हमला किया गया है जो शेल नजर आ रहे हैं ये वो कार्तूस हैं जो पिस्टल में इस्तिमाल होते हैं और उन्हीं के ये खोके हैं जो इस वक्त नजर आ रहे हैं बताया जारा कि चार बदमाश थे यहां पर आये थे इस वारदात को अंजाम देने के लिए पूरी तयारी के साथ चार लोगों ने इस वारदात को अंजाम दिया फाइरिंग करना अचानक शुरू कर दिया बताया जारा कि चार गोलिया मारी गई है जो गन्में था सुकदेव सिंग गोगा मेनिका उसको भी एक गोली लगी है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है और साथ ही एक राहगीर जो व एक शक्स जखमी हुआ है और उसको भी बताया जारा कि जो जवाबी फाइरिंग थे उसमें गोली लगी है और उस घायल शक्स को बाकी उसके साथी जो थे वो बचा कर ले जाने में काम्याब रहे हैं लेकिन अब ये ज़रूर देखना होगा कि इसके आगे पुलिस कब तक पाती है ये जो तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं अस्पताल परिसर की तस्वीरे हैं लोगों की उनके समर्थकों की भीड है और पुलिस के सामने कानून विवस्ता बनाय रखना है इस वक्त एक चुनौती है क्यों करणी सेना की अध्यक्ष सुखदेव सिंग अपना एक अलग संगठन उन्होंने खड़ा किया था और उनके संगठन का नाम था राजपूत करणी सेना राश्वे करणी सेना से अलग उन्होंने अपनी करणी सेना एक नई बनाई थी जिसका नाम था राजपूत करणी सेना और उसकी अध्यक्ष के तौर पर जिम्मेदारी समहाल रहे थे इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जैपुर से करणी सेना के अध्यक्ष की हट्या कर दी गई है सुखदेव सिंग्य की गोली मार कर अध्या की गई है जैपुर से इस वक्त एक दिल देहला देने वाली वारदात की खबर जैपुर में राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग की गोली मार कर हत्या कर दी गई है से बुना और वह भी जो राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग गोगा मिडी उनको तो यहां पर कई तरह की सवाल हैं वह खड़े हो रहे हैं पुलिस परशाचन की कारे प्रणाली को लेकर भी पुलिस के अधिकारी बस्ते हुए हमें को यहां पर दिखाई द लॉरेंस विश्णुई गैंकी एक अर से लगातार सुखदेव सिंग गोगा मेडी को दम्कें दी जा रही थी इसको लेकर सुखदेव सिंग गोगा मेडी ने पुली सुम। प्रक्षा उनको मिली नहीं ये इस वक्त जानकारी मिल रही है अंकुर त्यागी भी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गाए सीधे उनकी तरफ चलते हैं अंकुर इतनी बड़ी वार्दात चुनाव के ठीक बाद क्या इसके पीछे आशंका जताई जा रही है प्रतिक्ष दर्शी है वो जो बता रहे हैं कि ये लोग लोग आए यहां पर आते ही अंदर्धूंद तरीके से यहां पर फाइरिंग करना यहां पर शुरू कर दिया मेरे कैमरा में इसे में कहूंगा एक थोड़ा साथ दिखाएंगे इस वक्त जो पुलिस की टीम है वो यहां पर इस वक्त पूरा अपनी तरफ से जो इन्विस्ट होती है और उसके बाद यह लोग तुरंट वहां से निकलते हैं बहां निकलकर एक गाड़ी को हाईजर करने की कोशिश करते हैं लेकिन उसमें कामयाब नहीं होती है तो एक बाइक सवार की बाइक को उठा कर यह भागने की कोशिश करते हैं फिलहाल जो इलाके you आप दीख स पूरा एरिया है इसके सीसी डिवीज जो है अलग-अलग रूट पर उनको पर निकाला जा रहा है और फिल्हाल यहां पर इन्रेस्टिक्शन बिल्कुल इस बात को लेकी कि जा रही है कि है कि कौन अभी तक पुलिस नहीं किया गया है उसके पास पॉसिबिल्टी कई अलग-अ बताई जा रही है अभी तक नहीं किया गया है यह है कि उन्होंने अपनी सेक्रियूटी मांगी थी एक थ्रेट कॉल उनको अलग-अलग उससे था लेकिन स्पेसेफिकली पॉलिस अभी कहने से बच रही है कि कौन थे यह किस कैंक से जोड़े हुए थी या कौन थे लेकिन हा और भी फिल्हाल इनकी खूज का काम तीजी से चल रहा है तो यह अंकुर विस्तार से चीजों को समझाने के कोशिश कर रहे हैं इन सब के बीच यह देखिए एफसल की टीम मौके पर मौजूद है और दूसरे तस्वीर में हम आपको दिखा रहे हैं प्रमास हस्पिटल के बार मौदूद है जैसे जैसे लोगों को सूचना मिल रही है कि सुगदीव सिंग गोगा मेडी की हत्या हुई है इस तरह से दिन धाड़े उन पर फाइरिंग करके उनकी हत्या की गई है उसके बाद बड़ी तादाद में ना केवल जैपूर में रहने कि उनको लगातार लोरनेस विजनोई गैंग से धंके मिल रही थी और उन्होंने उसको ले कर पुलिस मुख्याले को भी पतर लिखा था ग्रेव विवाग को भी पतर लिखा था सुरक्षा बढ़ानी की मांग की थी लेकिन इस पर किसी भी तरह की कॉछ सुनवाई नहीं हु हमारे सायोगी जो रिपोर्ट कर रहे हैं उसमें खास बात ये है कि सुरक्षा मांगी गई थी और सुरक्षा मांगी गई थी तो पुलिस ने सुरक्षा क्यों ने दी ये सवाल पुलिस के उपर इस वक्त उनके जो समर्थक हैं उनके जो चाने वाले हैं वो उठा रहे हैं लेक कि हमलावरों को ये पता था सवाल कुछ ऐसे लोगों को लेकर भी खड़े हो रहे हैं कि क्या किसी की मिली भगत हो सकती है हमलावरों ने ऐसे वक्त को चुना जब उनके सुरक्षा के जो गाड्स थे जो तैनात रहते थे वो शुक्ती पर दे और पेट में मारा गया था इसके साथ ही जैसे ही उनका गाड बीच बचाओ करने आए तो गाड को भी उनको गोली मारी गई थी और बीच बचाओ के दोरान एक जो बदमास थे चार-पांस जो बदमास बताए जा रहे थे उनमें से बदमास को गोली लगी फिलाला बहरे पास सुचना आए वी ऐसी आरे है कि जो बदमास थे उनमें एक विक्ती को गोली लगी थे एक बदमास को वो उसकी भी मौत होने की ऐसी सूचना आ रही है लेकिन अभी क्योंकि कंफर्म नहीं कह सकते हैं ऐसे में कि जो सूचना मिलरी उस आधार पर कि उस बदमास की भी एक बदमास की मौत होने की सूचना बताई जारी है लेकिन अभी फिलाल क्योंकि यहां गटना इस तल पर जहां पर एफसल टीम और पुलिस के आला दीकारी यहां पहुंचे हैं जयपूर पुलिस कमिशनर है वीजू जोज सब वो खुद पहुंचे यहां पर गटना इस तल का जाई जा ले रहे हैं एफसल टीम दुवारा नमूने उठाए गया जा रहे हैं साथी जैसे किस तरीके से घर में गुशकर ये गटना को अंजाम दिया गया है और इस क्योंकि ये एक सर्चाग दिशे बना हुआ है फोर्स को भी बुलाए गया है कि किसी तरीके को माहूल कराब नहों बड़ी संख्य हमें प्लीस फोर्स पहुंची है साथी जो यहां पर अब क्योंकि प्लीस पर एक सवाल खड़ा हो रहे हैं कि घर में गुशकर दिन दहाड़े किस तरीके से बारदात को अंजाम दिया गया है और साथी सीची टीवी कि आप देखिए जो केमरे में हम दिखा रहे हैं आपको जो गोगा मेडी के घर पर यहाँ सीची टीवी केमरे लगे हुए अभी पुलीस इनकी जांच कर रही है कि कोन लोग आये थे क्या थैं क्या थैं क्या पहले से ही रेकी कर रहे थे किस तरीके उनके क्योंकि आने जाने का जो उनका था सुड़ूल को लेकि इस तरीक निए रो कर दोगों के दुख दिने काम आते हैं परिंटु गैलोज सरकार की नाकामी नलाइकी के कारेक्ट आप सुप्टेर सिंग गोगामेडी को लगातार विश्णवी के एंग सर्थे और ये घंकियां मिलने के बावजूर डीजी पी टाजिस्तान पुलिस परतली गोगामेडी मिले पुख्यमंतुई से पिकाईबर वनों ने बात भी पत्राचार किया उसके बावजूर भी गोगामेडी को सुरक्टा पता नहीं की इसमें सीदी सीदी में लापरवाई कह रहा हूं गैलोज सर्कार की लापरवाई के कारणा अंदर मित्र हूं मेरा चोटा भाई दोगामेडी आज मारे भी नहीं रहा किसी के घर में उनके बगल में जो सेक्यूरिटी खड़ा था उनके भी गोली लग गया वो अभी हॉस्पिटल में है और इस क्रॉस फायर में क्रॉस फायर के दवरान तीन हमलावारों में एक का भी डेथ हो गया तो वो जिसका डेथ हो गया उनका नाम है नवीन सिंख शेखावत वो है यह पास का मूल रूम से शापूरा के कास्ट पास का रहने वाला है और अभी जेपूर में निवास कर रहा है यह कोई दुकान करता है कोई चोटा माटा कपटे का दुकान करता है तो जो भी हो हम उसका उस लीड है हमारे पस cctv का फुटेज है जो टोटल खड़ना क्रम है वो c पाक्षिया और सूचना है हमारे पास है उसे उम्मीद है कि बहुत जल्दी हम बाकी दोनों को भी चिन्नित करेंगे और इसके पीछे जो भी इसका प्लाइनिंग गिया है उदर तक हम जल्दी पहुंच जाए तो उनको एसकेप के लिए गाड़ी ले नहीं पाया क्योंकि जिस ने गाड़ी लेके आया था उनका क्रॉस्वायर में मृतिव हुआ तो उनको गेट अवे के लिए एक स्कूटी छीनके वो स्कूटी में भग गया इसकी पूरी मदद है उनने कहा है सारे फुटेज हमारे पास एविलेबल है तीन जो यह हमलावार आए थे उनमेंसे एक हमलावार है जो गाड़ी को गॉली लगी थी उसकी भी मौत हुई है चला रहा था जाड़ी चला कर लिकर आया था वो क्रॉटस फैर हुआ इन दोनों के बीच पे और उसमें उसकी मौत हो गए और बाकी के जो दो लोग थे वो एक बाइक सवार की बाइक लेकर फायर करके बाइक सवार की बाइक लिकर भागने में काम्याप होगे हालाकि उनको आइडिन्टफाइ करने की कुशिश की जा रही है जिते भी सेसीडी भी है उनको खंगाला जा रहा है ठीक है मैं आपके पास वापस टॉट कर आता हूँ लेकि जरा देखिए क्योंकि पुलिस कमिश्टर यहाँ पर आये थे मौके का मौइना करने के लिए घटना इस तल पर यानि की सुकदेव सिंग के घर पर आये थे पुलिस कमिश्टर और उन्होंने ये बयान दिया है कि यहाँ पर जो क्रॉस फायर हुआ जिसे एक बदमाश को गोली लगी थी है इस सब्सक्राइब है तो पुलिस को सिर्षिटीव को एब पूरा घटना करम आखे यह फैरे कामिश्टर ने वे दिख़ैं य हिए धला मौश्ट है कि पूरे जो गटना करना करने के दो चुका दोन है वह भी CCTV केमरे में आचुके एक की मौत हो चुकी है बचे दो लोग हैं उनके भी अब पैच तो ये बड़ी बात है क्योंकि वहाँ पर CCTV भी लगा हुआ है और CCTV केमरे में रिकॉर्ड हुई है ये वारदात ये भी पुलिस की ओर से बताया गया है बदमाशों की फुटेज भी है और उसके आधार पर तलाश करना आसान पुलिस के लिए हो जाएगा एक बदमाश की चुकी मौत हुई है और उसकी पहचान भी उसका आइडिनिफिकेशन भी हो चुका है और इसलिए इस केस को खोलने में शायद मदद मिलेगी एक बड़ी खबर मिल रही है जैपूर से जहां पर करनी सेना के अध्यक्ष को गोली मारी गई है गोली मार कर हत्या कर दी गई है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है जैपूर से मिल रही है जहां करनी सेना के अध्यक्ष की गोली मार कर हत्या की गई है इस वक्त की बड़ी खबर बड़ी जानकारी करनी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंग की गोली मारकर हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग सहे चार लोगों को गोली लगी है सुखदेव सिंग के अलावा उनके गन्मेन को भी बदमाशों ने गोली मारी है वारदात को अंजाम देने के बाद एक राहगीर को गोली मार कर उसकी स्कूटी बदमाशों ने चीन ली है और वहीं बचाओ में की गई फाइरिंग में एक बदमाश को भी गोली लगी है ये भी जानकारी इस वक्त मिल रही है घायल बदमाश को मौके से लेकर अन्य बदमाश फरार हो गए है फिलाल पूरे शहर में नाका बंदी करा दी गई है और बदमाशों को पकड़ने की कोशिश की जा रही है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है सुकदेव सिंग जो करणी सेना के अध्यक्षे उनको गोली बारी गई है उनकी मौत हो गई है ये जानकारी इस वक्त मिल रही है सुकदेव सिंग के गनमेन को भी गोली लगी है पर जान लेवा हमला हुआ है तो बड़ी तादाद में जो लोग है तो इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं जैपुर से करणी सेना के अध्यक्ष की हत्या कर दी गई है सुखदेव सिंग की गोली मारकर हत्या की गई है और ये बड़ी ख़बर है सुखदेव सिंग सहित जो आसपास गन्में थे जो उनकी सुरक्षा में तेनाब थे उनको उन पर भी फाइरिंग बदमाशों ने की है उनके गन्में को भी बताया जारा की गोली लगी है वो भी जखमी हुआ है वारदाद को अंजाम देने के बाद एक राहगीर को जो वहां से गुजर रहा था एक व्यक्ति उसको भी गोली बारी है और उसकी स्कूर्टी चीनी इसे के अंदर अभी उनको लाया गया था इस vे इमर्जेंसी के अंदर और यहीं पर इलाज करने की और जो पुलिस जो यहां पर चीकिशिकों की टीम उन्हें पूरी कोशिष करी कि कि किसी भी तरह से उनको बचाया जा सकी लेकिन बताया जारा कि ऐसा संभव नहीं हो पाया और हम अभी आपको दिखाते हैं में इमर्जेंसी के अंदर ही आए यहां पी बड़ी तादाज में जो उनके घर के जो लोग है जो पुलिस के अधिकारी है वह यहां पे मौझूद है आप देख सकते हैं जो लोग है वह यहा कि वहां बहुती बाहदूर और सेर के समान विक्ति थे उनके साथ इस तरह की निर्द्री निर्दयटा पूर्ण और काहरा ना घटना होना इसके लिए कोई सब्दी नहीं है, कोई भी सब्द नहीं है सब ये समाज में कोई भी व्यक्ति को इस तरह जाकर के घर के अंदर दीन दाड़े गोलियों से भून दिया जाए ये बहुत दुर्भाग्य पूर्ण है और मुझे विश्वास है कि पूलिस परसासन तुरंट सक्री हो करके अब तक उनको गिर्भदार कर लेने की कारवाई कर रहा होगा मैंने कमिस्टर साब से ये भी रिक्वेस्ट किये है कि पूर्य छेतर के अंदर दहसत का माहूल है वہां गस्त की वियास्ता की जाए पुलिस की वियास्ता की जाए और सब से पहले अपराधियों को तुरंत घ्रभदार किया जाए इसके लिए कोई भी सब्द नहीं है मेरे पास करें हालात बहुत ज़्यादा चिंटा जनक हालात है मैं कराओं बहुत ज़्यादा चिंटा जनक हालात है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है ये बड़ी जानकारी की सुखदेव सिंग गोगा मेरी की मौत हो गई है उनकी गोली मार कर रत्या कर दी गई है उनको घायल होने के तुरंट बाद अस्पताल पहुचाया गया था जहां से अंदर से ये खबर मिल रही है कि उनकी मौत हो गई है उनको बचाया नहीं जा सका है बताये ये जा रहा है कि बड़ी चली है उनके उपर अंधादुन फाइरिंग की है उनके गन्मेन को भी गोली मारी है और एक राहगीर जो वहां से जा रहा था इसको भी गोली मारी है और उसकी स्कूटी चीनकर भागने की कुशिकी है बचाओ में जो गोली चली है उसमें एक बदमाश को भी बताया जा रहा की गोली लगी और इसके बाद उसके जो साथी थे वो बदमाश को वहां से बचाकर ले गए लेकिन सुखदेव सिंग गोगा मेरी को बता जा रहा कि